चलिए दोस्तों let's start standard costing chapter let us start standard costing chapter दीकि standard costing chapter आपके exam के लिए एक important chapter है छाए वो old slavas हो छाए new slavas हो या फिर यह आपका CMA का exam हो टीक है बट यह इतना extensive chapter है इतना content है इसमे कि students generally exam में इसको skip करने का tendency रखते हैं क्योंकि revise नहीं हुआ हुआ होता है तो पहला मैं बता देता हूँ अपने class में जब इसको किये हैं तो एकदम base से उपर तक ले गएं exam में base वाले question 10 में से सिर्फ 1 या 2 आते हैं उपर वाले questions आते हैं तो इसलिए इसका revision हमेशा उल्टा शुरू करो पूरा chapter का concept एक बार revise करके अगर sums देखना है तो backwards जाके देखो जो last में किया वो देखो उसके बाद किया जब तक देख सको तो last से देखो एकदम easy easy जब आने लगे तब छोड़ दो तो यह approach एकदम याद रखना इस chapter में सर ने बोला है जितना sums सर ने कराया है उसको backward revise करेंगे पहले सारा theory वगरा पढ़ लेंगे उसके बाद sums backward देखेंगे नॉर्मल forward way से sums देखने नहीं जाएंगे ठीक है चलिए अभी हम आगे बढ़ रहे हैं लेट उस प्रोसीड नौ स्टॉप टाइपिंग इन चैट वी विल लॉनली फॉलो दर क्लास राइट नौ रेस्ट वी के चिट चैट लेटर और आफ्टर क्लास के बाद और आपसे बाकी की बाते करेंगे अभी सिर्फ अब स्टैनर्ड कॉस्टिंग रिलेटेट कोई सवाल होगा तो पोस्ट करेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं तो पहला स्टैनर्ड कॉस्टिंग में बेसिक चीज हम लोग हमेशा क्या करते हैं क्या करना सिخा रहा हैं को स्कॉन क्सिघा पर्जेर्च का वैल्यू होगा फिर एक्ष्फाल का वैल्यू होगा फिर दोनों को गरोगे तो यह थो इससे एक और चीज हमारा ऑक्र। वीषूता है इसको लुक्ते performance measurementकоворality prescribe कारी वाइलैटेस्व नहींजर बोलेंगे मेजर क्यूं क्यों क्योंकि हम लोग यहाँ पर अपने स्ट्रेपार्टमेंट से उनको कुछ responsibility टिये भी होताय इन तुफॉर्मव फबज़ेट फिर हम देखते हैं कि actual में वो लोग वो responsibility निभा पाए कि नहीं निभा पाए तो उसको evaluate करने के लिए हमें कुछ numbers चाहिए तो numbers provide करता है standard costing ओके और उसी numbers के मदद से हम performance evaluation भी करते हैं उनी number के मदद से हम cost control भी करते हैं numbers का use क्या है standard costing में जो measurements मिलेंगे यानि numbers मिलेंगे उसका use cost control as well as उसका use है performance evaluation performance measure करने के बाद बाद वह आपको क्या चीज में help करता है इसका आंसर है evaluation ठीक है चलिए अब ध्यान से समझी standard costing में performance evaluation यानि performance measure यानि cost control करने के लिए हम लोगों को पहला material variance में चलना है first किसमें चलना है material variance में चलना है ओके material variance में मेरा कुछ ऐसा सिखाने का नहीं है हर variance एकी तरह से आता है चाहे material हो चाहे labor हो चाहे variable overhead हो यह तीन हो एकदम एक जैसे चलते material labor variable overhead ओके आप लोग को class में कैसे सिखाया हुआ है गर यात करो recall करो हम लोग पहले note number one बनाते थे analysis of data करके जिसमें हम लिखते थे standard के हिसाफ से क्या-क्या details दिया और actual के आप से क्या-क्या details दिया हो है फिर standard को actual के form में change करते थे by way of working note number two which we used to call as material cost card material cost card होता है material में labor में labor cost card और variable overhead में variable overhead cost card and then we have two parts in that cost card standard cost for actual output and then actual cost right if you say I can just give you one synopsis of a very simple example to help you recall the things आप देगे यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं आपके साथ एक ऐसा detail में जैसे question पढ़के हम लोग ऐसा detail बनाते standard के साथ से कितना unit of finished goods के लिए कितना raw material का quantity लगेगा क्या rate पे लगेगा this we find out from the question and also we check actual में for what quantity of finished goods how many kgs are actually used and at what rate then note 2 में what we do is we convert standard in the terms of actual that working note is called as material cost card right here we write standard cost for actual output and then we say actual cost quantity price amount quantity price amount okay so here what we do is we convert our standard for actual output then price amount is copied actual material का every detail is copied अब जब material के बाद यहां पर labor आएगा तो labor नाम लिख देना वहां पर quantity के जगा आवर्स आ जाएगा और variable over rate आएगा तो variable over rate नाम लिख देना वहां पर भी variable over rate में भी quantity के जगा आवर्स आ जाता है variable over rate और labor hours पर वेरी करते हैं और material quantity पर वेरी करता है ठीक है फिर इसके बाद आपका तीन variance है popular variance एक है आपका cost variance material cost variance बोल दो which is standard cost for actual output minus actual cost then price variance इसका rate variance भी बोल सकते हो which is standard price minus actual price into actual quantity ठीक है labor होगा तो actual hour हो जाएगा वहां पर price का नाम rate variance हो जाता है third है आपका usage variance third is usage variance labor में जाके वो नाम बदल लेता efficiency variance बन जाता है इसमें होगा standard quantity minus actual quantity into standard rate या standard price so whatever calculation will be done will be done through this material cost card not through the original detail of the question जो भी आप calculation करोगे वो सर्फ material cost card से करोगे not from the original detail of the question now you can have a situation where you are having multiple materials used for making the finished goods in that case say material x material y something like that will be there so another row will come for another material and similarly से एक और material आ गया तो material Z के लिए एक रो आ जाएगा यहां पर cost card में and then you will take the total of quantity also and total of amount here you will take total of quantity and total of amount so this way the presentation will be improved if you have multiple materials okay usually question में मैंने देखा है multiple materials या multiple labor का जब question आता है तो वो सिर्फ material variance का जाता है वो सिर्फ labor variance का जाता है उसमें और भी variance वो लोग नहीं मिलाते तो जब भी multiple का questions आया ओके और question में सिर्फ material related variance ही पूछा है और दूसरा कोई variance पूछा नहीं है तो आप ध्यान रखेंगे इस बात का कि आपको यहां पर भी cost variance आप इकठा find कर सकते हो by just comparing this to total amount but price variance आपको अलग-अलग करना होगा x का y का z का तीनों का करके total लेना होगा ठीक है और ऐसे usage variance भी तीन बार करना पड़ेगा x का y का z का अलग-अलग करके total दिखाना पड़ेगा अगर multiple material हुआ to find variance for each of the material in each of the head multiple material हुआ to find variance of each of the material okay and it will be in each of the head and along with that there will be two new variances which we call as material mix variance and material yield variance so mix variance is the difference between the mix mix is the proportion which is we call as standard proportion minus actual proportion okay standard proportion minus actual proportion into you will do total actual quantity remember here total actual quantity पे चकरते है into standard price so this also will be done for three parts x y z separately okay and lastly it is yield variance yield variance is the there at last lastly it is yield variance and in yield variance we don't do it in three times in yield variance we don't do it three times what we do is we just calculate total total standard quantity that is this figure minus total actual quantity which is this figure multiplied by standard weighted average rate multiplied by standard weighted average rate okay weighted average rate कैसे आएगा this divided by this weighted average rate कैसे आएगा this divided by this okay see all these things are already done so I don't expect you to copy all these you don't need to copy all these it is all well understood already and all these are written here if you will see everything is written here cost क्या होता है price क्या होता है usage है mix है yield everything is already written in case of mix variance this expression which I have given you here can be further simplified इसको solve करके अगर हम अंदर ब्राकेट में ले जाए तो it becomes like this total actual quantity divided by you can say total actual quantity divided by total standard quantity into total standard cost minus actual quantity into standard price अब यह आप बोलेंगे कि यह कैसे होता है यह मैं कैसे अभी इतना revision मैं आपको बता हूं ठीक है now point is यह simplification है इसी का इसी को गर हम simplify करते है तो it becomes like this also so what you will do is you can just refer here what I have given it's already given here you can refer here just मैं आपको recall करा रहा हूं मैं एक बार लिखा न तो what is the advantage to me कि next labor में it is just the same instead of quantity there will be hours there is nothing much okay so some of you are saying sir थोड़ा slow चलिये वट फिर दिखे मेरे को कोई दिखत में आपके लिए फास्ट हो रहा हूं कि आप लोग को 1.5 पर करने का आदत है फिर 1.5 इसका भी करेंगे ना तो मुश्किल हो जाएगा आपका ठीक है आप ध्यान से सुनिए आप भड़ाइए नहीं आप फॉलो करिए आराम से मैं कोई हाई-फाइ रॉकेट साइंस नहीं बता रहा हूं यह सब जो किया हुआ क्या-क्या बताया है एक बर यहाँ पर वापस से फोकस कर लीज़ीया आप नॉट नॉमबर 1 में स्टैंडर्ड और एक्चुल आपको कोश्चन में दियावान ही रता ही यह क्वेश्चन पढ़के आपको इस तरह से सजाना है थीक है नेक्स नॉट नॉमबर 2 मेटिरियल कॉ कार्ट आपको बनाना पड़ेगा यह हर क्वेश्टन में बनाना ही पड़ता है यह कॉश्चन में दिया वहाँ नहीं होता अब जिस जो भी वेरियंस निकालता है उसका कार्ड बनेगा लेवर होगा तो लेवर कास कार्ड वेरीबल विए खाड कार्ड खाली हम लोग टोटल जो है ना नेट अमांट ब्लू में यह टोटल माइनस दिस टोटल कॉस्ट विरियंस कैसे आता है दोनों का टोटल माइनस करना है प्राइस विरियंस कैसे आता है चेंज इन प्राइस इंटू एक्चुल कॉंडिटी यूसेज विरियंस कैसे आता है चेंज इन दिया vit आपको की आप्ट औरaways इंट praktा क्यों रहे यहें रोगारा। सब कॉंसेट अल्रदी आपको दिया वह तो पूरा हिल जाएगा हमारा सिस्टम ठीक है mix variance is standard proportion minus actual proportion it's a difference between proportion and proportion से आप इसको shortcut बना सकते हो proportion actually आता कैसे given quantity standard quantity by total standard quantity ऐसे करके proportion आता है given standard quantity by total standard quantity actual proportion कैसे आता है actual quantity by total actual quantity ठीक है जासे अगर अपने पास x और y नाम का दो material है यहां 50 यहां 20 यहां 70 तो proportion of x will be what 50 by 70 proportion of y will be what 20 by 70 so that's what I have written so based on that if you solve this bracket if you simplify if you will simplify then this calculation will come okay and lastly yield variances total standard quantity minus total actual quantity into standard weighted average rate ठीक है formula का logic वगरा जानना है तो we will take it up some time later मैं देखोंगा कभी YouTube वगरा मैं आके live आपको सिखा दूँगा but right now please आप मुझे formula का logic में ले जाएंगे तो यह base है और इसके उपर अगर मैं अभी काम करने लगा तो मेरा यहीं पे इस class खतम हो जाएगा it takes time it is not that quick कि logic फटाफट मैं आपको बता दूँ मुझे critical areas पर जाना है मैं आपको वापस बता रहा हूं मैं चाहकर आपको थोड़ा थोड़ा relate कर रहा हूं मैं आपको relate करके बता रहा हूं कि material में जो सीखा वह जी चीज labor में है वह जी चीज variable overhead में जब हम जाएंगे तो mix और yield नहीं आता है variable overhead में remember mix और yield नहीं आता है ठीक है labor में जाएंगे तब एक नया variance जोड़ जायगा जिसका नाम isn't labor idle टाइंट variable over rate में idle time variance भी नहीं आता है, variable over rate में सिर्फ first 3 आता है, cost, rate, rate का वहाँ पर नाम है, expenditure और usage का नाम है efficiency, ध्यान से सुने, variable over rate में first 3 आता है, cost, expenditure, efficiency, liver में ये 5 आता ही है, cost आता है, price के जगाँ वहाँ नाम हो जाता है, rate, usage के जगाँ नाम हो जाता है, efficiency, mix आता है, yield आता है, idle time बढ में यह पाँच है लेकिन मैंने आपको क्लास में मटीरियल में जब पढ़ाया है तो मैंने आपको मेटीरियल का तीन वेरियंस और पढ़ाया है ठीक है विच इस वेरी यूनिक वैसे के मैट में उसके बारे में कोई जिक्र नहीं है सिर्फ CMA के मैट में इसको जिक्र किया गया है ठीक है यह जो नया तीन वेरियंस अभी मैं आपको हलका सा बताने जा रहा हूं वो सिर्फ CMA इंसिट्यूट के मैट में डिसकस किया गया and that is also in paper number 19 there cost audit के paper में इसके उन्होंने तो जानने के लिए हम लोग आपके साथ discuss करें क्योंकि इंसिट्यूट कभी कभी इदर से उधर करता है देखते कि quality cost, river cost और scrap realization इसको समझने के लिए आपको पहले एक format समझना पड़ेगा कि sometimes in factory what happens is material input दिया तो आपको पता होता है कितना rejection होगा उसमें you know how much will be the rejection okay this is obviously input message processing करते वक्त कुछ खराब होगा ऐसा सोचो तो जो बचके आया वो हुआ good output at pre inspection stage एसा हम लोग total quality management में सीखा था एक production schedule वैसा ही कुछ हो रहे है यह आपे then इस rejection में से कुछ units rework हो जाते हैं इसी rejection में से कुछ scrap कर रहे हैं क्योंकि वो rework नहीं हो रहे है जो rejection पहले minus किया पूरा हटा दिया उसमें से जो ठीक हो गया उसको plus कर लिया और जिसको scrap कर दिया उसका कुछ नहीं क्या because already minus हो चुका है यहाँ पर ठीक हैं तो result आया net output result आया net output okay तो इसको लेकर आपको comparison करकर variances निकालना है कैसे होगा एक बार फिर से समझ लो देखो जो एकदम नया चीज जो इंटर में भी नहीं था जो final में आके आपको मैंने सिखाया मैं जरूर उसको एक बार illustrate कर दोंगा कुछ example देखे बट अगर आप basic चीज यानि जो इंटर से चला रहा है उसका अगर logic कैसा होगा सोचिए सोचिए स्टैंडर्ड में दो डीटेल है ठीक है एक है फॉर स्टैंडर्ड आउट्पुट जो question में दिया वा होता है paragraph form में question बोल रहा है quantity यहाँ पर input यदि हम लोग thousand डालते हैं तो as per standard rejection होता है 250 25% then good units आ जाना चीज 750 at pre-inspection stage then out of 250 40% is reworked reworked यानि 100 हो सकता है and remaining आपको scrap करना पड़ेगा scrap का मैं या कुछ लिखूंगा नहीं because 250 तो पूरा minus हो गया उसमें से 100 रिवर को गया तो 150 scrap है तो उसका कोई लगसी effect नहीं है so net output is 850 this is your net output now question is giving you actual details along with that actual details are given actual details may question is saying that output produces 17,000 okay for that input was 21 rejection was rejection was 6000 so net output at pre-inspection stage was 15 या actual का detail question में दिया हुआ है and out of this rejection sum have been reworked which amounts to 2000 rest were scrapped okay obviously price will be also given say मैं एक amount दे देता हूँ आपको 21,000 हो गया तो 210 rejection का कोई price नहीं है तो यह 210 river का cost मालूम है 4 rupees करके 8000 और जो unit scrap हुए उससे कुछ realization हो जाएगा 6000 में से अगर 2000 हम लोग river कर लिए तो 4000 हमारा scrap हो गया 4000 हमारा scrap हो गया और उसका cost हो गया मान लिजे sorry cost नहीं realization आ गया मान लिजे 1 rupee करके है so that 1 rupee realization is for how many units 4000 units why 4000 because 6 में से 2 river को चुका है तो 4000 बचा वो 4000 मेरे लिए cost से reduction हो गया so net cost आ गया 214,000 net cost has come 214,000 okay 214,000 is the net cost now based on this actual and this given standard मान लिजे blue में जो मैंने लिखा है सारा question में दिया हुआ है अम लोगों ने अपना तरफ से सिर्फ एक धाचा में डाला है अब आपको बुल रहा है variances निकाल दो जितना हो सकता है so what we can do is यहां पे quantity price amount एक column लगेगा standard needs to be changed for actual output and how it will be done this is the learning so for 17,000 units what should be this input अगर 850 output होता है तो input is हजार ये question में दिया हुआ है ठीक है so 850 के लिए thousand है तो 17,000 के लिए input कितना होगा जल्दी से बूलिए आप answer type करना शुरू करिए जब 850 के लिए 850 के लिए thousand है तो 17,000 के लिए how much it will be 17,000 के लिए how much it will be जल्दी बोलिए 17,000 के लिए how much it will be divided by 850 into 1,000 answer is 20,000 answer is 20,000 ठीक है देखो ये सब silly mistakes है again कि हम लोग into 850 by 1000 कर वेते हैं आप दीखें ना input ज्यादा होगा ना कम कैसे होगा 17,000 के लिए जो input है वो तो थोड़ा और ज्यादा होना चाहिए so 20,000 में अब rejection 25% जब 1000 है तो 25,000 है तो 20,000 है तो rejection कितना होगा 5,000 rejection will be 5,000 so this is 15 ठीक है और इस 250 का 40% reward को जाते है तो इस 5,000 का 40% ओर है 2000 जो reward को गया तो आगे ने 17 आगे 17 ठीक है है so this is how your card will be made now based on this आपका की question में rates दिया वाओगा मानलो rates मैं अपना मन से बठा देता हूँ यह 9 रुपया है 180 एक question में दिया वाओगा rejection का rate नहीं होता river का rate होगा सोचिए यहाँ पे rate है 3 रुपीस so 6000 और बचावा scrap 5000 में से 2000 रिवर को गया तो 3000 scrap और scrap का rate है 0.5 करके so 3000 into 0.5 करें तो 1500 scrap 3000 कैसे आया 5000 में से 2000 यदि रिवर को गया तो 3000 आपका scrap हो रहा है 3000 into 0.5 so कितना रहा है दिखे यह answer यहाँ पर 186 minus 1500 is 184 500 it is 184 500 okay so now what we can do is we can easily compare इन दोनों का comparison का नाम होगा material quality cost variance okay यह दोनों का comparison का नाम होगा यह 1500 और 4000 का इसका नाम है material scrap realization variance इन दोनों का comparison का नाम है यह 6000 और 8000 का comparison का नाम है material river cost variance river cost variance MRCV material river cost variance okay net amount का comparison का नाम है quality cost scrap realization का variance का नाम है scrap realization variance then 6000-8000 का comparison का नाम है river cost variance and then यह दोनों का comparison का नाम है MCV material cost variance जिसका फिर बहुत सारा parts हो सकता है यानि की price, usage, mix और yield mix yield यहाँ नहीं है because input is only one if input would have been multiple materials then mix yield भी आ जाता so this is the process of analyzing मैंने process बताया अब आब बस compare कर लो 180-210 है तो 30,000 adverse 6,000-8,000 है तो 2,000 adverse अभ यहाँ पे scrap में ultra सोच ना होगा because scrap is an inflow so 1500 सोच अथा 4000 आ गया so 2500 favorable the more the inflow the favorable is the result so scrap realization में उपोसित सोच नहींगे जादा आया तो favorable होगा because it is an inflow quality cost में 184-500-214 is your adverse variance okay how to calculate scrap rate 0.5 यह given है all these are given scrap rate 93.5 actually given आप ऐसा मान लिजे and यह 0.5 को मैंने किस से multiply किया मैं वो बदा सकता हूँ वो rejection worth of 5000 उसमें से rework हो गया 2000 तो remaining scrap हो गया जितना rework नहीं हो पाता है वो scrap हो जाता है ठीक है so यह एक नया जो quality cost variance का concept है वो मैंने बता दिया आपको एक और अब इसमें special effect आता है material variance में material variance में special effects के मैंने बहुत सारे notes दिये वह आप देखें यहाँ पर कि पहले presentation क्या है analysis कर लो anyway standard के इसाब से actual के इसाब से data लिख लो यह है note 1 इसको मैं बोलता हूँ analysis of data step number 2 के cost card बना लो यह दिखे cost card बना लो step number 3 के आप statement showing variances दिखा दो ओके आपको ऐसे सिखाया बना emergency purchase को एक तक हना पूछ रही है how to calculate 21,000 21,000 कहाँ पर आया यह सब दिया हुआ है भई question में दिया हुआ है मैं example समझा रहा हूँ how to calculate कैसे बताऊंगा यह तो मैं एकदम example से समझा रहा हूँ ना कि यह दिया हुआ है 21,000 given है चलिए आगे बढ़ रहे हैं आप follow करिए next follow करिए next एक बार questions को note कर लिजे एक साथ पूछ लेंगे questions को note कर लिजे आप अभी मुझे आगे बढ़ने दीजे बना मेरा छूट जाएगा आज जो target है वो होगा नहीं revision पता चला चलता ही जा रहा है खतम नहीं हो रहा है next emergency purchase पर आते हैं लोग एक concept emergency purchase का उसको समझ लिजे एक बार standard के हिसाब से यदी मैंने बोला एक unit of finished goods के लिए 20 kg material लगता है और उसका rate यदी 5 रुपीज पर kg है actual के हिसाब से say 100 units of finished goods बनाया गया 100 units of finished goods बनाया गया जिसके लिए 2100 kgs raw material purchase किया गया at the rate 6 rupees पर kg at the rate 6 rupees पर kg and 150 kgs और भी purchase किया गया जिसको मूलेंगे emergency purchase हुआ था जिसका rate था at the rate 7 पर kg ओके तो ऐसे scenario में analysis कैसे होगा emergency purchase में जो extra rate लगा ठीक है generally rate का जो difference है 5 से लेकर जो भी उपर जा रहा है rate उसका difference का जिमेदारी इसका होता है purchase manager का होता है purchase manager means material price variance purchase manager means what purchase manager means material price variance now emergency purchase का order करवाता कौन है purchase manager अपना मन से emergency purchase नहीं करता production manager ने pressure दिया होगा कुछ crisis हो गया होगा production system में जिसके कारण उसको ध्यान देकर जल्दी से मंगवाना पड़ा raw material और उसके लिए scheduled time नहीं दिया गया जितना समय देना चाहिए उतना समय purchase manager को allow नहीं किया गया तो purchase manager जहां से भी हुआ जल से जल material आके दे दिया तो अब उसके कारण यदि extra rate लगा तो वह rate purchase manager का responsibility में नहीं आता है वह rate production manager का responsibility में आता है एक चीज़ आप वापस समय लिए कि हम लोग यहाँ पर standard costum में performance measurement भी कर रहे है न तो हर एक variance से न हर एक manager का performance जुड़ा हुआ है जिसे material के case में purchase manager is responsible for price variance and production manager is responsible for usage variance and usage से mix और yield आता है तो वह भी production manager का ही responsibility है whenever we are finding mix and yield we don't need to focus too much on usage because usage का फिर एलिवेंसी खताम हो जाता है when you are checking mix and yield मैं आपको सब interpretation भी समझाओंगा विकॉस यह new slippers में interpretation पर ज्यादा ध्यान देना है ठीक है calculation उनके बहुत simple से है बट interpretation पर ही question ज्यादा घुमा रहा है तो आप interpretation पर ज्यादा ध्यान से मेरी बात को सुनना हम्यों करेंगो का परक्षांग है जीति का ममेरी ज्न सलस्ट मैंशने से हम रेक्षाम्रे ने आपर जो इस प्राइस पे होता है तो इस रеспonsibility of purchase manager remember he will be asked question why the price is given extra but if any price is paid extra due to emergency purchase if any price is paid extra due to emergency purchase then that extra price over the normal purchase price will be borne by production manager I will explain all it again say I will make material cost card against this detail cost card will be standard cost for AO and actual cost so we have QPA QPA 1 unit के लिए 20 kg so 100 unit के लिए 2000 5 amount is 10,000 फिर यहां पर 2100 6 रुपीज करके 157 रुपीज करके 2250 12600 यह 1050 136 50 okay so now if we are finding say material cost variance it is simple compare the cost 10,000 minus 136 50 is equal to 3650 adverse extra cost means when we are finding price variance here there is something new change in price 5 minus 6 see price has been 7 also but this 7 is due to emergency so had this not been an emergency say we will think like this had this not been an emergency then what would have been the price the price would have been 6 rupees so purchase manager is supposed to be a responsibility up to 6 rupees for all the quantity purchased about it he will be a responsibility for all quantity purchased he will not say emergency ga mein ek bhi rupeya bear ne karunga why he has to be a had just that emergency matlab us ko usual allowance of time name a lot to what he will do he will if emergency was not there he would have purchased it in normal time now normal time cost is 6 rupees so even for emergency purchase quantity also he will have to bear the normal purchase price ab normal may agar 4 rupees hota for example to 5 minus 4 into entire 2250 the whole of credit would have been given to purchase manager but normal may six se to he will have to bear this 6 rupees car load for all the quantity purchase the answer here is 2250 adverse the third is material usage variance which will be 2000 minus 2250 the extra quantity used multiplied by standard rate is five this is coming one two five zero two fifteen two five one two five zero adverse that is for extra quantity used now when we are calculating extra quantity used even emergency purchase quantity has been used so that also has to be taken and along with this the new stuff here is the your production manager usage variance is for production manager will also bear that extra six minus seven one rupee paid extra one rupee paid due to emergency okay for 150 units for 150 kgs six minus seven extra one rupee paid because purchase manager did not bear that seven rupee paid due to be paid only six rupees stuck so six is seven 150 rupees extra joe oh yeah inco bear can now go fourteen hundred yeah so you see the cross check is also telling 2250 and 1400 mix car get three six five zero so ideally the standard costing chapter is all about you know understanding how the responsibilities are segregated in organization between purchase manager and production manager so if you understand that all well you will be able to answer the questions you have exam may you got up manly j news syllabus car question karina to they will ask you to comment on the performance of production manager comment on the performance of purchase manager they will ask you to interpret the variances so after calculation you'll have to write half a page comment that purchase manager will bear the difference in the price only up to the normal purchase because the emergency rush order was issued by production manager and in which due purchase time was not given to him so will not bear any extra cost incurred due to emergency purchase the extra cost due to emergency purchase shall be born by production manager so as a couple answer link in the comments may be jake again so emergency purchase many up a pura sam jade up co production manager will be at the extra purchase price incurred due to emergency purchase that will it will affect muv production manager will be here the extra purchase price incurred due to emergency purchase okay then there is next one this this is third one is make bullet ready job is co bold kardiji make it bold then there is another one standard processing loss standard processing loss is what they say question may they will not give you the standard quantity of material standard processing loss is what standard may they are giving you a detail like this that material x is 40 percent material y is 60 percent and their rates are given say 40 rupees per kg say 20 rupees per kg these rates are given and they are also giving that processing losses processing losses 10 percent in actual all details are given as usual in actual the details are x y x is say 150 kgs y is say 160 kgs or say 200 kgs le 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 ta hai 350 kgs hai us ke rates aap ko diye we hai say 38 hai aur yahan pe rate maan lije 25 hai aur actual main output actual main output is say 300 kgs 300 kgs so input is 350 output is 300 now what you have to do is you have to make the cost card to make the cost card what we have to write is material cost card mein challenge kya hai what we have to write is standard cost for actual output and then we have to write actual cost so actual main there is no problem you need x y car quantity rate amount so it's all given 150 200 38 25 tick tick everything is available in actual okay but the thing is standard my rate is there 40 20 so quantity will be what quantity is not given instead of quantity we are giving you percent and we are also giving you a processing loss so how to approach this what we have to do is you first of all assume that total standard input is 100 so if this is 100 you get to know that this is 40 kgs this is 60 kgs and if processing loss is 10 percent output is supposed to be 90 kgs so you can say for 90 we have 100 and the breakup is 40 and 60 okay okay so something like this is something like this is there something like this is there so now aapko yeh batana 300 yehdi output hooga to yaha pe quantity kya hooga chalyeh bataiyeh jaldi se answer agar 90 ke liyeh if 90 ke liyeh it is 40 then 300 ke liyeh x kya hooga or 300 ke liyeh y kya hooga for 90 it is 40 60 so for 300 it will be what use the unitary method and tell me the answer hmm are you she has the first one to answer sriya second a month third okay and so on answers are coming 133.33 it is correct and then 200 this is also correct so you all know very good i'm very happy very impressed so you got all those details now you can just calculate all the variances cost price usage or either since do material ito x or y yield or mixed variance bhi a jayga okay usually quality cost scrap and river cost are exceptional whoo zoruri nahe bhaat zhaadha emphasis deke panna many but as you see a make a cost audit subject kya mat media or kya diya wavini okay good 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 processing loss aapne catch up कर लिया तो यहाँ पे 100 assume करके break कर लेना और फिर आपको for actual output means for 300 kgs अपने quantity को change करके लिख देना है you are correct perfectly correct चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं next आ रहा है missing figure questions यह आप इंटर में करते हैं तो उसके लिए मैं suggest करता हूँ कि whenever any missing figure questions are there what you have to do is just first open the cost card cost card open करो और जो जो detail दिया हो है fill it up standard quantities standard price actual quantity actual price for different materials whatever is given fill the cost card with whatever given and then from some variances the question will also provide you that mpv of this material is that mv of this material is that from the variances try to find out the missing information of cost card first first you have to complete the cost card step one is always to complete the cost card first after cost card is over then you will then you will actually get all the missing figures once the cost card is over you will get all the missing figures of the question the amen ने लिखा हुआ है missing figure में first first fill the data given in cost card first जो भी दिया हुआ है उसको cost card में लिको then use variances given in the question to complete the cost card this is the main mantra first is whatever is given right in cost card cost card means this format that i am talking standard for actual output and actual cost this format में fill up करो and then whatever is missing in the cost card first find out that with the help of the given variances once the cost card is complete your entire answer will be complete after the cost card is completed solve the requirements of the question and which will be very easy for you to do next आता है material variance में single plan और partial plan का concept single plan partial plan का concept क्या बोलता है ध्यान से सीखेंगे single plan partial plan का concept क्या बोलता है इसको ध्यान से सीखी single plan में हम लोग थोड़ा से proactively variance analysis करते है proactive variance analysis का मतलब क्या है what is the meaning of proactive variance analysis here when any transaction occurs as soon as any transaction occurs we do the variance analysis as soon as any transaction occurs we do the variance analysis that means the moment the purchase has taken place we find the purchase variance the moment consumption has taken place we find the usage variance event hotei variance nika lo partial plan me kya hota hai we do variance analysis only at the end of the period but it's not that all transactions occur at the end of the period transactions keep occurring during the period single plan takes variance analysis varies proactively and it will find all the variances as soon as the transaction is complete so it will find several variances during the period several times i will say not several variances several times it will find the variance during the period and consolidate everything at the end of the period so single plan gives you an opportunity to identify the errors in or deviations right after the transaction so that you can rectify it as as soon as possible but in partial plan since you are finding the deviations only at the end of the period there is no opportunity to correct it during the period you can only correct it in the next period partial plan me which large organizations are doing okay now how to do that is the how does this entire scheme affect our material variance calculation in case of single plan what will happen whenever any material will be purchased where variance will be calculated so material is material price variance material price variance is calculated on quantity purchased and whenever any consumption will happen then usage variance will be calculated material usage variance is calculated on actual quantity consumed in single plan what happens MPV is calculated on actual quantity purchased but in case of single plan MUV is calculated on actual quantity consumed जैसे purchase खतम होगा तो purchase price variance जैसे consume खतम होगा तो material usage variance दोनों को instant निकालना है जैसे जैसे होगा everyday basis में तो everyday निकालना है month end में consolidate कर लो right now when you are calculating purchase quantity के उपर price variance so what happens we also follow an accounting policy for inventory valuation in that case कि as soon as my purchase is done मेरा जैसे purchase होगा तो I will record that purchase in my books at standard cost why because sochi standard 10 rupees करके purchase करना है and our purchase manager has given 2 rupees extra to this supplier because of some reasons which he will explain later on so under single plan methodology the policy is whenever you will receive the material in your stores you will record it at standard rate okay so the 2 rupees extra that we have paid to supplier will be charged to material price variance account entry will become purchase account debit at 10 rupees that is that standard rate MPV debit 2 rupees to suppliers so when you are incorporating the variance within the entry of purchase it gets automatically accounted with every purchase transaction so this is the best part okay so क्या होरे यहां पर जो inventory अपने अंडर्टेक कर रहे है है वो standard rate प्या रहे है if inventory is coming at standard rate then whatever issue will be made from this inventory will be at standard rate and whatever will be left in the inventory that is the closing stock will be coming at standard rate so this is single plan understanding just आप देखों यहां पर क्या बोला MPV is recorded on actual quantity purchased hence in stores ledger the actual purchase is entered at standard price as a result closing stock are valued at standard price how the flow is coming whenever we are purchasing anything purchase is recorded at standard because the extra paid goes to the variance account and if anything is recorded in beginning at standard purchase is coming at standard so issues will be at standard and stock also will be at standard okay so mpv aapka harik transaction ke saap nikal gaya aur mub jab aap nikal hoge to mub will be coming at normal process only with that means at actual quantity consumed in general partial plan mein ab jab hum aate to partial plan kya bolta hai dhyan ze sunna partial plan bolta hai when i'll purchase i'll not find the variance so i'll enter in my stock purchase account debit to supplier account or creator account and that will be at actual rate purchase be at actual rate and supplier amount at actual rate so there is no variance recording at the time of purchase entry okay so during the period you have purchased several times the entry has been simple purchase to creators your purchase to suppliers and all your stock has been recorded at actual rate so during the period when you have consumed all quantity have been issued also okay so at what rate that is not a concern here in partial plan at what rate it will be issued that is not a concern everything is at what rate in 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 initial entry everything is at actual rate and when we are giving it to the giving it to the production for consumption wo be production for consumption ke liyee jab de rhea ho ap to ap joh de rhea ho wou bhi kis rate pa dhe rhea ho wou bhi important nii hai kyunki hum log ko maha pere variance variance ma dhimag nini lagana hai ab jab period end ho jayega na toh hum log dekhenge ke okay how much quantity we have produced how much quantity was supposed to be used for this quantity and how much quantity we have actually used to jitna quantity use gya usna pe hi sirf price variance और usage variance निकालेंगे ठीक है जितना quantity use किया सिर्फ उसी पे price और usage variance निकालेंगे जो बचा रहे गया stock में वो सब actual पर बचा रहे जाता है because हम लोगोंने जितना purchase किया था सब पर price variance निकाला ही नहीं तो MPV में क्या हो रहा है it is recorded on actual quantity consumed MPV is recording recorded on actual quantity consumed in stores ledger the quantity purchased is entered at actual price closing stock are valued at actual price this is the policy of accounting single plan policy has or partial plan big policy a single plan partial plan is what these are policies of accounting of variances in partial plan what is happening I'll repeat once more in partial plan what is happening I have say very small team or say I am only the sole person who looks after everything so I don't have time to do variance analysis after every transaction I don't have any information system or technology also with me to do variance analysis after every transaction so what I do just a transaction hotel was for normal way my record car that purchase is who are actual for actual cost pay record car let us go purchase to supplier worker so store may be went to your data actual rate but jumping consumption Kelly sugar thing we issue it normally that is not a problem for us just it later okay problem for the code of canna ya Cody like it like I say social now the period and do that that everything okay what was the quantity what quantity produced how much should I have been consumed okay how much has been actually consumed so what is the variance so how much has been actually consumer us major variance dekharai toh dekharai ki jitna consume hoa us my price kitna jadha laga jitna consume hoa us my quantity kitna jadha laga again so you are only working on actual quantity consume you have not checked the stock stock value of actual pay for actual pay why is the reason is simple because you have to go purchase kia watha who actual pay record kia watha tohjo bacha wau actual pay bacha wai joe khatam ho gaya na post-mortem karabas doh khatam ho gaya us may kya nukasan hoa okay or agar aapke was opening stock hota hai take rule will time log yaha pe we use fifo method agar opening stock hoa toh we use fifo if there is opening stock agar opening stock hooga toh we use fifo toh iska mavi discussion yahaan par nai utharo fifo ka baut zahada is pay jor nahi dena fifo vifo pay burs ik knowledge ke liye rakhna iske sums me baut zahada zor mat dene jana ki we use fifo if there is opening stock fifo q use hota is regular class me logically bataya hoa hai ki fifo use करना जरूरी और बात में भी थोड़ा सा और discussion होगा हम लोग उस पर fifo पर बात कर लेंगे fifo क्यों use होता है हम अभी उस पर reasoning नहीं करने जा रहे बस आपको hint बता दिए कि opening stock होगा तो fifo use करना okay so this is how material variances are done next हम लोग आ रहे labor variance में next is our labor variance labor variance में if you will see most of things are already common rate is instead of price usage का जगा efficiency a new variance has come which we are calling as labor idle time variance new variance has come which we are calling as labor idle time variance okay new variance has come which we are calling as labor idle time variance and then efficiency से mix और yield अभी भी है mix का एक और नाम है यहां पर gang variance question आया है sir solution में formula लिखना जरूरी है क्या बिलकुल जरूरी नहीं है okay बिलकुल जरूरी नहीं है some students are saying increase the volume now volume increase करने से I have noticed that sometimes I speak too loud in between तो आवाज फट रहे आपके पास तो वो पिछले दिन जो आप लोग बोल रहे था न सर आवाज फट रहे आवाज फट रहे तो वो क्रैक होने का कारण यह था कि यह सब software बहुत high technology software है जो फिर हम लोग अचानक से तेज बूलने लग जाते हैं तो उसमें आवाज फटने लगता है तो आप अपने time variance आने से क्या होता है बस उसके उपर ध्यान दीजें आपर idle time variance पहला चीज़ याद रखना कि यह abnormal idle time को indicate कर रहा है there are two kinds of idle time one is normal and another is abnormal okay when it is normal idle time what we do is nothing normal idle time का कुछ भी नहीं किया जाता जैसे question में ऐसे बूले कि as per standard the worker are supposed to work from 10 a.m. to 6 p.m. चीचे हैं as per standards the worker are supposed to work from 10 a.m. to 6 p.m. so in between this time say there is a lunch break from 2 p.m. to 3 p.m. and lunch break is normal idle time the workers are paid at the rate of 20 rupees per hour and in a day daily output is supposed to be say 50 units daily output is supposed to be 50 units okay and this is for one worker for one worker only i am saying not for the entire team so what will be my way of writing the standard i will write that for 50 units of finished goods the time to be worked is 8 hours now you cannot say 7 hours 8 hours जैसे कुछ लोग मेरे से बहुत पुराने बैच में किये वह हैं तो मैं उनको वहाँ पे adjust करवा देता था नर्मल एडिल टाइम के बारे में जब बताता था तो मैं adjust करवा देता था कि यह एक घंटा को इसमें adjust करवा देता था था एफेक्टिव आवर बताता था ठीक है बट इंसिट्यूट के कुछ अच्छे रेकमेंडेट एक सल्यूशन आए स्पेशली सीमें इंसिट्यूट में जिसमें उन लोग ने बोला कि आपको वह adjust करने का ज़रूरत नहीं है वो बुल रहा है कि adjust करके करने के लिए फ़ड़ा सा और complication बढ़ रहा है आप ऐसे simply करिए 8 hours direct रख लीजे और उसका rate 20 ही रख दीजे मैं करा रहा था उस समय आप लोगों को कुछ लोगों का मेरे साथ यदि किया हुआ है तो मैं कराता था आठ में से गंटा माइनस करा के साथ गंटा cost तो टोटल उनको 160 देना है तो 160 divided by साथ करके rate निकाल देता था अभी cost कितना देना है 160 देना है तो इन्सिट्यूट के रहा है कि नॉर्मल इडल टाइम स्टेंडर में इंक्लूड़द रहने हैं दो कोई प्रॉब्लम नहीं यह आपका स्टेंडर बन गया बिकास दिस आइडल टाइम इस नॉर्मल इडल टाइम इन स्टेंडर्ड वी नेवर हाव रूम फर अबनॉर्मल इडल टाइम अम लोग अबनॉर्मल इडल टाइम को यहाँ पर कंसिडर नहीं करते हैं अक्चुल में अक्चुल में थाउजन यूनिट्स बनाया गया मान लीजे जिसके लिए जिसके लिए फर इंसेंस अजूम वन सेवेंटी आवर्स यूज़ वा अग देरेट ट्वेंटी ट्वेट रूपीस पर आवर अलों विट आवर्स देर वेर सम ब्रेक्डाउन अवर्स जिसके कारन टैन आवर्स लॉस्ट वा दू ब्रेक्डाउन और अवकॉर्स वो ब्रेक्डाउन का भी वर्कर को तो पेमेंट करना ही पड़ेगा ना ट्विट डू आवर्स ट्विट रूपीस के इसाब से जो वन इत्टी आवर्स में काम हुआ है टूतल बट उसमें से तन आवर्स ब्रेक्डाउन के कारन खराब हुआ तो यह जो breakdown के कारण खराब हुआ इसको हम लोग बोलते हैं abnormal idle time abnormal idle time हमेशा actual में ही मिलता है standard में नहीं मिलता क्यों क्योंकि standard में वो हो ही नहीं सकता abnormal मतलब जिसको हमने plan नहीं किया था उसे हम abnormal कहते है what is abnormal जिसको हमने plan नहीं किया that is called as abnormal okay abnormal क्या है जिसको plan नहीं किया तो standard में abnormal idle time हो ही नहीं सकता never nil होगा ठीक है always nil कभी भी यहाँ पर idle time abnormal वाला हो ही नहीं सकता क्योंकि आप पहले से breakdown सोचके नहीं चलते हैं ठीक है जैसे हमारे class में कभी कभी जो बीच में interruption होता है न ये सब abnormal है normal नहीं हम सोचके नहीं चलते हैं कि ये सब होगा what it और फिर obviously behave ऐसा करना चाहते हैं कि जैसे कि सब कुछ normal हो होता है ऐसा बोलते हैं but देखो breakdown वगरा variance analysis के लिए abnormal है but business करेंगा तो breakdown तो होई सकता है ना machinery business के angle से normal है but situationally abnormal होता है ऐसे सोचना है चलो ठीक है now इसको लेकर हम analysis कैसे करेंगे तो when we have a labor cost card अगर मुझे labor cost card बनाना है labor cost card बनाना है तो इसका analysis कैसे होगा standard cost for actual output and actual cost we will have 50 units के लिए 8 hours 1000 unit के लिए क्या होगा 50 unit के लिए 8 hours 1000 unit के लिए क्या होगा जल्दी बताइए आयूशी ने बहुत अच्छी बार लिखी when we will work then only abnormal situation will come कुछ करेंगे तो इस अबनार्मलिटी होगा वैसे तो मैं प्यार को पर abnormal बोलता हूँ कुछ सोचके चलता है क्या मेरे को आज इससे प्यार हो जाएगा प्यार बस हो जाता है बिना सोचे बिना समझे हो जाता है तो क्या प्यार होने को मैं abnormal का attack दे दूँ नहीं अरे इंसान है ठीक है तो प्यार हो ही सकता है तो normal है बट सोचके नहीं चला था इसलिए वो abnormal है इधर 170 अलग लिखेंगे जिसको हम लोग प्रोडक्टिव बोल रहे है और इडल ताइम 10 अलग लिखेंगे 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 लि ठीक है, so based on this आप अपना variance analysis कैसे करोगे देखो अब इन दोनों को compare करेंगे ना labor cost variance आएगा 3200.3960 को तो you get the labor cost variance which is coming as 760 adverse then labor rate variance कैसे आएगा 20-22 multiplied by now my point is it should be multiplied by 170 or 180 rate variance is responsibility of HR manager if there has been a breakdown inside the production department and worker is coming out and asking payment for those idle hours also so HR manager is bound to give the payment okay HR manager is bound to give the payment HR manager cannot say that I will not give you payment for 10 hours HR manager is bound to give the payment because worker where their machine was not working okay so HR manager has nothing to do with what workers were doing inside where they were idle or where they were actually working HR manager just needs to check कि क्या rate पे देना था 20 but actually उनसे negotiation वर 22 पे तो they will be asking for 22 rupees and all workers will take the payment for 180 rupees HR major has nothing to do with idle time ठीक है 180 हो गए यहां पे 360 adverse and labor efficiency variance यप निकालेंगे efficiency means कितना देर का काम कितनी देर में हुआ काम था 160 आवर्स का हुआ कितना देर में 170 में काम 170 में हुआ है 10 गंटा काम नहीं हुआ है तो यह efficiency actually labor लोग का भी promotion का जरिया बनता है labor को incentive मिलता है इसके सबसे आप यह labor को थोड़ी बोल सकता है कि आप 160 आवर्स का काम 180 आवर्स में कि हम आपका bonus काट देंगे ऐसा नहीं होगा 160 का काम उसने 170 में किया है into 20 rupees rate now why 20 rupees these are all the basic logic कि why do we take 20 rupees here why not we are taking 22 rupees because 2 rupees extra will be borne by HR manager so we are only taking here 20 rupees we are only taking here now 20 rupees because 2 rupees extra will be borne by HR manager and HR manager is already borne 2 rupees extra for all the hours so this is coming 10 into 20 200 adverse then there is labor idle time variance idle time variance में standard में कुछ नहीं सोचा वा था actual में जाके 10 गंटा हुआ और उसका payment वैसे 22 करके हुआ है but आप 20 करके लेंगे क्योंकि 2 rupees जो extra था वो सारे hours का HR manager पे charge कर दिया गया है production manager को नहीं मतलब होता कि क्या rate से actually पेमेंट किया जा रहा है production manager के लिए ये दोनों variance है production manager knows only the standard rate which is again 200 adverse if you check this all will tally to 760 ओके आपको responsibilities समझने जरूरी होती है इसमें production manager is bearing this to and HR manager is bearing this ओके sir 160 कैसे आया 160 कैसे आया Krishna चौदरी पूछ रहे है वो यहां से आया कि 8 गंड़ा है 50 के लिए तो 1000 के लिए क्या होगा so it will be 8 by 50 into 1000 ऐसे आया ठीक है सो यह हुआ आपका labor idle time variance labor में mix और yield मैं नहीं ले रहा क्योंकि वो material का copy paste है बस आपको ध्यान क्या देना है यहां पर यह चार्ट में आ जाओ कि जब जब idle time variance आ रहे है ना तो यहां पर आप देखना यह वाला देखना actual productive hour यह actual productive hour को आप यूज करें ध्यान देजेगा क्या यूज करें actual productive hour यह देखें जब मैंने भी यहां पर idle time था तो efficiency में क्या यूज किया productive वाला hour को यूज किया यह देखेगा total hour यूज करके efficiency निकाल लोगा रॉंग हो जाएगा और फिर efficiency से mix yield निकलता है तो mix yield में भी सब जगा productive hour है यह तीनों ध्यान रखने का चीज है अगर idle time है तो अगर idle time है तो सब जगा productive hour है इस चीज पर ध्यान दे लिजेगा ओके चलिए आगे बढ़ रहे हैं लोग आगे बढ़ रहे हैं labor variance का कुछ special points से उसको पढ़ते हैं देखे labor में एक चीज ध्यान देना question में आपको सिर्फ hours देता है तो whenever hours is given it is man hour always hours implies man hour और man hour कैसे आता है number of workers into hours per worker जैसे कि आपको फिर से समझाता हूँ आप cases को देखो और भी अच्छे से समझ लो क्योंकि यह जो special points है यह ज़ादा इंपोर्टेंट है ध्यान रखने के लिए बार बार अपने को variance calculation पर ध्यान ने देना है special points पर ध्यान देना है जैसे माल लीजे standard है ठीक है है उसके हिसाब से आपको question में बोल रहा है कि there are three grades of workers skilled, semi-skilled, unskilled और उसमें बोला question में कि 20 यह worker है 10 यह है और 10 यह है इस मनी workers we are using and their rate is 5, 8 और 4 and their weekly working hours is weekly working hours is say 50 weekly working hours is 40 okay this rate is rate per hour so when you are making cost card in cost card what do we write is standard cost for actual output in cost card what do we write is standard cost for actual output in cost card we need standard cost for actual output we write here hours rate amount so my point is hour में क्या लिकूं skilled का, semi-skilled का, unskilled का whenever we say hour it is implied that it is man hour it is not just hour so how it will come यह कैसे आएगा आपको workers दिया है weekly working hours दिया है weekly working hours means each worker can work for 40 hours so this will come 20 into 40 okay then this will come as 10 into 40 this will come as 10 into 40 and rate is already per hour 5, 8, 4 so this is just to make you understand that whenever we say hour you cannot just write 40 40 40 you have to write man hours number of men into hours per worker which is implied question will not say you this you will have to understand this by yourselves similarly in some questions you can have days instead of like weekly weekly working hours the question may give you monthly working days and then in that case rate per day will be given so if days are given then it will be man days if hours are given then it is man hour right very good you all are correct you have answered it correctly so hours का मतलब समझा दिया मैंने normal idle time में it stands adjusted to the wage rate in both standard and actual no special effect needed बस यह याद रखो उपर वला लाइन को भूल जाओ standard जस्टेट खाली याद रखो को इसका special effect नहीं करना है जिसे मैंने यहापर समझा था था ना आपको normal idle time को मैंने ignore ही मार दिया था था आप दिए यहापर यह normal idle time lunch break को कुछ किया ही नहीं 10 a.m. to 6 p.m. मैं तो पूरा 8 hours ही ले लिया था हमने कुछ भी नहीं किया next आ रहा है abnormal idle time यह explain कर दिया मैंने it is unknown only in actual and its variance is computed at standard rate then lastly इसमें एक आता है standard hour produced का concept वो क्या है वो भी सम्झा देता हूं जैसे मान लिजे इसी question में question में they have not given how much output they have produced question में दिया वाई नहीं but in actual they are giving you detail like this that skilled workers, semi skilled worker, unskilled workers, then there are number of workers then there are rate per hour tick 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 मारे because अभी मेरे लिए वो contextly relevant नहीं है फिर weekly working hours भी दिया हुआ है दिया हुआ है तो आपको जैसे उसमें सिखाया same way में उधर भी बन जाएगा और इधर एक output दिया हुए output is given in terms of say something like 2000 standard hours produced है ऐसा बोला हुए 2000 units produced नहीं बोला हुए question is saying 2000 standard hour produced now what is standard hour produced whenever the team of worker produces variety of output whenever the team of worker produces variety of output we don't check units of each product produced by them then in that case the entire variance analysis process will very big will become very complicated so what we do is वो सारा different output को combine करके ले आया जाता है इसमें जैसे फोर इंस्टेन्स नोचो यह को अस्टेन्स तो यह प्रोड़ूस प्रोडकट द्रूडट द्रूक्ड अनली और सबका यूनिट्स भी बनाया हुनानना scenario what will happen हम लोग units जब लिख दिया है यहां पर हर एक unit का standard hour per unit होता है कि कितना देर में उसको बना लेना चाहिए यह question में बताएगा और इसको multiply करके आता है standard hour produced इन दोनों को multiply करके आता है और इसका total is 2000 यह total is 2000 which is an easy way to say कि this much output has been produced there's a many times we also talked in our day-to-day conversation that today I studied so much of questions and concepts but I studied from 10 a.m. to 9 p.m. that was 11 hours but the output produced was only of six hours now you can say are a output six hours because the output to units monitor output should be number of questions but why you are saying output produces only six hours now this is also a way of expressing output that means you have done actually some questions some concepts each of where supposed to take different different standard time so you have combined all the standard time and said to me that output produces of six hours so that way workers also talk that my output produced was 2000 standard hours so actual output if it is given 2000 standard hour and in standard seat there is no output given actual may given a 2000 standard but in standard में कुछ नहीं है तो क्या करना पड़ता है इसमें भी टेक अन अशंप्शन अजूम्शन अजूम्शन अजूम वन standard hour taken is equal to one standard hour produced standard hour taken means this total which is coming if you will see 1600 so 1600 का 1600 यहां पे output produce मान लिया जाएगा in some questions which have been asked in past also उदर question ने बोल दिया था कि assume one standard hour taken is equal to two standard hour produced in case of budget तो जब बोल देगा तो वो relationship use करना कुछ नहीं बोला है तो वन पे वन एक घंटा दिया तो एक घंटा का output आना चाहिए जैसे 10 to 9 आपड़ाई करेंगे तो 11 hours यदि आपने पड़ाई किया तो 11 hours का output आना चाहिए बट आप बोल रहे नहीं 6 hours काया है तो ठीक है there is a question in efficiency so this is standard or produced concept now you can just convert everything for 1600 this is the detail so for 2000 what will be the detail you can convert and solve the sum this is this is just uh you know standard for actual output जो है ये फिर आपको चेंज करना बड़ेगा this is I will not save for actual output now this will be just standard cause because I have I just copied this 1600 without taking the actual output details okay मैं क्या समझा रहा हूँ उस पर द्यान दो मैं actual output अभी यहां पे जब लिखा हुआ था उससमें उससमें actual output के उपर बात नहीं हो रहे थी अभी actual output अगर 2000 है तो for आपको 2000 आपको चेंज करके लाना पड़ेगा ठीक है you cannot just copy this 1600 now अभी तो 1600 मैं उससमें समझाया था to explain you the concept of man hours you have to change this is not standard for actual output now this is actually the standard for cost for standard output which is 1600 okay so for actual output you got to change it standard cost for actual output will be what skilled ka semi skilled ka unskilled ka यहां पे अब hours आपको बदलना पड़ेगा कि जब 1600 के लिए यहां पर 800 है ठीक है पिर यह भी 400 है न तो 2000 के लिए 500 तो यहां पर 2000 बैटेगा i'm just trying to share the correct details with you previously जब मैंने आपको समझाया था तो just बिना output के समझाया था तो मैंने for AO लिख दिया था क्योंकि वहाँ पर objective था मेरा hours का मतलब समझाना अभी since AO screen में आ गया है तो I will have to modify that detail with respect to AO so it will come like this 1600 के लिए 800 है तो 2000 के लिए क्या होगा that way you have to convert okay so यह standard hour produced का example हो गया standard hour produced का example भी हो गया तो इसके साथ आप देखे labor variance का जितना भी special effect है सब खतम हो गया यहाँ पर लिखा हुआ standard hour produced के लिए we assume one standard are taken is equal to one standard are produced as output fine next comes variable overhead variance variable overhead variance ऐसे दो case में हम लोग पढ़ते हैं case 1 होता है it can vary with quantity produced case 2 होता है it vary with labor hours worked okay श्रेया गुपता is asking labor gang variance का logic समझाईए gang variance is mixed variance material mixed variance का copy paste है अभी मुझे एक एक variance में मत ले जाहिए कर भया मैं आप से यह दर्खवास्त करूंगा मुझे overall जाने दीजिए अगर एक एक variance सीखना है तो मैं कभी और आपको बुला लूँगा अलग से आप मुझे request करिएगा अलग से कोई और live session कर लेंगे कोर्स कटक जाएगा वरना आज भी बहुत slow चल रहे हैं हम लोग कभी सिर्फ दो ही variance हुआ है मेरा तो प्लान था कि मैं पूरा standard costing आज ही खदम कर दूँगा ठीक है variable overhead variance में आ जाओ आप दो part है variable overhead cost variance का दो हिस्सा है पहला हिस्सा है आपका कि वो आपका output से vary कर रहा है और दूसरा हिस्सा है वो आपका hour के साथ vary कर रहा है दो case हो सकता है output के साथ या hour के साथ जब वो output के साथ vary करता है तो पहला point याद रखना हम लोग सिर्फ variable overhead cost variance निकालते हैं और वो कैसे आता है वो just simple standard cost per unit multiplied by actual output minus actual cost this is this simple standard cost for actual output minus actual cost कुछ भी उसमें माता पच्ची नहीं है उसका कोई further breakup भी नहीं होता क्यों नहीं होता because इसका example मैंने class में समझाया था कि furniture में कील nails used in furniture are the variable overhead cost that vary with the quantity of output vary with the quantity of output example होता है उसका indirect materials जितने भी indirect materials होते हैं वो सारे के सारे vary करते हैं with quantity of output produced now why we don't have further analysis of this two variable overhead cost variance का further analysis क्यों नहीं होता है दो variance में reason इसका simple है कि हम लोग कील का quantity का हिसाब नहीं रखते हैं we don't maintain records of how many nails we are supposed to use we don't keep a track of quantity of indirect materials usually usually we don't keep a track of quantity of indirect materials that's why we don't have further break up of this okay now if your variable overhead is like electricity cost electricity cost is also variable overhead which varies with the hour worked labor hours worked okay so the more the labor hours the more would be electricity cost now we keep a track of labor hours so in that case our variable overhead variance will be analyzed just like labor variance because labor variance is also based on labor hours this will be also based on labor hours so there will be two parts cost variance का दो पार्ट आजाएगा expenditure efficiency standard rate minus actual rate into actual R and then standard R minus यहां पर देखना एक चीज मैंने लिखा है सिर्फ actual productive hour पर आपको जाना है into standard rate if say idle time is given labor का then labor idle time has got no effect on variable over it because idle time is usually what normal idle time तो कहीं लिखते भी नहीं है उसका तो कुछ करना नहीं है idle time means abnormal abnormal idle time is like breakdown हो गया short circuit हो गया कोई accident हो गया तो in that case electricity cost थोड़ी लगेगा आपका electricity means electricity that is being consumed inside the machine if machine is breakdown then how will the electricity cost of the machine be incurred so variable over it has nothing to do with actual abnormal idle time also so in variable over it cost card working when you are doing this variable over it cost card working standard cost for actual output और actual cost आप चब लिखोगे तो बस ध्यान क्या रखना कि यहां आवर रेट अमांट जैसा labor का उताव ही होता है यहां पर आवर रेट अमांट भी जैसा labor का उताव ही है बस यहां पर only productive आवर ही लेना है idle time को नहीं लेना है okay you are not supposed to take any idle time effect here so idle time effect may it has got nothing to do with idle time and question remaining silent always assume that your variable over it is varying with labor hours not with only the quantity produced if in any question hours detail is given you should always relate your variable over it with hours and these hours are usually except in case of wip वाला sum it may be different but usually it is labor hours which we use in labor variance this is also labor hour which we use in labor variance so labor variance का जो आवर है वही आवर यहां पर होता है exception है इसका wip effect वाला sum wip में degree of completion of overhead अगर अलग होगा तो आवर थोड़ा सा differ कर सकता है but otherwise if there is no wip effect in your variance analysis you will have both hours same as labor variances same as labor cost card okay so if you are making labor cost card the same detail will be copied in labor hours here the rate will be different इसका exception खाली हो सकता है wip of finished goods मतलब wip exist exception is wip exist अगर करता है with different doc of overhead and labor with different degree of completion for labor and overhead then you can have a different hour than labor cost card otherwise labor cost card में जो आवर है वही आवर variable overhead का cost card में copy कर देते हैं हम लोग okay so this is done here variable overhead का भी काम हो गया मेरे तरह से चलियम आगे बढ़ रहे हैं we are proceeding to next we are proceeding to next let us proceed to the next one now let us proceed to the next one now fixed overhead मेरे fixed overhead में there are two approaches of analysis one is marginal costing approach and another is absorption costing approach कुछ नहीं बुलता है तो भी फोलो आवज अब्स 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 and absorption costing approach में कितने सारे variance आते हैं आप नाम देख रहे हैं fixed overhead cost variance उसका फिर दो पार्ट expenditure और volume फिर volume का दो पार्ट capacity और efficiency फिर capacity को भी further break किया जा सकता है in terms of calendar and revise capacity और एक और आ सकता है idle time variance में because fixed overhead का idle time से effect होता है but यह वाला level में जाने के लिए important information question में होना चाहिए working hours और यह वाला level में जाने के लिए question में working days होना चाहिए so working days दिया हुआ है और working hours भी दिया हुआ है दोनों ही दिया हुआ है तो कितना variance निकलेगा cost expenditure volume आए गए गए आएगा यह इसका जरूरत नहीं है this is not required if both are given then you will find this efficiency and this idle time okay seven is the maximum count that we can have in all the given permutations okay जितना भी arrangement हो सकता है question का उसमें 7 से जादा variance fixed over rate के नहीं आते हैं साथ कैसे आते हैं जब दोनों detail दिया वा हो तो इसको खली omit कर देना total में 8 है वैसे यह drawing chart में बट आपको साथ ही लिने so मैं इसका again formula descriptions में नहीं जा रहा हूँ वापस आपको बता दूँ अगर marginal approach में मैं fixed over rate variance को analyze कर रहा हूँ तो उस समय सिर्फ एक ही variance आता है जिसका नाम है fixed over rate cost variance is equal to fixed over rate expenditure variance which is equal to budgeted fixed over rate minus actual fixed over rate तो अगर marginal approach में जास्ट एक ही variance आता है क्यों क्यूंकि देखे बाकी का सब volume से जुड़ा हूआ है volume से ही subset निकल के आ रहे है okay volume से ही सारा कुछ निकल निकल के आ रहा है okay volume से ही सारा सब कुछ निकल निकल के आ रहा है तो marginal approach में fixed over rate is not related with volume at all हम लोग marginal approach में assume करते है fixed overhead has nothing to do with the volume okay so under marginal approach fixed overhead has nothing to do with volume ज्यान रहेगा इसलिए volume variance आया ही नहीं तो उसका सारा नीचे का सारा part खतम सिर्फ cost यह expenditure बनके आ जाता है so exam में कुछ नहीं बुलता है तो absorption approach ही follow करते है फिर आपको fixed overhead के कुछ ratios मालूम होने चाहिए वो ratios is nothing but in fact all the variances that we compute can be also computed in the form of a ratio we are doing what अभी minus करें subtract sp-ap sq-aq you can also make it as a ratio sp by ap sq by aq similarly fixed overhead का volume variance में देखो ratio कैसे बनेगा actual output minus budget output है तो AO by BO कैसे आ रहा है AO by BO वैसे capacity variance है यह रहा देखो उसमें AH minus BH है तो AH by BH AH by BH efficiency ratio is standard hour by actual hour और आपको यह ध्यान हो volume ratio का दूसरा नाम है activity ratio यह दिखें यहां लिखा हुआ volume ratio is also called as activity ratio this is also called as activity ratio और एक cross check होता है activity ratio is equal to capacity into efficiency capacity into efficiency आप ऐसे यहां पर mathematically भी check कर सकते है AH by BH into standard hour by actual hour तो दिखें AH AH कट गया okay and volume ratio आगया आपका SH by BH so this implies what SH by BH से ध्यान देना यहां पर SH by BH से यह जो आया इससे भी volume ratio आता है यह दोनों सेम है volume ratio निकालने के एक और तरीका in terms of hours is standard hour for AO divided by BH यहां पर भी लिखा हुआ है देगे SH by BH से भी volume ratio आता है दो बोद गिवस दे सेम रिजल्ट ओके और एक नया मैंने बता है standard capacity usage ratio standard capacity usage ratio ठीक है प्लीज फालतू का comment मत करी आयो फिक्स ओवरेट तो बाउंसर लग रहा है यह सब comment एक दम फालतू का comment है last moment पर सब आप बात नहीं बोल सकता है किसी भी कीमत पे अभी आपको पकड़ना पड़ेगा आपका practice नहीं किया हुआ है इसलिए बाउंसर लग रहा है बट जिनका किया हुआ उनके लिए बहुत easy लग रहा है कुछ भी नहीं है मैंने कुछ बताया ही नहीं है जवर्दस्ती का आपने छोंक मारा है बाउंसर लग रहा है जूट बोलते हैं आप आपका पड़ावा नहीं है आप ये भोलिए सर मैंने revise नहीं किया हुआ है standard capital usage ratio sorry capital लिखा हुआ देखो यहां पर इसको correction करो standard capacity usage ratio होगा standard capacity usage ratio एक नया तरह का ratio है जो exam में कभी कभी चला के बोल देता है कि इसको भी निकालो class में भी कराया है it is budgeted hours by maximum possible hour budgeted hour divided by maximum possible hour budget और maximum में फर्क है maximum is the maximum capacity on all 365 days and budgeted is maximum में से कुछ हमने minus कर दिया you can say budgeted hour is equal to maximum hours minus नॉर्मल idle time या नॉर्मल डाउन टाइम budgeted hours is equal to maximum hours minus नॉर्मल डाउन टाइम यह सब तरह का sum भी कराया हुआ है मैं तो एक दम बस कोर कोर area खोच-कोच के लाया हूँ और आपको बता रहा हूँ अब आप यह खली मेरे से जिक्र करना चाहते हैं कि सर यह कैसे हो रहा है थोड़ा सा मुझे बता दीजिये ना volume ratio मुझे समझ नहीं आ रहा कि यह दोनों same कैसे हुआ तो यह मैं बता सकता हूँ कि AO by BO मैं यदी मैं उपर नीचे standard hour per unit multiply कर दूँ तो मेरा जो expression बनता है उसको हम लोग बुलते है standard hour for AO divided by budgeted hour ठीक है standard hour for AO divided by budgeted hour उसी का नाम बन जाता है देखिए ratio तो change यह होगा अगर उपर नीचे same चीज से multiply कर रहे है AO by BOQ का volume में यह obvious है volume मतलब यह output का change देखना है और standard hour अगर multiply करते हैं उपर नीचे तो क्या हो रहा है ratio में कोई फरक नहीं पढ़ रहा बस हो result hour में convert हो रहा है तो volume ratio in terms of hours क्या होगा standard hour for AO by budgeted hour और वही बताया जा रहा है कि यह देखो काट कुट के भी standard hour और budgeted hour आ रहा है ठीक है ओके फिर बूच रहा है आपको यह ratios बताया गया वह यहीं से आ रहा है आप एक बार फिर से देखो ratios कैसे आ रहा है यहां पर फिर से देखो actual output by budgeted output किया तो volume ratio आ गया AH by BH किया तो capacity ratio आ गया standard hour for AO by APH किया तो APH मैंने actual productive hour किया तो efficiency ratio आ गया एक और calendar ratio भी पूछा जाता है कभी कभी जो होगा actual days by budgeted days यह भी मैं लिख सकता हूँ आपके लिए आठवा number आप लिख दो calendar ratio calendar ratio is equal to actual days divided by budgeted days actual days माने working days होगा actual working days divided by budgeted working days so there is a question from Gaurav Agarwal maximum hours is equal to hours available yes you are correct maximum hours available but we don't plan to use the entire hours available in our budget okay Ayushi is saying actual usage ratio actual usage ratio means actual usage of budgeted capacity पूरा नाम होता उसका actual usage of budgeted capacity ratio so that is equal to actual hours by budgeted hours जो आपका normal capacity ratio हो ही ठीक है चलिए तो ये हो गया fixed over rate के बारे में बाचित मैंने कोई भी calculation आपको यहाँ पे नहीं दिखाया है उसका logic नहीं समझाया है फिर तो वो normal पढ़ाने वाली बात हो गी अगर मैं यही करूंगा इसका पूरा logic में जाओंगा तो it will consume मेरा दो गंडा कम से कम fixed over rate variance वैसे इसके कुछ logic के वीडियो जो भी आपको चाहिए वह हमारे यूटूब चैनल में हैं आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएंगे अगर कहीं पर भी से आपको कोई दुख होता है तो आप आराम से सर्च कर सकता और नहीं तो आप अलग से बोलिए ना कभी हम लोग अभी मैं भी खाली हूँ तो थोड़ा हुआ तो यूटूब लाइव में आके पढ़ा दूँगा आप लोगों को ओके चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं total over PAT variability उसका application आपको समझा देता हूँ total overhead variance में क्या होता है total overhead variance is basically combination of variable and fixed overhead variance and we find this total overhead only when we are unable to find variable and fixed overhead variance separately all the variances of variable or fixed यदि हमारा नहीं आ पा रहा है तो हम total overhead में जाते है बहत सारी Factories में या Companies में अनेसotenữ उतना जल्धी-जल्धी संभव नहीं होता की total जो खर्चा हुआ उसमें variable कितना fix कितना है उतना mapping वैपिंग वो लोग करके नहीं रख पाते हैं कि कितना variable है इसमें कौन कौन सा fixed है तो बस जब actual में हम लोग बोलते हैं actual में total का break up actual total का break up नहीं है in the form of fixed and variable actual total expense का break up नहीं है variable fix क्या है नहीं है तो उस समय हम लोग क्या करेंगे उस समय हम लोग total overhead variance निकाल देंगे individually variable overhead cost और fixed overhead cost नहीं निकाल पाएंगे तो इसलिए लिखा हुआ देगो if variable and fixed overheads can be computed fully then ignore total overheads तब total overheads का जबरत नहीं है question में बोला तो बात अलग है if variable and fixed overheads incurred are not available separately then calculate total overhead variances amount actual में नहीं दिया हुआ है तो आपको total में जाना है but actual में नहीं दिया हुआ यहीं ध्यान रखना budget में तो दिया भख रहता है fixed कितना है variable कितना है budget planning करते करे चलते हैं तो उसमें easily सोच सकते हैं इतना fixed होगा इतना variable होगा actual में खिचड़ी हो जाता है mix हो जाता है पता नहीं चलता हूँ उसको analysis करने के लिए time देना पड़ता है तो उतना time नहीं अगर तो total पर ही रहने तो actual budget में standard budget में fixed और variable breakup है actual में कोई breakup नहीं सीधा total मालूम है आपको तो उस समय variance analysis का क्या-क्या heads होगा जैसे इसको मैं in general class में जब सिखाता हूँ न तो ऐसे chart बना देता हूँ कि variable overhead का cost variance का दो part होता है एक variable overhead expenditure और variable overhead efficiency फिर fixed overhead का भी दो part होता है basic में fixed overhead expenditure और fixed overhead का volume ठीक है मानों दोनों को जोड़ा तो total overhead आएगा तो total overhead में इसका cost इसका cost को मिला के हो गया total overhead cost ठीक है और जैसे variable overhead cost आता कैसे standard for actual output minus actual fixed overhead cost भी वैसे आता है standard for actual output minus actual तो दोनों को combine किया तो standard total overhead for actual output minus actual total overhead तो मालूम ही है अच्छा इसको कैसे निकालते एक पर फिर से सुनो variable overhead cost variance कैसे आता है standard for actual output minus actual variable overhead now actual variable overhead तो मालूम ही नहीं है यहीतो मेरा condition है न कि we are not, we are not having this break up separately तो क्या करें तो variable overhead का break up नहीं पता अपने को, तो variable overhead cost variance नहीं आ पा रहा है variable over rate का यदि मुझे break up नहीं मालूम है तो variable over rate का cause variance नहीं आपा रहा है right fixed over rate का भी amount actual में नहीं मालूम है तो fixed over rate का cause variance नहीं आपा रहा है but actual total over rate तो मालूम है तो total over rate cause variance आजाएगा फिर उसी तरह से since break up नहीं पता है न तो ये भी और ये भी नहीं आ पाएगा but इन दोनों को combine करके हम total overhead expenditure variance जरूर निकाल सकते है by using this equation which is having actual total overhead ठीक है दोनों को add करके एक formula बनता है इन दोनों को add करने से एक formula बनता है which is total overhead expenditure variance so this is you can say variable overhead expenditure plus fixed overhead expenditure का combination है this is what variable overhead cost plus fixed overhead cost का combination है ठीक है फिर variable overhead efficiency में कोई actual variable overhead का role नहीं है इसलिए वो आराम से normally आजाएगा और fixed overhead volume भी normally आजाएगा क्योंकि उसमें actual fixed overhead का कोई role नहीं है आप एक बात को भस ध्यान जे सुन ले कि why do we find total overhead variance because we don't have actual cost breakup of variable and fixed so that actually prohibits us to calculate individual cost variance and individual expenditure variance okay actual में breakup नहीं है तो efficiency आ सकता आराम से और volume आ सकता है विकाज उसमें actual का cost का कोई role नहीं है okay so यहां पे total overhead variance तीन पार्ट में ब्रेक करके बताया जाता है इसलिए इसका नाम है 3-point method जैसे इन exam if question says find total overhead variances under 3-point method 3-point method means you will break it into three parts total overhead expenditure variable overhead efficiency and fixed overhead volume okay so let me take one question Mohit Agarwal कह रहे है Corona का time को include करेंगे maximum possible hours में जब फेक्टरी बन था maximum मतलब पूरा सब कुछ 365 days based calculation होता है usually और sometimes some question में not take that also that is not necessary some question में prescribe की factor is available only for 300 days तो 300 दे लेना है फिर उससे भी फिर down time minus कर देंगे तो budgeted time आएगा Raj Agarwal is saying what is the difference between quantity and volume with respect to input and output in this chapter volume मतलब होता है in general मेरा interpretation volume मतलब output volume term मतलब मैं मानता हूँ output ठीक है और quantity बोलता हूँ ना तो मैं बोलता हूँ input quantity generally मैं cost card के अंदर में नीचे में QRA लिखना चाहता हूँ quantity rate amount और volume मतलब output अब question में कभी अभी उसको भी quantity बोल देगा finished goods quantity finished goods quantity मने volume ठीक है next है Pooja Agarwal is saying what is the difference between budget and standard standard is the best practice which everyone follows in the industry budget is our own estimation of cost we also say budget is what कि मुझे कितना actual में खर्च करना है that is my budget standard basically defines how you should make the product at best quality so what will be the quantity required and what will be the rate at the best rate prevailing in the industry so standard पुरा प्रोसे ओरिंटेड हो जाता है ठीक है standard प्रोसे ओरिंटेड हो जाता है but budget is just an estimation of how much you want to incur in total चलो आगे बढ़ रहें effect of WIP on cost variances effect of WIP क्या है cost variance पर ध्यान से सुन लो WIP में पहला के सोचों की सिर्फ closing WIP opening WIP का detail नहीं है तो मैंने इस period में finished goods बनाया 1000 unit और फिर मैंने इस period में जब का period end किया तो देखा कि 500 units WIP में भी पड़े वे हैं तो मेरा जो cost लगा 1000 units of finished goods के लिए लगा और 500 units जो WIP में है उसके लिए लगा तो WIP का जो units है उस पे जो cost लगा obviously वो finished goods के जितना नहीं लगा होगा क्योंकि वो WIP है तो उस WIP का degree of completion होगा degree of completion माले जी 60% है मेरा क्या situation है finished goods है 1000 और WIP में है 500 units और इसका degree of completion है 60% so that means 60% इसका मतलब क्या हुआ मैंने 1000 units finished goods का खर्च किया और 500 into 60% means equivalent production of WIP in terms of finished goods is 300 units equivalent production in terms of equivalent production in terms of finished goods of these WIP units is 300 units तो basically company का खर्च 1300 units के लिए हुआ है आप ऐसा सोच के चल लें यह actual में मिलेगा आपको standard में नहीं standard में WIP नहीं होता है actual में WIP होता है standard का details में क्या होगा standard तो एक unit of finished goods के इसाब से बताया होता है so the challenge is we have to compare standard with actual so actual is for thousand finished goods and 500 WIP so you will consider all in terms of finished goods which will become 1300 standard is one unit of finished goods के लिए तो now 1300 के लिए क्या होगा आप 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 करके sum कर लेना यह degree of completion हो सकता है आपको question में material का अलग दिया हुआ है और labor overhead का अलग दिया हुआ है यह labor का दिया हुआ है 50% और 40% दिया हुआ overhead का ऐसा भी हो सकता है ना तीनों का अलग अलग दिया हुआ degree of completion इसमें तीनों का अलग अलग दिया हुआ तब क्या होगा तो तीम बार equivalent production आएगा कैसे आएगा सर एक बार पता ही अच्छे से एक number और अच्छे से लिख के दिखा देते हैं सोचो उस समय क्या होगा हम लोग को पहले बनाना होगा statement of equivalent production statement of equivalent production जिसमें आएगा material जिसमें आएगा labor जिसमें आएगा overhead ओके यह मेरा first case है ठीक है example one इसमें finished goods है हमारा thousand units उसका DOC thousand ही रहेगा मतलब ओड़ी ओसी 100% है ना finished goods का DOC क्या होता है 100% होता है तो 100% है मतलब आपका जो 1000 unit है वो सब में 1000 है और closing WIP में इसका DOC मैंने अलग-अलग दिया आपको DOC given यह 500 units है material के लिए बोला मैंने 60% 60, 50, 40 60% कर दो 300, 50 कर दो 250 or 40 कर दो 200 okay so 1300, 1250, 1200 1300, 1250 and 1200 statement of equivalent production आपका बन गया statement of equivalent production आपका बन गया तो what is the use these are basically going to be the actual output what are these these are going to be the actual output to find the to find the standard cost for actual output cost card में जो standard cost for actual output आपको चाहिए होता है आप इसके हिसाब से अपना working करेंगे जैसे material cost card के लिए actual output assume किया जाएगा 1300 labor cost card के लिए actual output assume किया जाएगा 1250 और over rate का cost card के लिए actual output assume किया जाएगा 1200 जा मैं एक exception बता रहा था ना आपको variable over rate का कि variable over rate का जो hours होता है वो labor का cost card का copy paste होता है exception बताया था कि अगर आपके पास WIP है जिसमें DOC over rate का अलग है labor से तो labor का जो hours होगा और over rate का जो hours होगा वो match नहीं करेगा ठीक है इस चीज़ का ध्यान रखना है कि यही वाला वो case exception अगर दोनों में 1250 होता तो जो labor का आवर है वो overhead का भी hour होता जैसे कि मान लीजे standard बोल रहा है material के हिसाब से 5 kg लगता है for one unit of finished goods okay for one unit of finished goods the standard are 5 kg at the rate 10 rupees per kg labor is say 3 hours at the rate 5 rupees per hour then there is variable overhead that is also 3 hours at the rate 3 rupees per hour so I have to write standard cost for actual output in each case so how it will be coming इसको fill up करना है quantity rate amount लिखना है quantity rate and amount so for one unit it is 5 kg for 1300 it will be 6500 इस तरह से आप तीनों का भरिये अपने आप for one unit it is 3 hours for 1250 it will be 3750 okay 3750 in general मैं ये समझाना चारा था उदर कि ये वाला आवर ये वाला आवर सेम होना चाहिए in general labor का जो आवर है वही variable overhead का आवर होना चाहिए बट exception क्या है कि यदि equivalent production का concept लग रहा है और overhead का DOC अलग है तो ये दोनों सेम नहीं हो पाया देखो 1200 into 3 करना पड़ेगा 3600 this was the exception अगर ये 1250 होता तो यहां पे भी 3750 ही तो होता so that way only I was just discussing the exception जो आपको relate कर लेना है अपने sums के working में okay in general ये दोनों सेम होते हैं बट अभी सेम नहीं हो रहे because there is an exception here because DOC of overhead is not same in closing WAP than labor okay but labor और variable overhead का देखो यहां पे सेम ही रखा था बट यहां पे सेम नहीं हुआ ध्यान रखेगेगा ध्यान रखेंगे चलिए हम आगे बढ़ते हैं so यह हो गया मेरा first case का discussion complete then second case अगर opening WAP दिया होतो opening WAP दिया होतो तो वह भी example से समझा देता हूं आपको ज्यादा easily समझ में आ जाएगा opening WAP दिया होतो सोचिए opening WAP दिया हुआ है आपके पास 500 units जिसका DOC material के लिए है 60% वही सेम ले ले रहा हूं labor के लिए है 50 और overhead के लिए है 40 ठीक है और उसके बाद आपको question बोल रहा है कि finished goods हमने बनाया है 3500 units closing WAP हमारा is bar 300 units जिसका DOC है material का 80% labor का 50 और overhead का 30 okay so if this be the case then what should we do in this case we will have to prepare our statement of equivalent production always to be made in the method of FIFO FIFO क्यों वह भी समझा देंगे भी एक बार इसको FIFO से करने दीजे FIFO से ही करना है और कोई method यह allowed नहीं है standard costing में आप अपना accounting purpose के लिए कोई भी method follow करिए बट standard costing बोलता है आपको FIFO से ही variance analysis करना है variance analysis will be done using FIFO ठीक है so how it is to be done particulars material labor and overhead अचले जिनको समझ में आगया वो fill up करिए जिनको समझ में आगया वो fill up करिए जी उमा गरवाल ने सही बोला remaining DOC of opening WIP आपको लेना है तो यह ऐसे होता है finished goods में पहले माना जाएगा कि opening WIP का 500 unit complete किया गया जिसमें जो बचा वा था वही काम हुआ 60, 50, 40 हुआ वा था तो remaining 40, 50 और remaining 60% आपने काम किया तो इसका 40% ओर है 200, 50% ओर है 250, 60% ओर है 300 जो आधा बनावा है उसे पहले पूरा करेंगे एकदम सही बोला आपने ऐसा लग रहे कि आप मेरी जवान को वापस repeat कर रहे हैं यह ऐसा feel हो रहा है फिर input कितना आया होगा यह 3500 है input आया 3500 total में 3500 है तो input 3000 input मतलब new input जैसे finish बनाया है हमने 35 ना तो उसमें से 500 पहले का चल रहा है ओपनिंग डवली एपी तो नया वाला input लिया हमने 3000 और उसका पहले से कुछ नहीं किया वा था क्योंकि यह नया है तो वो 100% होगा 3000, 3000, 100% 3000 और फिर से 100% 3000 ओके तो इस इस 3200, इस इस 3250 और इस इस 3300 then after this we have closing WAP which is having 300 units closing WAP is having 300 units and here we have 80% which is 240 इसका जो है वही 50% है तो 150 and 30% है तो we will say 90 so this is coming 3440, this is 3400, this is 3390 देखे आप अपना अंसर समझ लिजे क्या है this is the correct answer so this will become the actual output now for your cost cards actual output for material cost card any material variance this will be actual output for labor variance and this will be the actual output for variable overhead and fixed overhead variance actual output for variable overhead and fixed overhead variance okay so FIFO कहता है कि आपको पहले जो बचा हुआ है वो काम आगे बढ़ाना है और फिर नया काम को हाथ लगाना है तो किसको छोड़ देना है FIFO कहता है किसको छोड़ देना है बोल रहा है जो हो गया ये 60, 50, 40 हो गया था उसको छोड़ दीजे जो बचा हुआ है सिर्फ उसी को करिए दीगे हमने बचा हुआ को लिया है जो बचा हुआ है उसको लीजिए फिर नया को स्टार्ट करिए जो हो गया उसको छोड़ दीजिए तो पॉइंट उटता है कि जो हो गया उसको क्यों छोड़ दे जो हो गया है उसको क्यों छोड़ दे क्योंकि वो last period का closing WAP था जैसे यह मैंने जान बुच के example 1 से carry forward किया यही closing WAP को opening 1 है और last period में उसका cost computation हो गया cost incurred हो गया तो last period में उसका variance निकल गया है जिसका variance last period में निकल गया है उसको छोड़ दो ठीक है हम लोगों का standard costing का उसूल बोल रहा है जिसका variance हम last period में ले ली closing WAP का variance ले चुके है अपना cost incurred में उसको consider कर लिये है उसका variance analysis कर दिये तो अगला बार हम फिर उसका variance analysis नहीं करना चाहते है इसलिए हमें अगला period में जिसना पे काम हो गया उसको छोड़ देना है जो बचा हुआ है उस पे जाना है तो out of FIFO, LIFO, weighted average सिर्फ FIFO ही हमारा काम करके दे रहा है और LIFO और weighted average में जाएंगे न हम लोग अपना जो purpose है वो fulfill नहीं कर पाएंगा हमारा main पूर्देश क्या है standard costing में जब यह opening WAP previous period में closing WAP था तो उस समय हमने उसका equivalent production लेकर उसका variance निकाल दिया जब निकाल दिया तो इस period में उसको carry forward नहीं करना चाहिए तो अब opening WAP आ रहा है तो जितना काम उस पे हो गया है उसका variance पिछला period में निकल गया है तो उसको छोड़ दो छोड़ दिया उसको जो बचावा है सिर्फ उसी को लेकर आगे चलना है तो बचावा को लेकर आगे चलाएगा सिर्फ FIFO इसलिए FIFO ही FIFO चलाना है ठीक है क्योंकि वह complete हो गया ऐसे नहीं बोलना यूशी आपको बोलना है क्योंकि उसका variance analysis हो गया है उसका variance analysis हो गया है इसलिए ठीक है अब आप इसको पॉल लीजिए ओपनिंग डबलो एपी दिया हुआ है तो प्रिपेर स्टेटमेंट इन टरम्स आप फिनिश गूर्स उसिंग फीफो फीफो इस उस तो एंशूर दाट वेरियंस अन क्लोजिंग डबलो एप और प्रिविएस पिरिएड इस नौट री अकॉंटेड इन दा करेंट पिरिएड जिसका वेरियंस अनलेसिस हो गया उसको फिर से नहीं लेना चाहते हैं और यह जेनरल मैंने बता दिया नोट्स की फीफो मेथड जो आप लोग प्रोसेस कॉस्टिंग में सीखते हो ना प्रोसेस कॉस्टिंग में कि फीफो मेथड में वर्किंग कैसे होता है और वेटेड आवरेज में कैसे होता है वो मैंने बता दिया अभी मैं उसमें नहीं खुसूंगा या अप अपने आप देख लीजिएगा जो प्रोसेस कॉस्टिंग का नोट्स होता थ चाहे single plan हो या partial plan हो ओके stock valuation थोड़ा सा समझ लिजे finished goods का valuation हमेशा standard पे होगा WIP का valuation हमेशा standard पे होगा just material का valuation ये दोनों single plan partial plan में same है पूरा लिख लेना आप SPPP लिखने से आप भूल जाओगे short full form दो और गड़बड हो जाएगा मेरे साथ एक बार final exam में क्या हुआ कहीं एक ऐसा short form लिख लिख लिया अब exam का एक अफ़ता पहले full form याद ही नहीं आ रहा है अब वो कीड़ा हो गया एक अंदर में full form याद नहीं आ रहा है वो कीड़ा पकड़ लिया अब कुछ समझ नहीं आ रहा है उसके बाद का जब तक इसका full form नहीं मिले ठीक है तो मैं नहीं चाहता आपके भी वो कीड़ा हो जाए so material का जब stock होगा तो single plan बोल रहा है कि at standard cost होगा और partial plan बोल रहा है at actual cost होगा summary बता दिया inventory valuation का inventory valuation हो गया यह कदम next weighted average का भी यहां पर जो description है वो general notes है general notes of process costing chapter है तो मैं उसमें वापस entry नहीं मर रहा हूँ general notes of process costing chapter है तो वापस से उसमें नहीं गुस रहा हूँ okay so आज हमने अपना समय को बहुत effectively use किया है एक बार आज मैं यहीं रूख जाना चाहूँगा overdose आपको नहीं देता हूँ आप एक बार हो सके तो जितना आज मैंने पढ़ाया है उसको एक बार और recapitulate कर लिजे उसके sums अपने class में दिखिये वे हैं तो उसको भी देख लीजे असली पढ़ाई actually जो basic थी वो खतम हो गई असली पढ़ाई जो है actually वो अभी ही है जिससे exam का जादा से जादा sums आया हुआ है और CA new syllabus को standard costing में comments oriented जो पढ़ाई करना है वो मैं कराऊंगा आपको अलग से एक और part बना रखाऊ advanced variance बोल कर उसमें जाकर और इस chapter का end से actually CNU syllabus पिक अप करेगा CNU syllabus का असली sums जो comment oriented आता है वो इस chapter का end से पिक अप करेगा बाकी ये general understanding के हिसाफ से सब कुछ खतम हुआ okay so ये मेरे तरफ से आज का ग्यान एक बार के लिए रोक दिया गया है समय पूरा हो गया बोलकर बाकी सब कुछ सही चल रहा है let us continue next day ठीक है मैं ऐसे घड़ी नहीं देख रहा मैं ऐसे दिन भी नहीं देख रहा कि मुझे जल से जल ये खतम करना है मैं ऐसे सोच के चल रहा हूँ कि मुझे अच्छे से खतम करना है तो quality needs time that is the general rule quality needs time I cannot just rush up I hope you have to understand this basic thing don't count on the days number of days that we have already spent in the syllabus count on the quality of time that we have given on the syllabus again okay revisit करने का जो time अमने दिया आप उस पर ध्यान दिजे चलिए, thank you okay let's start guys standard costing चल रहा था continue करते है standard costing continue कर रहा है हम लोग so पिछले दिन तक मैंने आपको WIP का effect तक समझा दिया था अब हम लोग आ रहे variances based on ratios पर variances based on ratio का अभी एक हलका सा discussion मैंने किया था न कि volume ratio हो सकता है volume variance के जगा which is AO minus BO के जगा AO by BO यादा रहे है वैसी capacity ratio हो सकता है capacity ratio is actual hours minus budgeted hours के जगा actual hours divided by budgeted hours जो चीज माइनस में ता उसी को divide में डालना है तो उसी को ध्यान में रखते हुए ratio के case में एक thought process है जैसे variance का formula का derivation में thought process रहता है जब आप subtraction से अपना variance निकाल रहे होते हो ना subtraction approach यानि दो value को minus करके variance निकाल रहे हैं जब आप दो value को minus करके variance निकाल रहे हैं ध्यान जब आप दो value को minus करके अपना variance निकाल रहे हैं तो उस समय आपका rule रहता है कि answer favorable है तो positive होना चाहिए और adverse है तो negative होना चाहिए answer यदी favorable है तो positive होना चाहिए और adverse है तो negative होना चाहिए ठीक है this is the general rule जैसे अगर आपको material का price compare करना है standard में 10 rupees ता actual में 11 rupees हो गया तो 10 के जगा अगर 11 हो गया तो you will say there is an adverse variance right so if this is an adverse variance then we have to show it negative so negative लाने के लिए we have to do 10 minus 11 not 11 minus 10 so this is the rule of deriving formulas one thought process behind derivation of formulas in subtraction approach but in case of ratios approach in case of ratios approach what happens is we say cost variance we say cost variances are ये वाला यहां पे लिखा हुआ आपको देखना नहीं है वापस लिखने का जरुवत नहीं है cost variances के case में we say favorable is when it is less than one and adverse is greater than one मतलब ratio greater than one मतलब greater than 100% less than one मतलब less than 100% so when we are saying my cost is 120% 120% cost हो गया इसका मतलब 1 से जादा हो गया 1 से जादा हो गया मतलब आपका 100 से जादा हो गया 100 से जादा हो गया तो आपका adverse हो गया we say when my cost is 90% 90% मेंस आपने जितना सोजाता हो से 10% कम हुआ so if it is 10% lesser you will say it is favorable cost में क्या होता है favorable का बाता है जब इस less than one okay and adverse का बाता है जब इस greater than one महीं sales में opposite हो जाता है sales में greater than one यानि greater than 100% means it is favorable if you will say sales is 125% it will sound favorable if you will say sales is 90% it will sound adverse so in case of sales this favorable adverse approach is being followed but subtraction के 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 समे be it cost or sales the rule is same cost or sales में रूल is completely same cost हो जाता है sales हो the rule is same if it is favorable it has to be positive if it is adverse it has to be negative but in ratio what is happening for cost the rule is less than one is favorable greater than one is adverse and sales में opposite so just you have to remember this thought process which is very very important and then based on this we can drive our calculations like for instance say there is a material cost card cost card is required even to find this ratio calculation cost card is required standard cost for actual output and then actual cost is there say I have given you a figure quantity price amount quantity price amount so we have यहाँ पे 10 यहाँ पे 5 यहाँ पे 50 then यहाँ पे 11 यहाँ 6 यहाँ पे 66 so if you will see the variance here in total 50 ka 66 हो गया so it is obviously sounding adverse 50 ka 66 हो गया मतलब क्या हो गया यह यह adverse है राइट जादा लग गया मतलब adverse है तो अगर subtraction से करेंगे तो इस प्रुफ्टी मैनस 66 एड़र्स लाने के लिए नेगटिव चाहिए तो you cannot do 66-50 but when it is ratio ratio अगर जादा लग रहे द़र्स है तो इस रीटर दैन वन तो ग्रेटर दैन वन के लिए इन दो नोगँ दवाई करो तो किसको किस से डिवाई करेंगे जो भी 66 by 50 so material cost ratio would be equal to 66 by 50 so you can calculate that in terms of percent 66 by 50 is coming 132 percent similarly material price का ratio निकालो 5 का 6 हो गया ज्यादा हो गया adverse है इसका मतलब आपको 1 से ज्यादा दिखाने तो 6 by 5 करेंगे 1 से ज्यादा लाने के लिए 6 by 5 5 by 6 करने से 1 से कम हो जाएगा तो it will be 120% similarly material usage ratio will be 10 का 11 हो गया तो 11 by 10 because extra usage is adverse so extra दिखाने के 11 by 10 so it is 110% right so that thank you for your answers you are extremely correct so यह यहां पर आपका answers आ गया you see all the formulas I have given here actual cost by standard cost actual price by standard price and actual quantity by standard quantity and cross check कैसे होगा अभी पहले क्या होता था mcv is equal to muv plus mpv होता था अभी cross check करने के लिए आप इन दोनों को multiply करोगे mp into mu करो तो when you are finding variance by subtraction cross check is done by addition when you are finding variance by division cross check is done by multiplication so you see this cross check is also written that mcv is equal to mpv into muv what you can do is you can just multiply this two ratio and see ap into aq is equal to actual cost sp into sq is equal to standard cost so it is implied that you will be able to cross check by multiplying this two similarly sales ratio में जब हमारे हैं तो sales card बना के आपको सोचना पड़ेगा I am just inserting one page in here sales card हमें बना पड़ेगा let us check the sales card budget and actual quantity rate amount quantity rate amount कुछ भी लिख सकते हैं quantity output कुछ भी लिखो मैं output भी लिखता हूं बहुत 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 बार बार इध बड़ दिस this quantity is indicating output, 100, 10, 1000, then 110, 12, 13, 20, so in this case if you see the sales, instead of 1000 it came as 13, 20, so you will say favorable, favorable अगर हमें subtraction से दिखाना है तो how will you show, 13, 20 minus 1000, but अगर division करके दिखाना है तो sales favorable है तो it has to be greater than 1, so you will draw it as sales value variance आएगा पहला, sales value variance आएगा, एनी variance से जगा ratio बोलेंगे, it will be 13, 20 by 1000, now why 13, 20 by 1000, because to sound favorable in sales, it has to be greater than 1, so this is coming 132%, then we have sales price ratio, 10 का बारा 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 बाई 10, 120%, then we have sales volume ratio, 110 by 100, is equal to 110%, 110 by 100 is equal to 110%, ठीक है, so इसमें किसी का भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ material और sales कहीं होता है, you can find in similar fashion for labor also, for variable overhead also, for all you can find, I am just giving you two illustration, एक material के अंगल से, एक sales के अंगल से, because एक inflow है, एक outflow है, उसले एक inflow का सिखा दिक outflow का सिखा दिया, so you can see the relationship, it is AS by BS, AP by SP, this only we did, AS by, AS mean actual sales by budgeted sales, then actual price by standard price, and volume ratio is actual output by budgeted output, so this only we have done, cross check के लिए again, you have to multiply this two, to find this one, okay, now, then, why do we do this kind of sum, इसको discuss सी क्यों करते हैं, वाइदो वी दो इस kind of ratio calculation, when we already know the amount to be calculated, ठीक है, amount वाला निकालना आता है, subtraction से करना आता है, तो हम यह क्यों कर रहे हैं, इसका एक reason है, reason है कि कुछ sums ऐसे होते हैं, जहां पर आपको variance निकालना amount में, but help लेना होगा ratios का, ठीक हैं, तो यह example में बहुत बच्चों को दिक्कत आती है, इसका एक sum class में, हम लोग कराते हैं, बहुत बच्चे भूल जाते हैं, इसको कैसे करना है, इसलिए I want कि इसका example आप एक बर कर ले, ठीक है, even latest batch में भी, हम जब यह batch में कराए थे, तो students, कुछ लोग मेरे उपर चड़ाई कर दिया थे, कि sir आपने भगा दिया, हम लोगो सोचने का time ने दिया, तो मैंने उनको बोला कि, अरे भई भगा दिया, तो sir को रोकना भी तो चाहिए, वो फिर दो दिन बाद आके, कुछ लोग के कठा होके, बोले कि sir वो समझ नहीं आया, बोला अरे तो समझ नहीं आया, तो बोलना तो चाहिए न, तो मैं सब पढ़ लूँगा, तो मैं उसको वापस भी समझा सकता हूँ न, बोलते नहीं, इसलिए चलिए मैं anyways आपको अभी वापस उसका example करा देना चाहत and then there is material cost, मैं एकी cost ले रहाँ, ऐसे labor, variable over it, fixed over it, कुछ भी आ सकता है, material cost is 60,000 and say 63,000 okay, so both are in rupees, now question is giving that material price has increased by 10% and selling price has increased by 20% so what we have to do is find करना आपको sales and material variances, exam में they won't ask you to find sales and material variances they will rather ask you to present this type of thing in a reconciliation statement, I have not done reconciliation statement with you until now but still मैं आपको खली अभी ये चोटा सा calculation सिखा रहा हूँ, sales और material cost को लेकर ठीक है, तो आप आईए इसको solve करिए, जैसे पहला यदि मैं sales variances में चलूँ पहले मैं sales variances में चलूँ if I am coming into sales variances, मुझे amount वाला ही चाहिए, ratio वाला नहीं चाहिए variance जबी भी एक्जाम में पूछेगा आप हमेशा amount वाला ही निकालेंगे, ratio वाला नहीं निकालेंगे so first is your sales value variance, which is supposed to be actual sales minus budgeted sales, now why not budgeted minus actual, अब ये basic idea na, सोचा था एक 1 lakh हुआ 150, so extra अगर हुआ, 1 lakh का 150 हुआ, extra हुआ, sales extra हुआ तो favorable हुआ, favorable आने के लिए किसको minus किसको करेंगे, 150 minus 1 lakh करेंगे, 150 minus 1 lakh, so there was no problem in calculating this, it is 50,000 favorable, next, second number are sales price variance, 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 now here we will get stuck, price कैसे निकालें, actual price minus standard price, multiplied by actual output होना चाहिए, तो ना output मालूम है, ना actual price मालूम है, ना standard price मालूम है, इस तरह का situation में, bracket खोल के कर देना है, AP into AO minus SP into AO, okay, AP into AO is your actual sales, now SP कैसे हाएगा, how will we get SP, question is given that selling price is increased by 20%, what does this mean, this means that actual selling price is equal to standard selling price into 120%, actual selling price is equal to standard selling price into 120%, so standard price will be equal to what, from this if you'll solve what will be the standard price, it will be equal to actual price divided by 120% into AO, so this is equal to actual sales minus actual sales by 120%, so now you can put the value, actual sales is your 150,000 minus 150,000 by 120%, so tell me the result of this, इसका answer क्या रहा देखिए, इसका answer चेक करिए, तो नया चीज क्या था ये वाला replacement, standard price के जगा ये बैठाना, आंसर बोलिये इसका, 25,000, favorable, फिर्स परसें तो आंसर वस सुदर्शन कोथारी, then Siddhar, then Anand, then Deepmala, then Mohit, now everyone have started the answer, okay, इसको करने का एक shortcut भी होता है, ये इतना लइंदी अगर नहीं करना है, तो ऐसे किया जाता है, कि आप ऐसे सोचेंगे कि मेरा जो ये sales है, ये 120% of price पर हुआ है, actual sales is at 120% of price, so what will be the value of 20%? It will be 1,50,000 by 120 into 20, मेरा तो sell price extra 20% ही हुआ है, जो actual sales हुआ है, वो 120% पर हुआ है, तो 20% निकाल लो, so you'll get still the same answer 25,000, but for this you got to remember कि actual sales जो हुआ है, वो मेरा 120% पर हुआ है, okay, so इसको करने का ये shortcut भी है, आप exam में shortcut भी कर सकते हैं, they will not mind, okay, they have not prescribed कि ये formula से solve करना है, then third is sales volume variance, third is sales volume variance, which will be AO-BO, into standard selling price, so we have AO into standard selling price, minus BO into standard selling price, ठीक है, यूकि न AO मालूम न BO मालूम, तो इसलिए हम लोग bracket open कर देंगे, standard selling price का replacement उपर में सिखाया था, वही चीज़ अभी भी करना है, और BO into standard selling price का मतलब हो गया, budgeted sales, so AO into AP हो गया, आपका actual sales, divided by 120% minus budgeted sales, so now you can put the values, actual sales is 150,000, by 120% minus 8,00, so 150,000 by 120% minus 8,00, so answer is 25,000, answer is 25,000 favorable, ठीक है, sir, इसको करने का कोई shortcut है, बिलकुल है, यह long cut के है न, कि याद नहीं रखना पड़ता है, you always remember the first, just open the bracket and solve, यह long cut के है, it doesn't occupy space in your memory, you remember the old stuff, open the bracket and solve, but shortcut के लिए, it will save your time, but you need to remember certain specific things, अलग से याद रखने का जह मिला है, तो shortcut भी आपको दिखा दे रहा हूं, कि इसमें करते क्या हैं, shortcut में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग थोड़ा ratio से play करते हैं, जैसे sales value ratio, sales value ratio कैसे आएगा, actual sales by budgeted sales, 1,50,000 by 1,00,000, this is coming 150%, sales value ratio means, overall sales value का ratio कै यह देखे, 1,00,000 और 1,50,000 का ratio बना है, okay, because sales is favorable, favorable के लिए आपको greater than 1 लाना है, greater than 1 के लिए 150 by 1,00,000 करना है, then you already know sales price ratio, which is 120%, 20% extra हुआ means 120% हुआ, sales price extra हुआ, actual में extra हुआ, तो फाइदा हुआ हुआ है, तो 120 बोलना हुआ, अगर sales price decreased बोला हुआ हुआ, तो 80% लेते, next, इन दोनो से, you can find volume ratio, because you know the expression that, value is equal to price into volume, price into volume, so value is 150, is equal to price is 120, into volume, so therefore volume is equal to, 150 divided by 120, this is coming 1.25, any 125%, so that means this is 25% favorable, if it is 125%, that means it is 25% extra than, the planned amount, so from this, you can say volume variance, will be equal to 25% off, यह हमेशे आदखना, budgeted पे होता है, volume is always taken on budgeted sales, जितना सोचा था sales, उससे जादा quantity बेचा, volume variance में सिर्फ quantity बढ़ा है, budget का sales जो सोचा था, उसका quantity बढ़ा है, volume variance में actual price नहीं लिया जाता है, volume variance में standard price लिया जाता है, ठीक है, तो हमने budget पे जो सोचा था, उससे जादा बेच दिया, 25%, so 25% of 1,00, is equal to 25,000, सर यह shortcut कैसे हुआ, यह तो बता ही, यह तो long cut लग रहा है, उपर वाला ही ठीक था, बात यह बच्चे, कि यह वाला जो working है, volume ratio वाला, यह working आपको material का variance के लिए करना ही पड़ता है, तो यहाँ पे यह working कर लिया, और उसी से यह variance निकाल लिया, यह है actually shortcut, यह shortcut है ना, देखिए, इतना सही तो करना पड़ा, तो यहाँ पे जो हमने working कर लिया, volume ratio का, यह हमें वैसे भी करना पड़ता, अगर आप long cut से भी कर रहे होते हैं, यह long cut से भी कर रहे होते हैं, तो भी यह working अपने को material variance के लिए लगे गए लगेगा, ठीक है, आए नेक्स्ट में चलते हैं, sales का तीनों हो गया, नेक्स्ट आ रहा है आपका material variances, material variances में आए यह, जिसमें number A है, material cost variance, आयूशिय अगरवाल is asking, what if actual quantity sold is asked, that cannot be possible here, in this question it is not possible, question अलग हो जाएगा, उसका details फिर और देना पड़ेगा, possible निया है, आप या actual quantity निकलेगा कैसे, quantity ही तो नहीं है, ये ही तो इसम का beauty है, material cost variance is equal to, standard cost for actual output, minus actual cost, ये general relationship है, आपको पता होना चाहिए, now standard cost for actual output, is not this amount, ये वाला 60,000 निया, this is budgeted, budgeted means this is for budgeted output, see in case of sales, when we are finding sales variance it is comparison between budgeted and actual sales but in case of cost it is comparison between standard cost for AO and actual cost ठीक है so how will it come you will have to take it like this budgeted cost by BO into AO minus actual cost budgeted cost by BO से cost per unit आगया into AO करने से standard for actual output आगया into AO करने से standard cost for actual output आगया so budgeted cost यदी हम डालेंगे यहां पर वो हमें मालूम है which is equal to 60,000 this is equal to 60,000 now AO by BO in this question AO BO is not given so AO by BO is nothing but your volume ratio यह जो AO by BO आया this is nothing but volume ratio volume ratio AO by BO यह था अगर आप ठीक से देखे notes को भी तो how do you get volume ratio AO by BO ओके तो AO by BO यह जो volume ratio मैंने बोला ना कैसे भी करना ही पड़ता है यह AO by BO को represent करता है वो आपको sales से निकाला हुआ है जो 125% अब वो यहां पर के यूज करना पड़ेगा into 125% minus actual cost actual cost is equal to 63,000 is equal to 63,000 चले इसको पूट करिए 60,000 into 125% minus 63 so answer is coming here as 12,000 favorable अन्वेशा ने अंसर फटा फटा बता दिया 12,000 favorable next is your material price variance material price variance approach number one is to write the normal formula open the bracket and solve just like the way we have done above now second approach will be to apply the shortcut shortcut is what जैसे sales में मैंने बताया था ना कि जो actual है वो 120% पह ऐसी material price is increased by 10% so this 63,000 is at 110% so you can take the 10% figure चले मैं शोट कर रहा हूँ 63,000 divided by 110 into 10 63,000 is at 110% because material price has increased by 10% so what will be the value of 10% 63,000 divided by 11 so this is coming rupees 5727 and this will be adverse why adverse because material price has increased material price increase हो रहा है इसका मतलब नुकसान हो रहा है खर्चा जादा है adverse है C number में आ जाईए material usage variance में आईए material usage variance now for usage I am not going to give you any shortcut कि यह आपको normal bracket open करके करना पड़ेगा standard quantity for AO minus actual quantity into standard price open the bracket so SQ into SP minus AQ into SP ठीक है SQ into SP minus AQ into SP because actual price is equal to AQ into SP percent why relationship because actual price is equal to 110% of standard price याद है न वो relationship actual price is equal to 110% of standard price तो उससे यह derive हो गया okay so standard cost for AO अपने उपर में निकाले थे budgeted cost into AO by BO AQ into AP is actual cost by 110% so now you can put the values to get the answer budgeted cost is 60,000 AO by BO is 125% actual cost is 63,000 divided by 110% yes Siddharth has given the answer first no Ayushi has given the first answer then Siddharth then Anand then Silky Drolia 17,727 and favorable or adverse this will be favorable तो Anand Raj का गरवड होगया उसने adverse लिख दिया अगर quantity and price दोनों में change होगा तो तो question में दिया होगा उसके हिसाब से चलना पड़ेगा देगे अभी आप combination बनाएंगे तो आप अपना situation को complicate कर लेंगे वैसा synergy अभी आता नहीं है quantity price दोनों में changes होगा तो sum को और अलग level पर solve करना होगा इसी को ही pattern को ही follow करना है दोनों में change दिया होगा तो अभी और आप complicate मत करिए अपकी simplify करिए बहुत ज़्यादा combination ऐसा मत बनाएंगे जो अभी exam के लिए relevant नहीं है मैं उतना ही बता रहा हूँ जो exam के लिए relevant है और अगर होगा तो अप्रोच यही रहेगा फिर ऐसा भी सम आता है जिसमें कभी कभी quantity दिया वा होगा तो वह बहुत easy होता है उसमें आराम से cost card बन जाता है इसलिए मैं उसको discuss नहीं कर रहा है इस टाइप का sum में एक ऐसा भी sum आता है जिसमें material का quantity भी दिया होता है अगर दिया होगा तो easy sum हो जाता है वो sum को complicated नहीं बोलते हैं ठीक है तो आप देखें नया चीज क्या था न कि sales का जो volume ratio है वो material variance में help किया यही नया चीज है वैसे material का calculation output produce पे डिपेंड करता है और sales का calculation output sold पे डिपेंड करता है ठीक है बट यहाँ पर हम लोग volume ratio sales से ले रहे मतलब हम produce और sold को equal मन रहे है अब आप बोलेंगे सर प्रोड्यूस और पर paste कर देते हैं ठीक है आयूशी अगरवाले सेंग सर मुवी का भी तो एक शॉटकट है न कि आप mcv is equal to mpv प्लस मुवी से कर सकते हो हां करता हो सकते है वैसे तो फिर पूरा चैप्टर में तीन variance निकालने का ज़रूरत ही नहीं है आप हमेशा दो ही निकाल लिए और से don't depend on shortcut my suggestion is don't depend on shortcut always और यह जो mpv प्लस mv is equal to mcv उससे सम करना हम प्रेफर नहीं करते हैं उससे हम लोग कभी कभी को missing figure ज़रूर निकाल लेते हैं ठीक है सम में हमेशा expectation रहेगा कि आप उसको general way में करें एक्जाम में समय कम हो तो mv का value mcv mpv को subtract करके भी निकाल सकते हैं ठीक है एक बार 125% वाला calculation दिखाईए यह रहा देख लिजे 125% वाला calculation चलिए आगे बढ़ते हैं तो variance based on ratio का एक notes है उसको एक बार पढ़ लिजे आप लिखाव है देखो we use sales volume ratio देखो follow करो AO by BO to find standard cost for actual output from the budgeted cost when output details are not given standard cost for AO is equal to budgeted cost into AO by BO यही मैंने use करके अभी आपको दिखाया ठीक है material cost variance में मतलब material cost variance में आप एक चीज़ याद रखो होना चीए AO by BO में AOBO produced बटम AOBO sold ले रहे विकाज हमरे पास और कोई जुगाड नहीं है अगर जुगाड होता तो फिर वो सम अलग हो जाता भी यह सम ऐसा है जिसमें जुगाड नहीं है हम लोग इसलिए उसी पर focus कर रहे हैं ओके तो यह खतम हो गया next point में आ जाते हैं selling cost variance selling cost variance is very easy it is just standard selling expense for AO minus actual selling expense there are no further sub classification this variance is calculated either product wise और salesman wise और sales zone wise तीन तरह से हो सकता है हमारे class में भी हम लोग इसका दो सम करते हैं एक workbook में अभी चला गया और एक normal है उसमें current batch के हिसाब से बता रहा हूं और बाकी पुराने जो students है उनका दो सम होता था class में एक था salesman wise और एक था sales zone wise तो इसका steps क्या होता है first compute standard selling expense for actual output sold and actual selling expense incurred in a statement आपको दो working note पहले बनाना बड़ेगा यह working note 1 होगा standard selling expense for actual output और दूसरा working note होगा actual selling expenses उसका items अलग-अलग दिया वह हो सकता है कि advertisement में इतना लगा, traveling में इतना लगा, salary में इतना लगा and so on तो सारे items को पहले clubbing करेंगे and then prepare statement to compute selling expenses variance ठीक है पहले आप अपना standard selling expense for actual output जान दीजे फिर आप अपना actual selling expense जानके दोनों को subtract कर दीजे तो इसमें कुछ उतना जोर देने का चीज नहीं है, okay, next आ रहा है sales value variance और इसके साथ ही इसका जोड़ीदार है sales margin variance दोनों एक ही एकदम, one plus one का bonanza है, एक सिखो के तो दूसरा मुफ्त है, ठीक है, दोनों एकदम एक ही है तो मैं आपको पहले sales वाला सिखा देता हूँ, जिससे next वाला में हमारा effort इकदम खतम हो जाएगा, okay देखो sales value variance हम लोग निकालते sales manager के लिए, हम लोग वैसे responsibility वाला बात भी पूरा properly किये नहीं है मैं आपके साथ responsibility को लेकर proper बात करूँगा एक बार और, हर एक variance हर एक manager का responsibility को दिखाता है every variance is somehow responsible for some department और some managers so now sales का पूरा जो है, वो सिर्फ sales manager के उपर है, ठीक है, पूरा का पूरा sales manager के उपर है ध्यान रखना है, sales का पूरा का पूरा काम sales manager से जुड़ा हुए so we have sales value variance, okay what we have is sales value variance which is just the comparison between जो sales का target लिया था और जो sales हुआ, यानि budgeted sales and actual sales sales is a periodic analysis, okay वैसे cost variance is also a periodic analysis but sales में वो effectively दिखता है, एक logic आपको दिखाता हूँ कि cost variance में, what happens is if it is a variable cost what we need is standard cost for what we need is standard cost for a period and we need to subtract that with actual cost of that period right now point is variable cost by its nature is not related to period variable cost by its nature is not related to period it is related to quantity of output produced it is related to volume so how to get this variable cost for a period so what approach we follow is we take standard cost, any standard variable cost for one unit and multiply it by actual output because we cannot relate our variable cost with a period we have to relate it with output so we multiply it with actual output of the period to understand the variability of variable cost and get the figure for standard cost for a period so that's how the relationship came standard cost for AO minus actual cost okay but when we come to fixed cost when we come to fixed cost fixed cost is related to a period fixed cost का periodic amount पता होता है आपको मालू होता है कि एक महिने का कितना होगा या एक साल का कितना होगा okay एक महिने का कितना होगा और एक साल का कितना होगा you already know that so when you know total fixed cost when you know total fixed cost for a period you can take it straight away any standard amount for a period is called as budgeted amount so you can take it as budgeted cost minus actual cost straight away but this is called as marginal approach where we are not relating fixed cost with the output आपको मैने बताय था fixed cost में अबस्रोप्शन अप्रोच होता है marginal approach होता है so when we are not relating any fixed cost with the output what we are doing is we are following marginal approach so you can straight away say it is budgeted cost minus actual cost then when it comes to sales sales is again it's supposed to be sales for a period minus actual sales for a period so sales में आपको उल्टा करना होता है actual sales को आगे ले लेना होता है because यहां पे inflow की बात हो रही है minus sales का भी budgeted sales for a period available होता है budgeted sales for a period available होता है sales में since यह available होता है sales targets बनाए जाते हैं for a period period start होता है तो उसका sales target बनता है इसलिए we don't change this we just keep it as it is खली variable cost में change करते हैं क्यों करते हैं? एस्स्ट स्ट करते हैं स्ट करते हैं is not connected to a period so in order to find the amount of the period how will you do that that will be standard cost per unit into actual output of the period in fixed cost case only one exception occurs that when marginal approach is followed we cannot further analyze fixed cost into different ways so what we do is we also find fixed cost variances using absorption approach which actually relates your fixed cost with output just like variable cost so that has got lot of advantages if we follow absorption approach we get to know why our output produced is lesser absorption approach में आते हैं तो वापस वो variable cost जासे घूम जाता है standard cost for actual output minus actual cost हो जाता है instead of directly using budgeted cost हम standard cost for actual output को use करना शुरू कर देते हैं अब आप बुलेंगे क्यों करते हैं why we are continuing with why we are not continuing with marginal approach why do we need absorption approach at all इसका reason है कि variable cost variance में हम लोग output कितना होना चाहिए था और कितना हुआ उसका difference analyze नहीं कर पाते हैं stable cost is only and only focusing on actual output okay but when we do fixed cost variance in absorption approach it also considers AO and BO कब consider करता है जैसे main variance में consider नहीं करता अगर आप fixed cost का दो पार्ट याद करें एक था आपका expenditure variance और एक था volume variance volume variance में AO-BO को cover करता है तो AO-BO हम चाहते हैं हमारा cost variance में कहीं तो cover हो कि output कितना बनना चाहे था और कितना बना तो अगर हम absorption costing का fixed cost नहीं follow करते तो मेरा marginal approach में fixed cost को volume से relate करता है नहीं marginal approach में fixed cost को volume से relate करता है नहीं marginal approach says that volume has got no role in fixed cost and variable cost कभी भी budgeted output को पकड़ेगा नहीं तो सब कोई variable cost भी actual पर रह गए fixed cost marginal approach भी actual पर रह गया तो cost variance में AO-BO पकड़ी नहीं है difference क्या है तो performance analysis को proper करने के लिए fixed cost absorption approach में ले जाते हैं और उसको भी standard cost for AO से relate करके फिर volume variance जब उसका निकालते हैं complete होता है but sales में it's simple actual sales और budgeted sales so cost variance का concept क्या है sales variance का concept क्या है एक छोटा सा मैंने जलग बता है ऐसे हम लोग regular courses में बहुत जादा देर इस पे बात करते हैं भी तो 5-7 मिनिट में मैं सर्टा दिया okay now अब sales का value variance आ रहे है अब आप देखो sales value variance is actual sales minus budgeted sales I am not going to do any sum for this okay please escape me for this actual sales minus budget sales अब यहां पे actual को आगे क्यों रखते हो उसका logic के ही है कि to make it favorable it has to be positive positive दिखाने के लिए favorable लाने के लिए positive होना चाहिए तो जैसे आप ऐसे सोचो न actual sales है 1 lakh और budgeted sales है हमारा 80,000 so it is sounding favorable we thought that it will be 80,000 but it happened to be 1 lakh so favorable लाने के लिए किसको मैनस किसको करना है so that it shows positive तो positive कभ दिखेगा 1 lakh minus 80,000 करके positive दिखेगा right 1 lakh minus 80,000 करके positive दिखेगा so that way it will happen then sales value variance का दो हिस्सा है एक है sales price variance उसरा है sales volume variance one is price and the second is volume so it is simple AP minus SP into AO and here it is AO minus BO into standard price now if you see it is quite similar to fixed overhead volume variance fixed overhead volume variance में भी AO minus BO है यहां पे भी AO minus BO है but just one difference is there fixed overhead produced quantity पे dependent है और sales variance हमारा sales quantity पे dependent है फिर जैसे material में mixed yield था वैसे sales में भी mix और quantity आता है yield नहीं आता है mix और quantity variance आता है formula एकदम material वाला ही है जिसको हम लोग बस reverse कर दिया आगे इसदर का उधर कर दिये क्योंकि यहां पे inflow है न तो आप अगर देखो के वहां पे भी एकदम सेम था material mix में क्या था मैं आपको एक बार लिख के बता देता हूं जैसे मैं इसको एक बार मिटाया material mix variance में होता है AO sorry it is total actual quantity into standard proportion ठीक है minus actual quantity into standard price होता है यह material mix variance का formula है इसी को बस घुमा दीजिए आप इधर कर दीजिए दीखे यह sales mix बन जाएगा so AQ के जगा AO बोल दिया because Q मैंने material input sound करता है O मैंने output clear रहता है और फिर minus कर दिया total actual output into standard proportion और bracket के बारे into standard price so it's just the opposite of material mix variance and same is with material yield variance opposite is equal to sales quantity variance you can say this is opposite of material mix variance and this is opposite of material yield variance so there is no effort again to remember this it is total actual output minus total budget output into standard weighted average price आ गया फिर बात आती है material का तो पढ़ाई यहां तक रुख जाता था अब यहां पर sales का पढ़ाई थोड़ा सा और आगे जाता है कि हम ऐसे सोच रहे होते हैं कि हमारा इस sales manager जो quantity sales जादा किया उसमें वाकई में उसका effort था कि actually कुछ और करिश्मा था यनि कि market में many times because of certain other factors that is shift of consumer's taste or maybe due to some external factors like changes in economic scenario or policies of government or say something like a pandemic situation current pandemic situation something like that जो हम organizations के control में नहीं है तो वैसे factors के कारण कभी-कभी market grow कर जाता है या फिर market shrink भी करता है वैसे situations के कारण कभी-कभी market grow भी करता है तो market shrink भी करता है so if market grows so the benefit of that will automatically come to us if we are a consistent player in the market so if market grows and because of that we get something in our sales that credit cannot be given to sales manager we cannot give that credit to sales manager okay although sales manager will be instrumental to execute all the growing deals also but still the credit of the same is not given to sales manager directly because the credit goes to growth in the market size जिसको अपने बोलते है growth in the industry size so we find another variance called as market size variance or it is called as industry growth variance इसका दूसरा नाम एक इसका एक और नाम है market growth variance market growth variance जिसे अभी क्या हुआ pandemic के कारण coaching center सारे face to face online हो गए तो online education का market grow कर गया right online education का market अचानक से grow कर गया so अब grow कर गया तो इसका benefit सबको मिलेगा ठीक है इसके कारण यदि sales ज़्यादा हो रहे है तो उसका credit sales manager को नहीं दिया जा सकता because तो circumstance ही चेंज होगे sales manager क्या किया sales manager तो बस deal execute कराया basic formalities किया होगा बट उसका effort नहीं था उसमें कुछ है सच ओके कि वो ही सारा sales अलग अलग जगा से जा जा के लेकिया है right so market growth variance और market size variance is basically the difference between industry size industry size कहां से पता चलता है I've always shared with you that ये सब details market details usually association वगरा कि आप member बनते हैं अपने business के तो वहां पर वो सब discuss होता है बड़े-बड़े players का market को आप पर कठा करते हो तो वहां से पता चलता है so market size यदि grow हो गया if market size grows it is a favorable situation so actual industry size minus budgeted industry size multiplied by if industry grows it's not that the entire growth in industry is yours so what you are supposed to get is your own share into budgeted market share into standard weighted average selling price देखिये फॉलो करिये actual industry size minus budgeted industry size into budgeted market share into standard weighted average selling price similarly market share variance is there market share variance is what it is now the effort real effort of your sales manager real effort of sales manager to grab sales by maybe taking deals from the competitors मतलब अपने पास deal जा रहा था बत हम लोग अपने पास उसको डिवर्ट कर लिए जर गुक्रह ने में लुक्रहए तो डे करेश्च्षोन क्न cm eher को जर भी वैजर में था क्रेश्चल आम 거지 भीवा सटेट जर्डालें लुक्रह में में ऑना प्र रीगाए lवी नॲिट ने transmit गहा फर्टरी बीगे जोटा है thrive for achieving excellence or better customer services and all because of that sales manager easily नया market share capture कर पाया तो वो budgeted share क्या था और actual share क्या हुआ उसको compare करेंगे actual share minus budget share but this time the share will be compared on actual industry sales because industry sales यदी grow कर गया है तो हमें अपना share जो check करना चाहिए वो actual पर check करना चाहिए मेरा industry size यदी पहले सोचा वा था 1 lakh units का अभी industry size यदी 1 lakh 50,000 हो गया है तो of course मैं जब 1 lakh में अपना 10% मान रहा था budgeted share तो मैं अभी 1 lakh 50 में भी 10% चाहूंगा ठीक है तो मेरा 10% जो अभी का demand है जब industry grow कर गया है तो वो नए industry size बर है तो यहाँ पर ध्यान रखना actual share percentage minus budget share percentage में we take actual industry size not budgeted industry size then multiplied by standard weighted average selling price per unit देख एक working कराते है आपको आप एक छोटा से एक्जामपल मेरे को करके बता दीजी budget is there actual is there okay so my sales team had planned a calculation for sales units here it is say 10,000 and actually it was 11,500 then industry size is there industry size which we get the details from association is 1,00,000 but it happened to be 1,50,000 okay and my market share what will be the market share 10,000 by 1,00,000 my market share 10% but actual में कितना है 11,500 by 1,50,000 actual में के में 7.667% and I am also giving you my selling price okay selling price for budget is 50 rupees for actual is 40 rupees okay actual is 40 rupees so what I have to do is I have to do calculation for sales quantity variance then I have to find market size variance and market share variance three variances we need to get market size and market share जिसको जिसको आता है वो तुरंट करके बता दे और जिसको नहीं आता हूँ मेरे को follow करेंगे क्योंकि ये important है आपके लिए मैं आज जो भी standard costing में पढ़ा रहा हूँ वो जादा important है even from previous session previous session के मुकाबले आज का पढ़ाई standard costing का जादा important है अमन मैता you are not asking the relevant question right now please hold your question हम लोग इसको last में take up कर सकते हैं सजल कुमार सिंग you follow please calculation follow करी एक बार आपको और clear हो जाएगा sales quantity variance तीनों का एक साथ answer बताएं जैसे एक एक करके answer बताएंगे तो मैं follow नहीं कर पाऊंगा sales quantity variance is equal to actual output sold minus budgeted output sold multiplied by standard selling price now if you see I have written it like volume variance now volume और quantity same होता है जब आपका एक ही तरह का output हो जैसे मैंने तो यहाँ पर आपको ऐसा नहीं बोला ना sales x का भी है y का भी है z का भी है जब एक ही तरह का output हो तो हम लोग क्या बोलेंगे एक ही तरह का output हो तो quantity variance is equal to volume variance remember मतलब mix variance नहीं है तो quantity is equal to volume फिर volume का ही दो पार्ट होगा size और share so AO is equal to 11,500 minus 10,000 into standard selling price is 50 okay 11,500 minus 10,000 multiplied by standard selling price which is 50 so this is coming 1500 into 50 75,000 favorable correct quantity variance is 75,000 favorable manan agarwal answered correctly first okay now size size variance is your difference in industry size industry size क्या सोचा था एक लाग हुआ कितना डेल लाग तो industry grow किया तो फाइदा हुआ तो फाइदा हुआ तो फाइदा दिखाने के लिए विल राइट 1,500,000 minus 1,00,000 1,00, 1,500,000 minus 1,00,000 ठीक है multiplied by 1,50,000 minus 1,00,000 multiplied by you will not get the entire 50,000 of your growth in industry पूरा 50,000 आपका कैसे हो सकता है so you should multiply it by your expected market share you will not multiply it by actual share because actual share अभी हमने एवाल इन ही नहीं किया है हम लोग ऐसे सोच रहे है it's like मैं एक स्टोरी से समझाता हूं usually आपको क्लास में कि I am the owner of the company you are the sales manager I am analyzing your performance you are showing me that see you told me 10,000 units to sell I told I given you 11,500 but I will not just evaluate your performance on this extra 1500 units I am also the owner so I know how to evaluate your performance so what I will do is first I will take the report of industry industry I had thought that it will be of size 1,00,000 now in association meeting I got to know that the industry size has grown to 1,50,000 so of course when in 1,00,000 I was expecting a sale of 10,000 units in 1,50,000 I will also expect my sale of 10% correct I am expecting that due to growth of industry at least I should get my original share so that 50,000 ka 10% toh mere ko milna chahiye na or extra growth ka 1,00,000 pejab 10% toh 150 peh bhi 10% milna chahiye into I am not analyzing your performance as a sales manager right now I am just thinking in my case if industry has grown then I should get my original percent then only things are stable in my understanding so this is into 50 the answer here is coming rupees 5,000 into 50 5,000 into 50 is 2,50,000 2,50,000 favorable correct answer several students have given this correct answer thank you and market share market share will be what how will we get the share share which is 7.667 how will we get the share 10% now 10% now 10% you can see 1,00,000 but when industry grow so you can see that you can see 1,00,000 that you can see that you can see so into 1,00,000 that you can see because you can see multiplied by 50 so this is coming 1,00,000 this is coming 1,00,75,000 adverse this is coming 1,00,75,000 adverse so we have lost the share so the performance has been really worse we have not got the appropriate market even though the sales quantity variance is showing favorable we should have got this 2,50,000 favorable actually but we got only 1,70,000 we got actually we lost actually 75,000 if you see clearly 250 we got extra but 75,000 extra we got extra 250 but I got 75 we got so this is a true performance analysis now based on usually this outcome of size and share we can analyze some performance we can write some comments also which is very important for your CA final new syllabus and those comments can be in the form of BCG matrix which is we also called as size and share matrix or growth and share matrix BCG matrix may if you will plot the size and share high and low high low is indicating like high is in summer low favorable low is adverse high is favorable and low is adverse so in our case what has happened industry has grown but we have not got our share that means somehow we have lacked in our promotional abilities or we have lacked in our quality okay we have lacked in our customer service where we can work upon so if market has grown okay market size has grown but we have not got our share that means there is a scope of improvement this is a question mark situation if you see this is a question mark situation growth is favorable but share is adverse that means what you have to do is you have to invest in your product you have to invest in your customer relationship and then you will be able to gather again your market share you should not leave the market you should do more investment on your product and similarly other scenario के लिए अलग अलग है जैसे growth भी favorable है और share भी favorable है दोनो market भी बढ़ रहा है और हमारा भी भी शेर बढ़ रहा है तो it is a situation of star in that case we say you should sustain your abilities that you are already doing then we have cash cow cash cow is third scenario where we say growth is going adverse but share is favorable मतलब आपके पास सारा कॉमड़ेटर का market आते जा रहा है बढ़ इंडस्ट्री डिकलाइन ट्रेंड पर है इंडस्ट्री यदी डिकलाइन कर रहा है और आपके पास मार्केट में नहीं रह पाऊगे इसको पने बोलते है cash cow cash cow मतलब जितना दिन गाए दूद दे रही है आप मजा लीजी गाए दूद life long गया forever नहीं देती है उसका एक milking life होता है उसके बाद हो दूदेना बंद कर देती है तो यह sure है कि यह आपका कमाई आने वाले समय में बंद हो जाएगा अभी आप जितना कमा सकतो कमा लो तो इस लाइक जब नाम फटा हुआ है जितना कमाना है कमा लो आपका competitors market छोड़ रहा है आपको वैसे इस समय पर सोचना चाहिए कि should I remain with this product only I should I invest into this product to to grow its market कुछ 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 कमनी होती है product का market grow कराती है by you know doing some different kind of campaign whereby they instigate people to buy more and more of those products they tie up with certain companies they go to different countries also sometimes okay so they keep on growing their market also so cash का होने से भी एना एक situation ऐसा आता है कि you start thinking कि whether you want to continue with this product or not if you want to continue you have to take it to the level of star or otherwise you just take it to the next stage which is dog which is where growth is adverse and also your share is getting adverse it's a stage of dog dog क्यू बलते सर dog इसले बलते जिसे बलते है कि अप लोग जैसे बलते है कुटता पाल रहे है for example हम लोग कभी कभी मजाक में भी बलते है some people are dog lovers and I am not disrespecting anyone I am just saying it in a lighter mood that अपने कई बार ऐसे भी बलते है अपने दोस्तों को देखो भाई कुटता पालो बिल्ली पालो जो पालना है पालो बट गलत फेहमी मत पालो वैसे ही और भी बलते हैं अपने कि पालना है तो गाए पालो पुराने जमाने के लोग बलते हैं बदले में पालो गे तो दूद तो मिलेगा घर में बच्चे तो हस्ट पुस्त रहेंगे और उसकी सेवा करने से परमात्मा भी खुश होते हैं बट कुटता क्या पालते हो कुटता पालो गे तो क्या मिलेगा बदले में तो यही बात है कि BCG Matrix is just saying people who fancy dog, they don't get anything in return, it's just a sunk investment dog आपको कुछ देगा नी बदले में मतलब गे को पालेंगे तो she will give you milk and when you sell the milk the cost of cow becomes free so it's like that but cow is always having a limited milking life dog is also having a limited life but it will not ever give you any return from where you can earn right, so that's why it's a dog the product that is losing its market the product that is also not having any positive market share you should do away with the product तो होता कैसे either market उसका बड़ाओ ठीक है उसको question mark में ले जाओ फिर यहां से cash cow में भी ले जा सकते हो by maybe some revival of the product by doing some investment in the product आप उसमें कुछ उसमें कुछ कर सकते हो तो वो cash cow भी बन सकता है कुछ दिन के लिए और question mark में क्या करना चाहिए और dog में क्या करना चाहिए सब मैंने आपको और ली अभी आपको सम्झा दिये comments लिखने के काम में आता है so if question asks you to you know write comments on performance of sales manager then by seeing size and share variance you can choose to write comments in exam very few instance only has come where exam was saying that you have to write comments in the light of BCG matrix now it is I'm not seeing any such kind of question but writing comments is important for CNU syllabus okay okay next I have sales margin variance now when we already have sales value variance why do we have sales margin variance so the reason of this I will just explain reasoning याद रखो गया तो it will help you to understand the importance of sales margin variance budgeted and actual is there okay so we have say sales value sales value is just the sales revenue output then rate and then amount okay then we have again output rate and amount so we have say here thousand units here 50 rupees here it is 50 000 and here it is say 1200 units price is 45 to 1200 into 45 is coming 54 000 so sales manager is showing me what देखो सायर आपका तो मैं रेविन्यू बढ़ा दिया मुझे इंसेंटिव दिजे 54 000 लाया चारहजार एक्ट्र लाके दिया आपको तो फायदा करा दिया सार मुझे बोनस देडो सार तो सेल्समेंजर is saying like this but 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 you as an head as a head of organization you should never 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 look for more revenue what you should focus on more profit we are not revenue making organization we are profit making organization so if you see the profit behind this okay you have to take this cost say standard cost of this product is 48 rupees okay and actual can be more than 48 or actual can be less than 48 but that's not the lookout of sales manager sales manager is not producing anything cost jada laga come laga production manager se baat kareenge but actual may kya laga usko chod dj let us consider that the cost is only 48 let us not bother sales manager with actual cost but the cost is supposed to be 48 okay so agar may isko subtract karta hoon to yeh a raha di ki 1000 quantity mein 2 rupaya karke profit hai amount of profit should be 2000 this is called as sales margin okay this is only called as sales margin and here 1200 and you see minus 3 minus 3 and this is minus 3600 oh oh profit another 2000 but actually loss agar 3600 ka so it's a blunder it's a loss aap agar us 4000 misguide hoke sales manager incentive day-day to aapka to aci loss war loss loss agar api yeh dekho gay to actually aapko profitable tha ki loss making tha to loss making tha yaa to incentive ka baat hi nahi utta hai correct to is tarah ka joh performance analysis hai yeh hi aapko pata chal raha hai ki really me aap jab aap na performance check karo managers ka to aap khud kama ryo ki nahi kama ryo or wo cheese value se nahi pata chalta wo hoemesha margin se pata chalta hai is liyeh aaj kal maine aapko bola na meira eek sapna hai ki mai kabhi cost consciousness drive chalau aur puray duniya ko sikhha hou ki cost kya hota hai isko samjho kar samasthi ho to organization efficiency apne aapata hai to isliyeh may yeh bhi chaatau ki sales manager bhi to janay ki product joh tu bêchnay jari ho uska cost kya hai yeh babu companies hote in a traditional companies they don't share this details with their sales managers because they feel that if sales managers get to know ka how much profit they are giving to the company they will try to venture something like this for their own wo apna kuch kar lega ham loko ditch kar ke jala jayega aur har sami mein jatayega ki dekhi aapke karanam kitna kamaare hai but conventionally yeh sab sochte ve aap naia zmana bolta hai nahi usko batao ap kitna kamaare ho so that he gives you a real return okay sundar pichai doesn't know about what is what cost it is you know to run the google then he will not be able to bring efficiency he needs to know the cost so you you devise your remuneration system in such a way that they are not supposed to leave you but aap transparency rakogi cost ka to they'll give you the real analysis agar sales manager ko yeh khud sa hai pata hota kiska cost 48 to 45 megabits ko biste hai nah so you have to tell them the cost of the work that they are doing okay so this is how sales margins importance come into picture that it gives you the true picture of performance of our sales manager then sales value because what we thrive for is profit not for revenue for sales margin variance you need extra detail that is standard cost if actual cost is given it is of no use because actual cost jada huwa kam huwa that's not the responsibility of sales manager okay so standard cost yahan par aapka same ragh diya jata hai abh isme baat hoti ki agar standard cost mein total cost hai to is margin ko profit bol deenge agar standard cost is equal to standard variable cost plus fixed cost in that case the term margin will be called as profit the variances would be named as sales profit variance and if your standard cost is only standard variable cost then the term margin is called as contribution and all the variances will be called as sales contribution variance and and like that okay so you just need to take care ki question mein kya diya ho hai if if nothing is mentioned we try to follow absorption approach if say fixed cost diya bhai nahi hai toh so sales margin variance mein mein profit likh hai iska matlab mein absorption approach se sab kut samjha raha hoi yaa par aur pura same hai bas wahan pe word sales ke jagha profit replace kar diji poora sab kut same hai there is nothing to actually re-discuss here everything is same instead of sales value term we are having now sales profit term so instead of margin we can use profit or contribution as given as per the given details this i have already discussed this variance is computed to evaluate performance of sales manager in true sense sahih my name mein mein woh perform kar raha hai ki nahi us ke liye ye calculation kar raha hai as sales manager is not responsible for changes in cost we compute profit based on standard cost only actual cost diya ho toh us ko ignore karna hai under absorption approach margin is equal to profit is equal to sales minus both the cost and under marginal approach margin means contribution so sales minus only variable cost and cost means only standard cost you cannot take actual cost ignore actual cost if it is given ignore actual cost in sales margin variances okay even if it is given you should not consider it in a question if details of both cost and sales are given whenever in your question you find that details of both sales and cost are given based in standard and actual you should always find sales margin variance not sales value variance even if question has asked you to find sales variance question bol raha hai khali sales variance nika lo ab sales variance matlab value bhi hota margin bhi hota hai hem kaun sa nika lehen toh question dekhokai ki agar cost ka detail diya hoa hai toh hamaysha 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 margin variance yi nikaalna hai bina question me specifically boli so in a question if details of both costs and sales are given we always compute sales margin variance even if the question has asked only sales variances okay so this is how sales margin variances are dealt with next data hai profit reconciliation statement jis ko thik se seeking up jaha pe bhi kai bhot sarah kam hota exam ka jo bhi majority questions hai mahi waapas sales variances focus jada hota agar abas question utha ke dekhokai us-mese saat question upko sales oriented di milaga aur phil uske baad abhi joh profit reconciliation raha raha yee bhi bhoat important hai sales ka relationship profit me bhi aata hai toh ye profit reconciliation or sales milaga ke 10-mese saat question hai okay now profit reconciliation actually tine tariqe se ho sakta hai hapke syllabus me hapko tine tariqa paadha hai joh humare purane student rae bhoat purane student agar ab revision class kar raha hai toh ho sakta apke saat minne 2 hi kiya ho kyunki yeh 2018 se mein relevant wala paadha raha hong 2018 ke pehle mein khali 2 hi paadha ta ta toh agar apne hapne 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 bach ka amendment course nai kiya hoa hai top coffee a saaj meh aajayga relevant wala saaj kei thicken tue yek naya approach hem na add karaya kiya first time may 18 ke exam messe final new syllabus maata tab se ham yeh relevant approach aapko pardhanay lagi hai okay okay absorption marginal relevant approach pahle aap relevant koo chupa dhike relevant keo-poor dhyaan yeh maddeejay aur ek bar marginal pebbi dhyan maddeejay sirf absorption pehle pahle dhyan करते वक्त हम लोगों का rule बोलता है एक equation है छोटा सा कि budgeted sorry actual profit is equal to actual profit is equal to budgeted profit ये छोटा सा rule याद रखेंगे न तो पूरा statement ध्यान रखने में बहुत easy होगा actual profit is equal to budgeted profit plus जितना आपका sales margin variances है plus आपका जितना cost variances है बस एक छोटा सा प्यारा सा equation है जिसको use करके हम लोग reconciliation statement बनाते हैं okay अब now if you'll ask sir what about this sales value variance it is of no relevance now when margin variance has come into picture okay so why now why I'm not able to discuss right now आपको मैं जो बतारो shortcut आप भी इस पर ध्यान दीजी so if we have to prepare a statement to find the actual profit the statement will start from budgeted profit then it will show sales margin variances and then it will show cost variances the flow will be first is budgeted profit then sales margin variances and then cost variances and then the last will be the actual profit ठीक है so this is the flow अब सबसे पहले क्या होगा budgeted profit होगा absorption approach में budget profit means profit at standard cost for view now when we are finding absorption approach में फिर नेक्स अगर हम आगे बढ़ रहे हैं तो नेक्स हमें कौन सा वे इन सिखाना है profit variance profit variance में when we are finding profit variance under absorption approach you will have to take both variable cost and fixed cost remember और फिर profit variance में भी वैसी वे बोद वेरिबल प्राफिट का प्राइस वेरियंस और प्राफिट का वॉल्यूम वेरियंस नव प्राफिट प्राइस वेरियंस अल्सों always same as sales price variance इस चीच को याद रखेगा यहां पर भी आप लिख सकते हैं यह शाहद यहां पर मैंने लिखा हुआ है अप देखेंगे न यहां पर यह देखा हुआ है अपर यह देखा हुआ है profit price variance is always equal to sales price variance यह mathematically proof किया जा सकता है both are always same because standard cost होता है न जैसे actual profit is also based on standard cost और standard profit is also based on actual cost standard cost actual profit minus standard profit यदी हम कर रहे है into AO so actual profit standard cost पर बेसे है so actual sales minus standard cost standard profit भी आपका standard profit भी आपका standard cost पर बेसे है so it is budgeted sales minus standard cost standard sales भी बोल जखत हुँ but budgeted ज्यादा अच्छा sound करका है into AO so if I open the bracket if I open the bracket how it will be you will see that standard cost will get cancelled and ultimately actual selling price minus budgeted selling price into AO बचेगा that means it is equal to sales price variance S मैंने actual selling price B S मैंने budgeted selling price so standard cost standard cost यदी मैं cancel कर दूँ तो बचा किया अब दी कि selling price का difference बचेगा because cost का difference eliminate हो गया so इसले profit price variance के साथ sales price variance लिखना easy होता है many times sums करते है sales price variance easily मिल जाता है profit price के लिए महनेत करना पड़ता है इसलिए यह oblique करके लिखा हुआ है फिर profit का दूसरा variance है volume variance फिर cost का जितना variance हो जकता है cost का जितना भी variance हो जकता है MPV, MUV, LRV, LEV variable overhead expenditure efficiency fixed overhead expenditure volume अच्छा वैसे MUV के जगा आप चाहो तो instead of MUV you can write MMV, MYV but don't write MUV also and MMV, MYV also because then there will be double effect MMV, MYV मिलकर तो MUV आता है तो MUV भी लिखना और MMV, MYV लिखना अचा नहीं है और सीधा shortcut में MCV भी लिखना है because that will not carry the full marks reconciliation statement का objective होता है एक ऐसा comprehensive statement जिससे मुझे हर एक manager का performance पता चले तो मुझे MPV एक अलग manager responsible है MUV अलग manager responsible है इसलिए अलग-अलग manager wise जाना है तो MPV अलग, MUV अलग ठीक है, LRV अलग, LEV अलग variable overhead expenditure, efficiency अलग fixed overhead expenditure और volume अलग sales में price और volume अलग वैसे इसका भी further break up हो सकता है आपको मैं आगे दिखाऊंगा जिसे एक particular part है हमारे chapter का जो CA new syllabus के लिए सबसे जादा important है, planning, operating and traditional variance उसमें आपको और भी break up दिखाना पढ़ सकता है अगर question में बोला हो तो तो मैं उसमें जाऊंगा तब बताऊंगा बट इसमें ये और भी break up हो सकता है बस मैं आपको ये बताना चाहरा हूँ अगर जरुरत पढ़े question की requirement हो तो आप इसको further analyze कर सकते हो बट उस समें तीनों ना लिख देना ऐसा mistake मत करना कि volume भी लिख दिया सर फिर मैं उसके नीचे का भी लिख दिया नहीं अगर नीचे वाला लिख दिया तो उपर वाला लिखने का ज़रुवत नहीं है इसको आप देखी मैंने जो basic funda बताया ना कि budgeted profit में sales margin और cost variance को add कर दो तो आपका actual profit आता है वो basic को पहले आप capture करो कि profit और cost को add किया तो मेरा actual profit आ गया क्या हो marginal costing में आप क्या profit नहीं नहीं कालते हो contribution minus fixed cost करके तो यहां पर भी profit ही है don't forget this usually students understand कि marginal approach तो contribution पर खतम हो जाता है तो contribution को reconcile करेंगे no if the question fixed cost is not given at all then it is a different thing but fixed cost given है तो हमेशा profit निकालना आपको always you have to find profit and here also this result is profit okay don't confuse it with contribution contribution profit कैसे आएगा contribution minus fixed cost करके ठीक है अब यहां पर जब variance करोगे तो profit variance के जगा नाम लिख दो के contribution variance because marginal approach contribution variance जानता हो profit variance नहीं निकालता है variance में contribution variance निकालता है तो यहां पर नाम आजाएगा contribution price variance फिर वैसी नाम आजाएगा contribution volume variance फिर material का price usage labor का rate efficiency variable overhead expenditure efficiency और एक ध्यान देना fixed overhead का marginal approach में volume variance नहीं आता है सिर्फ expenditure variance आता है क्योंकि marginal approach का basic मैंने पहले भी बोला कि वो fixed overhead का output से relate नहीं करेगा तो यहां पर volume variance नहीं आता है ठीक है और expenditure variance आता है ठीक है तो question arise करता है कि क्या absorption और marginal का profit same होगा question arise करता है कि क्या absorption और marginal का profit same होगा the answer is yes same ही होगा तो कैसे होगा क्योंकि एक जगा contribution ले रहे एक जगा profit ले रहे यहां पर यह वला variance निकाल रहे यहां पर यह वला variance निकाल नहीं रहे तो match क्यों होगा मैच इसले होगा क्योंकि fixed over rate volume जो यहाँ पे आया और profit volume जो यहाँ पे आया यह दोनों मिलकर यह दोनों मिलकर सिर्फ यही दो difference है और बाकी सब सेम ही है जैसे absorption में profit है तो margin में भी मैंने लिखा कि contribution यह profit है नीचे में भी actual profit है तो यहाँ भी actual profit है जस्ट यह दो variance अलग है तो fixed over rate volume और profit volume मिलकर याद रखोगे कि यह दोनों मिलकर बन जाते contribution volume variance यह तो basic पता है ना आपको fixed over rate plus profit is equal to contribution contribution volume variance is always equal to fixed over rate volume variance plus profit volume variance तो यह सीखना है था आपको नया चीज़ यह दोनों मिलके यहाँ पे आ जाते इसलिए यह दोनों profit हमेशा same होंगे ओके अब तीसरा approach में आते है relevant वाला approach को ठीक से सीखो relevant approach में क्या हो रहा है एक सिदम ध्यान से सीखो CMA में अभी तक relevant के उपर question नहीं आया बट book में उनका एक paragraph exist करता है CMA में भी एक paragraph नया syllabus में डाला था बट May 18 में उसके उपर question पूस डाला इवेन यह question उस समय CMA institute का mat में भी नहीं होता था ठीक है relevant approach क्या बोलता है पहले ध्यान से सुनना पहले यह marginal approach का copy paste है पहले basic ध्यान से सुन लो relevant का जो copy paste है वो marginal से मिलता जुलता है absorption से नहीं marginal से मिलता जुलता है ठीक है तो जो चीज marginal में किया हम वो सब कर रहे है पूरा marginal का आपको copy paste दिखेगा आप देखो यहाँ पे भी ध्यान रखना यह profit है यहाँ पे भी यह क्या है profit है ध्यान रखना marginal में जैसा है एकदम आप देखो जो marginal में यहाँ पे नहीं है न तो वहाँ पर भी नहीं मिलेगा एकदम same to same है relevant और marginal एकदम duplicate किया गया पहले फिर relevant में एक नया बात बताया गया कि पहले याद रखो relevant costing approach हम कब use करेंगे relevant costing approach हम use करेंगे whenever our input is scarce input supply कम है जैसे सोचो material supply limited है अब material supply जब limited होगा और usage अगर उस समय adverse करोगे ठीक है तो material मिलने रहा है और उपर से usage adverse हो रहा है तो usage adverse होने से obviously नुकसान हुआ ज़्यादा material use किया तो but अब और material नहीं मिलेगा तो उसके कारण production कम होगा production कम होगा तो sales कम होगा contribution का भी नुकसान हो जाएगा कि output कम बनेगा यह नया material नहीं मिलने वाला है so material usage adverse होने के कारण contribution volume variance में भी adversity आ जाएगा why because output जितना बनना चाहिए उतना नहीं बन पाएगा so हम लोग क्या करते relevant approach में production manager को थोड़ा सावधान करते हैं कि वहिया material scarce है आप यदि इसका wastage करोगे तो इसके कारण जो contribution lost होगा वो भी आपको bear करना पड़ेगा मुव में जो usage variance है वो तो आपका है उसके साथ जो extra material आपने use किया उसके कारण जितना contribution lost हुआ मतलब basically आपका उस extra material से जो output नहीं बन पाया उसका जो contribution है वो आपको bear करना पड़ेगा मुव में charge कर देंगे मुव का amount को बढ़ा देंगे और अगर हम वो मुव का amount वहां पर बढ़ा देते हैं तो sales contribution volume variance जो हम निकालेंगे उसका description मैं बाद में पढ़ता हूँ बट किसको किसको affect कर रहा है देगे at the same time वो amount contribution volume variance से cut दिया जाएगा बस यही एक नया effect है यहां पर अब सर आप उचहेंगे कि सर दोनों scarce हुआ तो तो दोनों scarce हुआ तो situation बहुत complicated हो जाएगा अभी आप उसमें मत जाएगा अभी आप एक एक कोई समझे वैसे exam में जो question आया था उसमें दोनों scarce किया था question में उसको अलग अलग पार्ट बना दिया था बोले एक पार्ट में मानू material scarce है दूसरा पार्ट में मानू labor scarce है दोनों को एक साथ scarce करने से situation और complicated हो जाएगा तो अभी हम उसमें नहीं जा रहे है ठीक है यह वाला पैरा को मैं बाद में उठाता हूँ इसके पाद पहले यह notes पढ़िए profit reconciliation is also referred as income statement annual profit statement reasons for variation in profit or profit improvement plan so यह सब मैं इसलिए लिग दिया कि exam में ऐसे question आये हैं जिसमें बोला कि prepare profit improvement plan exam में question आया prepare income statement बोलता है prepare reasons show reasons for variation in profit तो ultimately करना क्या profit reconciliation statement ही बनाना है ठीक है फिर बोल रहे है there is no change in format even when production and sales quantity are not same अगर production quantity sales quantity same नहीं होता है यह नहीं कि वो कब होगा जब आपके यहां पर stock होगा stock बच रहे है तो कोई भी calculation उपर में आपका कहीं पर भी change नहीं होगा जो cost variance of production पहेंगे जो sales variance of sales पहेंगे ठीक है कहीं पर भी कोई भी changes नहीं आएगा ठीक है ध्यान रखना कि उसके कारण कहीं confused मत हो जाना कि सर ने बोला था कि जैसे fixed over rate volume profit volume को add करके contribution volume आता है तो वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है हमेशा आएगा even then even when their stock is there then also profit volume और fixed over rate volume मिला के contribution volume match कर जाएगा यह इसका एक sum मैंने class में regular class में कराया हुआ है उतना उस पर emphasis देने का ज़रूरत नहीं है बस concept के लिए वो sum कराया हुआ है बस आपको तसली दिल में दिलाने के लिए ऐसे cross check भी class में कराया हुआ है कि when inventories are given what happens is अगर आप cross check करना चाहते है अपना result को जैसे यह जो result आया actual profit का यह सही है कि नहीं तो इसको cross check कैसे करते है actual sales minus actual cost करके so actual sales minus actual cost करके हम जब cross check करे और inventory है तो यह cross check थोड़ा से lengthy हो जाएग आप देखे उसमें material labor variable overhead factory overhead अब ले लिया तो actual cost of production आया फिर add करूंगा मैं opening WIP less करूंगा closing WIP फिर add करूंगा opening finished goods less करूंगा closing finished goods तो ट्रिक कहना सब को standard cost पर लेते हैं यह चीज़ मैंने पिछला दिन जाते जाते आपको पताया था न कि inventory valuation में खाली material का single plan partial plan में थोड़ा सा लग होता है बट बाकी जगह सब कुछ standard cost पर ही आ जाता है तो inventory valuation में यह standard पर क्यों आता अब इसको यदि आप जानना है तो इसके लिए फिर detail logic है जिसमें मैं अभी नहीं जा रहा है अभी आप यह खली यार रखो कि inventory of finished goods और WIP आपका किस पर आता है standard cost पर आता है मैं इसका detailment पर नहीं जा रहा कि single plan partial plan जाए जो भी हो standard costing का rule बोलता है जितना production हो गया na period में उन सब पर variance निकाल दो अगर मानो actual cost incur हो गया उन सब का variance में निकाल दिया तो बचा गया actual cost incur हो गया उसका variance निकाल दिया तो बचा गया standard बचा तो जो भी stock बच जाते हैं वो सारे के सारे standard प मार दिया उस पर तो net figure सब standard पर आ जाता है अभी बस इस तरह से याद रखा जा सकता slight logic बोलकर okay so अब यह सारा standard cost पर जब adjust करते हो जो actual profit आता है वो same match होता है मैं आपको यहीं बताना चाहूं कि inventory अगर दिया हो तो कोई भी calculation से घवराना नहीं जैसे करते हो वैसे करना cost को production पर करना और sales को sales units पर करना यहीं profit variance को sales units पर करना आपका answer match हो जाएगा cross check करना हो तो ऐसा statement में बढ़ा के cross check कर सकते हो अला कि यह question उतना महत्वपूर्ण exam के लिए आज तक नहीं रहा है next are relevant costing approach apply this approach only when material or labor input is scarce जभी भी input scarce होगा तब relevant costing लगेगा production manager bears an additional loss that is the contribution loss due to inefficient use of scarce input to muv जो नुक्सान किया किया plus एक extra loss वो बियर करेगा that is contribution lost sales contribution volume variance is reduced by the amount of contribution loss born by production manager तो जितना contribution loss production manager bear कर लिया sales contribution volume variance उसमें adjust हो जाएगा तो sales manager उसका जिम्मेदारी नहीं लेगा so contribution volume variance under relevant costing is equal to usual variance minus loss shifted to production manager ठीक है जितना आता है usual माँने usage नहीं usual माँने जैसे आता है वो minus जो production manager को shift कर दिया वो minus कर दोगे muv में जैसे आता है वैसे plus loss of contribution due to inefficient use of material और loss of contribution कैसे आएगा how will you find यह पूरा bracket में डाल दीजे loss of contribution कैसे आएगा is equal to standard contribution per kg multiplied by extra quantity of material used जो भी आपने extra use किया उसको आप accordingly यहाँ पर adjust कर लेंगे ठीक है तो यह हुआ आपका reconciliation यह बहुत important है मैंने आज आपको जो पढ़ाया भी sales वाला यह reconciliation वाला बहुत important है आपको इसका सम्स अपना institute मैट उठा के देखना पड़ेगा जैसे सीए वालों लोग के लिए तो सम्म लोग क्लास में आपको कराए है डीजेपी में भी है वो में 18 वाला सम्रेलेवेंट कॉस्टिंग वाला एक ही सम है जिसमें आपका सब कुछ आ जाएगा वो एक ही सम से ग्रूप में वो क्वेशन मंगवा लें आपका काम बन जाएगा ओके नाओ दे लास्ट वन ट्रडिशनल प्लानिंग एंड ऑपरेटिंग वेरियंस यही सबसे बेटर कॉंसेप्ट है इस चैप्टर का लास्ट कॉंसेप्ट and the most important for CA final new syllabus it is one of most important concept आप समझ लीजे ऐसा कि श activity based costing का variance analysis और दूसरा यह वाला variance analysis यह दो में से एक्जाम का सम अभी तक घूमता रहा है ठीक है उसके बाद कुछ और आ गया तो हमारा नसीब है but mainly activity based costing वाला variance analysis और यह वाला traditional planning and operating variance वाला variance analysis आप डीजे भी कभी सम्स देखेंगे तो जादा से जादा यही वाला सम मिलेगा कि x-ante और x-post क्या होता है सब कुछ ध्यान से सुने x-ante और x-post क्या होता है x-ante standard होता है वो यह standard जो हम period के start में सोचते हैं in general जो हम लोग आज तक word standard मतलब समझते हैं कि जो पहले से पता हो की क्या करना है कैसे करना है उसको x-ante ही बोलते हैं ठीक है hud jae x-ante standard is planned by a planning department and it is planned before the period okay so it is before the period yeah before the event before actually the things will start that is a ex ante now there is another kind of standard which is exposed exposed standard is either thought at the end of the period at the end of the period or it is thought at in between the period by facing actual circumstances we say कि नहीं अक्च्वल में इतना ऐसा ऐसा हुआ तो उसके हिसाब से यह होना चाहिए सी देखो फिर से सुनो ex ante is what जैसे for instance आपने सोचा ठीक है आप खुद काम काम मत करो आप काम किसी से करवाओ इसे सोचो ठीक है सोचो मैं अपने c-a form का ओनर हूँ मैं अपने हर एक्जामपल में ओनर बनता हूँ head office बनता हूँ उचे सो उचे लोग उची पसंद ठीक है हमेशा मैं owner बनता हूँ मैं कभी executive नहीं बनता आपने में तो समझे मैं aq cea firm ka owner हूँ आप मेरे article हो okay आपको भोला कि सुनो तुम ये काम करना कि आज यतना ये वाला काम कर लेना before the day begun I gave you some work so that work is x and by giving that work I also calculated काम दुमे इतने समय में करना है okay so I also determined your time which is supposed to be taken to do that work okay I have also determined the time that you are supposed to take to do that work now once you we started the day okay towards the end of the day I understood that actually the work that I had given you okay वो आप करी नहीं पाते आज क्यों क्योंकि आज बहुत ज़ादा ओफिस में तर्बुलेंस चल रहा था as in सोचे कोई बाहर से बहुत सरी क्लाइंट आगए अचानक जिसमें मैं भी आपको इन्वाल्फ कर रहा था बारबार इस सुनों ये पेपर देना सुनों वह अलाचे ठीक बढर टाइप करके लाओ भीच में मैं आपको इन्वाल्फ कर रहा था जबक्कि आपको एक काम सुबह से दिया बार था बहुत सरा turbulence आ गया कि unexpected events हो रहे थे जो मेरे भी control में नहीं थे, मेरे planning में नहीं थे और मैं आपको उसमें खीच रहा था, involve कर रहा था और जब आपको बोल रहा हूँ था, आप भी काम करते रहे हूँ, फिर जाके अपने काम में बैट रहे हूँ, अब day end हो गया तो day end हो गया, तो मैं ऐसी सोचा, खुद बैठ गये, कि यार आज इसको इतना काम दिया था, सुबह सुबह, इतना इसको खुद ही आज मैंने involve कर दिया, ये सब काम में, दूसरा दूसरा काम में, तो मेरे इसाब से, आज सुबह, जो मैं इसके लिए सोचा था, वो काम ये नह maximum ये 20% ही किया होगा, मैं ऐसे सोचा कि, जिस तरह से मैंने इसको involve कर दिया था पूरा दिन, तो मैं बैठे-बैठे ही सोच रहा हूँ कि मैंने इसको शायद, जितना दूसरे चिज में आज involve कर दिया, ये 20% से जादा अपना वो काम नहीं किया होगा, इस तरह से आपके ये end में खतम होगा है, उसके बाद मैं फिर से अपना आपके लिए जो स्टेंडर सोचा, उसको revise कर रहा हूँ, considering the actual circumstances that happened during the day, so when I am revising my standard to say नहीं है, 20% से जादा नहीं हो सकता इस से आज, तो that is called as X-Post Standard, उसका नाम किया है, X-Post Standard, now I will call you, सुनो बेटा, इदर हाओ, how much could you do this today, सुबर तो आपको बोला था पूरा करना है, बट मैं समझता हूँ, कि इतना जो पर नीचे activities extra आगए, आज उसके कारण आप मेरे नजर में 20% कियो होंगे, तो बड़ी बात है, तो आपने तुरंट आके बोला कि नहीं सर, मैंने तो काम कर लिया है, क्या बात कर रहे हैं, फिर उसके बाद actual में क्या हुआ, हो सकता है, वो 20 से भी कम हुआ हो, हो सकता है, बोल तो नहीं सर, कुछ भी नहीं कर पाया, क्या बोलू जैसे आके बैटा था आप बुला लेते थे, तो आज इस पर समय नहीं दे पाया, तो हो सकता है, वो हुआ ही नहीं, actual में, हो सकता है, actual में 20% ही होता या हो सकता actual में पूरा हो गया या कुछ और परसेंट होता actual is different but मैंने अपने लिए दो standards होचे एक day beginning में और एक day end में day end में जो सोचा वो exposed day beginning में जो सोचा वो ex ante अब एक और इसमें point आता है ex ante से ex post में difference क्या है ex ante से ex post में difference क्या है ex ante when we think we assume certain scenario for the day or for the period and based on that assumption we set a standard ex post is based on actual circumstances that have already occurred based on that we are revising our standard ex post is a revised standard ex ante is the original standard ex post ex ante में जो भी differences आ रहे जो भी gap आ रहे हैं वो सारे के सारे usually uncontrollable माने जाते हैं कुछ चीजें हो सकते थी मेरे हाथ में controllable भी हो सकते थी कि मैं आपको नहीं बुला के किसी और को बुला सकता था मैं आप ही को बार बार बुला रहा था but कुछ चीजें मेरे हाथ में controllable हो सकती थी but majority exposed से एक सानते में जो gap है वो uncontrollable assume किया जाता है some cases में वो controllable हो सकता है वो बहुत ही rare है but still there is a possibility और फिर जो exposed और actual में जो difference है exposed और actual में जो difference वो हमेशा controllable है in the hands of the managers who are doing the work say it is controllable in your hands if you want you could have done better if you could have wished you could have done better exposed और actual में डिफरेंस को हम लोग operating standard भी बुलाते हैं क्या बुलाते हैं operating variances operating variances बुलाते हैं किसको किसको exposed और actual को उसका सारा जिम्मेदारी किसके उपर होता है जो manager काम कर रहा है नीचे लेवल पर जैसे कि आप जो executives काम कर रहा होते हैं उसके उपर सब कुछ निर्वार कर रहा होता है और ex post और ex ante का जो difference होता है ex ante और ex post का जो difference है उसको बुलाते है planning variance planning variance का जिम्मेदारी सारा top management पे चला जाता है usually सब uncontrollable होते है but in some cases it can be controllable some part of it may be controllable by doing better planning something like that और फिर दोनो planning operating को merge करते हैं combine करते हैं तो बनते है traditional variance तो तीन चीज है तीन चीज है पहला चीज है पहला चीज है आपका planning variance which is difference between ex post and ex ante second is operating variance which is ex post and actual and third is traditional variance which is combining both ex planning and operating variance which is basically difference between ex ante and actual so आप देखो यहां पे मैंने सम्झा दिया आपको ex ante standard में standard set before the event okay ex post is standard set after the event based upon the actual circumstances so format is giving us original standard ex ante revised standard is exposed and then actual so what you will have to do in your cost card you have to make three parts now original, revised and actual okay planning variance is the difference between this two यह दोनो का difference is planning variance this is planning variance this is planning variance and operating variance is the difference between this two यह दोनो का difference is operating variance इन दोनो का difference is operating variance, okay so ये दोनो का difference is planning, ये दोनो का difference is operating got it, लेगो planning variance काया, here comparison is done between original and revised standard, it can be controllable or uncontrollable or both, usually it is uncontrollable, kabhi-kabhi वो किसी planning error के कारण controllable हो सकते थे, फिर operating variance is difference between revised standard and actual, ठीक है, और इसका सारा का सारा हम लोग controllable ही मानते है, traditional is the combination of planning and operating and it is difference between original and actual, difference between original and actual, okay, planning और operating को जोड़ देंगे, बट एक चीज़ ज्यान रखो, जैसे, मान लिजे, मैं एक ऐसे card लेता हूँ, for example, material का, material को लेके सोचे हो के बार, एक चीज़ का लिए ध्यान देने का है, material cost card है, there we have original, then we have revised, then we have actual, revised means revised standard, original means original standard and then actual, quantity price amount is there, quantity price amount is there, quantity price amount is there, ठीक है, यहाँ पर सूचे material A और material B दो दो है, तो यह 1000 है, मान लिजे, यह भी 1000 है, यह 8 है, यह 20 है, something like that, ऐसे मैं सोच रहूँ, यह 1100 है, यह 1500 है, यह आपका 9 है, यह आपका 21 है, फिर actual में मान लिजे, यह 1500 हुआ, आट रुपया करके, और फिर यह 1400 हुआ, 22 करके, something like this, I have just put some figures, to make you understand something, that, what variances we will have in this scenario, because I have changed here everything and here also, all changes are there, so MCV will be there, okay, for AB, you will have planning variance, which is the comparison between original and revised, okay, revised is to be treated like actual, जैसे, MCV, हम लोग नॉर्मली, MCV कैसे निकालते हैं, standard minus actual निकालते हैं, तो अभी क्या करने का है, original standard जैसे यहाँ पर 8000 है, और यहाँ पर actual में 9900 है, so original minus revised, revised to be treated like actual in your formulas, so it will become 8000 minus 9900, okay, similarly, MCV operating will come, similarly, MCV operating will come, which will be 9900 minus this figure, 8 into 1050, I am just taking the value, 8400, right, and traditional will be what, traditional will be what, 8000 minus 8400, that is original minus actual, traditional will be what, 8000 minus 8400, original minus actual, this is how it is, and what you will observe here is, planning का जैसे आरे 1900 adverse, यहाँ पर आरा है आप देगो, 1500 favorable, और यहाँ पर आरे 400 adverse, so what you will observe is, planning plus operating is equal to traditional, right, to A, B में, वैसी B में होगा, वैसी total में आएगा, but you will see this in only cost variance, in case of MBV, A or B, when you will find this three, okay, you may not see that planning plus operating is equal to traditional, total में हमेशा होता है, MPV, MUV में होगा की नहीं होगा, वो आपके हाथ में नहीं होगा, वो आपके हाथ में नहीं भी हो सकता है, यही मैं बताना चाहरा हूँ, यहाँ पर तो this plus this is equal to this, मिलेगा, MCV में, total variance में मिलता है, बट जो उसके सब variances है, उसमें नहीं भी मिल सकता है, ठीक है, that you can check by solving this all by yourself, ओके, नव इसी में और चीज़ समझो, कि यह जो planning variance में समझो, price variance आया, for instance, art minus no into actual quantity 1100, it is coming 1100 adverse, so in general we presume that whatever difference is coming in planning is uncontrollable, because हम ऐसा मान लेते है कि art का no होना ही था, कुछ हुपाई नही था, मला market में ऐसा fluctuation आ गया, इससे क्या फाइदा होता है कि इन जेनरल जब variance analysis अपने करते हैं न, जैसे material price variance जब analyze करते हैं, तो price variance में हम लोग बोल देते हैं, कि there can be reason like material का price market में बढ़ गया, exchange rate उपर चला गया, so all those reasons are there in case of material price, for which you cannot charge your purchase manager, purchase manager को आप कुछ बोल नहीं सकते हो, when you do variance analysis under this approach, तो जो भी uncontrollable कारण से market में changes आई चुका है, तो वो सब planning में डाल देते हैं, तो जो purchase manager के लिए बचता है, वो 9-8 बचता है, ओके, और purchase manager का performance आप operating variance से चेक करोगे, तो वो सारा का सारा controllable होगा, अगर अब 9 का यहां पे 9.5 होता न, तो 9 का 9.5 मतलब वो 0.5 के लिए जिम्मेदार माना जाता, ओके, ना कि 8 का 9 के लिए, 8 का 9 तो market में हो गया, तो एक रुपया तो उसका कुछ करने कहीं नहीं है, सबको 9 रुपया में ही मिलेगा market में, बट 9 का सारे 9 हो गया तो अब purchase manager responsible है, सिर्फ 0.5 के लिए, यहां पे इस example में तो purchase manager फाइदा करा दिया आपको, इस example में purchase manager actually आपको फाइदा करा दिया है, ठीक है, actually आपको original से compare करके क्या दिख रहा है, देखो 8 का 8 ही है, but actually purchase manager आपको फाइदा करा है, क्योंकि market में 8 में मिलेगा नहीं, आप जो सोचे थे 8 हो पुराना हो गया, market में सब जीच करता हम 9 हो चुका है, तो 9 का 8 करा के लिए purchase manager को credit मिलना चाहिए, तो planning variance, operating variance का फाइदा क्या है, planning variance सारा uncontrollable element को अलग कर देता है, तो जो बच जाता है, subcontrollable बच जाता है, बट ऐसा हो सकता है, कि जब market में हम ये 8 रुपया सोचे थे period start पे, बाद में हम market का study किये तो 9 रुपया कर दिए, हम खुदी इतना 9 रुपया कि ये revised standard मतलब the top management has done the revision of the standard, फ्लीज ध्यान से सुने कि बहुत important है, आप लोग हिल मत जाएगा, एकदम operation को वाला काम चल रहा है, इदर उदर मुह हिला देंगे, तो बस दूसरा नस्स कर जाएगा आपका, एकदम surgery कर रहा हूँ आपका अंदर में, बैट कर, बहुत ध्यान से सुनेगा, 1000 into 8, 8000, और मैं जब इसको 9 रुपया किया, तो 8 को 9 क्यों किया, क्योंकि मुझे लगा कि market में, वो चीज़ अब 9 रुपया के नीचे मिलेगा नहीं, तो पता ऐसा चला, कि जो manager ये planning करता है ना, 8 का 9, वो manager का planning में भूल हो गया था, अगर वो market में, जाकर, यहाँ पर material A के जगा, कोई material Y ले आता, तो वो material Y भी, एक अही काम करता है, और उसका price, 9 के जगा, 8.4 था, उसका price, 9 के जगा, 8.4 था, ऐसा एक question हम लोग क्लास में करते भी हैं, मैं वो question को अभी नहीं उठा रहा हूँ, मैं आपको समझा दे रहा हूँ उसका crux, question में लिखा हूँ ऐसा, कि had the planning department acted wisely, it could have selected another material, which is equally suitable than A, and its price is 8.4, under the revised circumstances, ठीक है, बट वो किया नहीं, उसको क्या लगा, पता नहीं मन में, वो Y नहीं सेलेकिया, वो A पर ही रिटिक गया, अगर वो Y सिलेक करता, तो ये 9 के जगा 8.4 हो जाता, ठीक है, तो 8 से 8.4 uncontrollable है, उतना तो bear करना ही पड़ेगा, but 9 से 8.4 किया जा सकता था न, तो 0.6 controllable हो गया, लेकिए कुछ लोगों का अगर वो sum नहीं किया बाए, तो हो सकता है, आपके उपर से जा रहा हो, आपको sum देखना पड़ेगा भी, आप बात को ध्यान से सुनो तो सही, जरूरी नहीं है कि आपको पूरा वो recall ही हो रहा हो, आपका किया वही नहीं है, तो recall कैसे होगा, और जिनका किया वह उनको फट से हो sum connect हो रहा है, आट रुपया तो हो नहीं सकता, मार्केट में तो 9 रुपया हो गया है, बट मेरे को दिमाग में आ रहा था कि why to stick at A, why not change material A to material Y, which is a substitute of material A, and if we would have substituted A with Y, Y का दाम 8.4 था, बट हम substitute नहीं किये, हम तो 9 पे रह गए, तो that means 8 से 9 का जो difference है, ऐसे, अगर हम ये substitute में shift हो जाते, तो वो 8.4 पे आके रुख सकता था, तो 8 से 9 का जो difference है, वो 8.4 पे आके रुख सकता था, तो 0.4 is uncontrollable, बट 9 का 8.4 किया जा सकता था, तो 0.6 is controllable, 0.4 is uncontrollable, 0.6 is controllable, ऐसे planning variance भी कभी कभी, किसी कारण से दो पार्ट में तूट सकता है, ये analysis को भी दो पार्ट में करना पड़ेगा, controllable part अलग, uncontrollable part अलग, करना पड़ेगा, exam में दिखाना पड़ेगा, अगर हो रहा होगा, तो नहीं हो रहा है, तो what you have done is correct, and everything will become uncontrollable, and operating में everything will become controllable, so मैं आपको ये ही समझा रहा था, friends की MPV में, ये दोनों हो सकता है, टैली न करे, but MCV में टैली करेगा, planning में हो सकता है, कि कभी-कभी planning का जो variance है, वो controllable, uncontrollable में split हो जाए, by giving, question will give you some extra detail, while revision of standard, the managers could have thought, the planning department could have thought something like that, तो उस समय वो break हो सकता है, otherwise break नहीं होगा, तो सारा का सारा uncontrollable है, तो आप यहाँ पर देखो, सब मेरी बात आपको समझ में आ जाएगी, traditional variance is equal to planning plus operating variance, but only for total variances, like MCV, LCV and not MPV, LRV, etc., MPV, LRV में नहीं भी match हो सकता है, normally MCV traditional is equal to planning plus operating, under this approach, एक और नया चीज़ अब ही क्या सिखना है, ये इसका bullet नहीं है, actually, ये इसके अंदर का part है, under this approach, एक चीज़ सीखना है, sales में भी हम लोग अगर जाएंगे, तो sales quantity का, अभी आपने देखा था न, उपर में sales quantity variance का दो part होता है, industry size और industry market share, एक industry size, market size और market share, तो sales quantity variance यदि हमारा एक figure आया हुआ है, तो उसमें जो market size variance है, उसके कारण फाइदा हुआ की नुकसान हुआ, वो हमारे हात में नहीं है, market size is not in control of the operational managers, यानि sales manager के हात में नहीं है, right, so market size is planning variance, okay, and that is uncontrollable, and market share is operating variance, that is controllable, तो ये एक important, आपका see new syllabus के लिए important, एक छोटा सा message है, कि कभी ऐसा बोल दे, sales variance का इस sum में, जैसे समझो, sum है ये वाला, कि आपको बोला, ये sales का सारा variances निकालो, profit का सारा variances निकालो, ऐसा बोला, और उसमें बोल रहा है, analyze planning and operating variances in sales profit variances, तो planning and operating में आपको, अगर sales, exam में ऐसा question है, डीजे भी में भी ऐसा question है, sales quantity variance को लेके बोल रहा है, sales quantity variance का planning and operating part दिखाओ, तो sales quantity variance यानि profit quantity का planning और operating part ये दोनों होगा, planning वाला market size दिखाओगे और operating मतलब market share दिखाओगे, ठीक है, और बाकि किसी में नहीं बोल रहा है, तो इसलिए मैंने एक line खाली लिखने का सोचा है यहाँ पर, कि आपको नाम पता हो, कि sales quantity को अगर हम planning, operating में ले जाएंगे, तो वो planning मतलब क्या हुआ और operating मतलब क्या हुआ, और lastly अगर reconciliation भी करने बोलता है, इसका, डीजे भी में इसके sums है, तो वो कैसे होगा, original budgeted profit से actual profit तक जाएंगे, तो बीच में, route में planning variance, operating variance दोनों आएंगे, sales price का planning, operating, margin volume का planning variance market size हो गया, और operating variance market share हो गया, देखो margin volume इसलिए लिखा, तो मैं assume कर रहा हूँ कि mixed variance यहाँ पर नहीं है, quantity variance, volume variance सेम कब होता है, जब mixed variance नहीं होता है, अगर mix variance भी लागू है, तो एक और mix variance भी आपको गुजाना पड़ेगा, ठीक है, अगर mix variance लागू है, तो mix variance भी गुजाना पड़ेगा, यहाँ पर assume कर रहे हैं कि SMV is nil, sales mix variance is nil, ठीक है, तो volume और quantity सेम हो गया, तो quantity का दो पार्ट था, size और share, वैसी volume का दो पार्ट होगे, आप market size और share, market size planning है, share operating है, cost variance का planning operating पार्ट कैसे हो सकता है, फिर वो एक एक आइटम में जाना होगा, MPV का planning होगा, MPV का operating होगा, MUV का planning होगा, MUV का operating होगा, ऐसे ऐसे करके आएगा, and then actual profit will come, अगर आप revised, यहाँ पे सुचो, original budgeted profit नहीं लेकर, revised वाला standard वाला profit ले रहे हो, और उससे actual में जा रहे हो, तो planning variance आरे हटा देने पड़ेंग, operating variance रहेगा, because आपको यह ध्यान रहना चाहिए, कि आपका, इन दोनों का difference को planning कहते हैं, इन दोनों का difference को operating कहते हैं, अगर मैं reconciliation statement, revise standard से start कर रहा हूं, actual पे खतम कर रहा हूं, तो बीच में जो आएगा, सिर्फ operating variance आएगा, अगर मैं original से start कर रहा हूं, revise पे खतम कर रहा हूं, तो सिर्फ planning आएगा, अगर मैं original से start कर रहा हूं, actual पे खतम कर रहा हूं, तो बीच में planning operating जितना हो सकता है सब आएगा तो इसका sum करना चाहिए आपको अपने से CA news labels के लिए सबसे ज़्यादा important है और CA news labels में DJB के जितने भी आप sum देखोगे वो सब इसी से जुड़ेवे मिलेंगे आपको क्या तो sales variance का comments पर relevant costing का जो reconciliation बताया उस पर या फिर आपका planning operating होता बहुत आसान सा है कोई भी टेक्निकलिटी निया खाली funda इतना सा याद रखना है और अपने आप बठालो के अगर आपको basics clear है तो ठीक है okay so I am not reading some of your questions कुछ बच्चेव ने question पूछा है जैसे John Wick ने question पूछा है मैं थोड़ी दिर बाद आपको लेता हूं questions में मुझे please थोड़ आसा और पढ़ाना है advanced variance बोलकर एक concept है please उसमें आप चले आए फटा फट advanced variance इक्दम स्टार्टिंग में मिलेगा आपको मुझे 10 minute और आपको देना पड़ेगा तभी मैं ये आज variance analysis का सारा काम खतम कर देना चाता हूं अच्छा ये advanced variance actually CA new syllabus वालों के लिए सबसे जादा important है बाकी लोग अगर नहीं भी मेरे साथ बने रहना चाते तो मुझे कोई problem नहीं है old syllabus और CMA वालों के लिए उतना important नहीं है जितना बाकी आपको पढ़ा दिया उसका काम हो गया CMA वाले और old syllabus के उतना important नहीं है new syllabus वाले बने रहें बाकी ज्यान लेना चाते है knowledge upgrade करना चाते हैं कि मैं उनसे पीछे न रह जाओ देखो CA बना तो CA new syllabus में बना old syllabus में बना कोई differentiate नहीं करेगा सब expect करेगा कि सब को इतना चीज पता होना चाहिए अगर CMA syllabus में है तो ज्यान लेना चाते है तो जूर वेट करें और बाकी मुझे 10 मिनिट आप दें मैं ये खतम कर दूँगा भी ठीक है तो पहला advanced variance में मैं ये बता दूँ आपको हर एक variance का कोई ना कोई manager होता है जिम्मेदार लेने वाला manager होता है ठीक है जैसे material के case में MPV का जिम्मेदारी होता है purchase manager MUV का जिम्मेदारी होता है production manager ठीक है then labor के case में MPV का जिम्मेदारी MPV मतलब LRV का जिम्मेदारी HR manager का होता है और LEV का जिम्मेदारी production manager का होता है फिर overheads के case में जो expenditure variance होते है उसका जिम्मेदार आपका general manager होता है या facility manager आप कुछ रखते है उस वो होता है और फिर आपका जो efficiency या volume variance है उसका जिम्मेदार आपका production manager होता है sales के case में sales price variance और sales volume variance price variance जिम्मेदार sales manager होता है in some cases sales manager is not allowed to fix the price तो top management यानि planning department होता है और volume variance sales manager ही bear करता है ओके सो यह basic responsibilities आपको हर एक variance वालों की पता होनी चाहिए ठीक है हर एक variance का कौन कौन सा manager या कौन सा department responsible है यह आपको comments लिखने में काम आता है और फिर अब आपको मैं बता रहा हूं cross linkage हर variance एक दूसरे से जुड़ा हुआ है cross linkage के लिए पूरा एक चार्ट बना हुआ है मैं इसको पूरा depth में नहीं पढ़ूँगा आपको एक बार इसको पढ़ लेंगे बट मैं जलक से समझा देता हूं जैसे material price variance हम लोग कभी भी रूल बोलता है variance को isolated way में interpret नहीं करना चाहिए मतलब isolated means stand alone एक variance को पगड़के दुख नहीं मनाना चाहिए जैसे MPV adverse आया तो बस दुख ही हो गए कि purchase manager विकार कर रहा है खराब काम कर आईसे नहीं आपको cross link करना है MPV adverse आया तो इसका मतलब ये भी तो हो सकता है ना कि MPV adverse आया इसका reason है कि अच्छा quality of material है अब अच्छा quality of material है उसके बाद अच्छा quality of material है तो उसका नतीजह labor efficiency favorable हो सकता है वरकर जल्दी काम कर गया उसका नतीजह labor efficiency favorable होगा तो variable overhead efficiency favorable हो सकता है जल्दी काम कर गया तो बिजली बिल बच गया fixed overhead में हो सकता है material अच्छा quality का लाया तो volume जादा आ गया volume variance favorable आ गया अच्छा quality का लाया तो sales contribution volume variance favorable आ गया तो एक अगर adverse है तो उसको लेके दुख नहीं बनाते है उसका cross implication कहीं और क्या क्या पढ़ सकता है उसके उपर सोचता है वैसी एक अगर favorable है तो ज़्यादा खुश नहीं होते उस favorable का cross implication और कहां कहां हो सकता है वो भी सोचते हैं यही a cross linkage तो example में जिसे MPV favorable मैंने बताया ऐसे और भी MPV adverse हुआ तो क्या होगा अगर sales का मान लीजे आप सोचेंगे price favorable है sales price favorable है मतलब आपने ज़्यादा दाम procure किया है selling price बढ़ा दिया तो उसके कारण market share चाहा सकता है correct उसके कारण आपका volume variance contribution volume variance पर असकता है so एक variance का impact दूसरा जगह क्या आ सकता है sales price variance अगर आप adverse लाते हो मतलब आपने सस्ता में बेचा तो हो सकता है contribution volume variance जादा आजाए right so how each of the variances are connected that you should know and in question the comment is required you should be able to write you can just read this table very wisely written okay which we discuss in class but we have not written properly only in latest batch we have written something about it not in this much detail the way I have given you here okay not in this much detail the way I have given you here चलिए और आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं कि आपका industry size variance जैसे favorable है तो अपने आप industry size ग्रोगा तो sales volume उतने आप favorable आ जाएगा तो हर एक variance का क्या क्या relation एक idea के लिए आप इसको जरूर read करिएगा next आ रहा है variance reports next आ रहा है variance report what is variance report variance report मतलब ultimately यह जो आप variance analysis कर रहे हैं उसका end में report बनना चाहिए जो top management के पास हाथ में आएगा और वो उसको लेकर सोचेगा कि हमें और अपने organization में efficiency कैसे लानी है तो variance report कैसे बनता है उसका कुछ characteristics है features है features of variance report there are some features of variance report पहला feature है informing the concerned manager about their performance report में हर manager जो concerned है उसका performance कैसा हुआ उसको बताना है यह नहीं performance में कि आपके कारण adverse है सिर्फ adverse highlight नहीं करना है उस adversity का cross implication बताते वे performance बताना है with cross implications okay with cross implications next आ रहा है आपका next आ रहा है report should be extracted promptly मतलब जल्दी से जल्दी variance आया और report बनने में ही मान लीजे आप 15 दिन लगा देंगे तो 15 दिन और mistakes हो गए न तो it should be prompt तो इसलिए prompt करने के लिए आपको information system का साहरा लेना पड़ता है ERPs होने चाहिए आपका organization में जो promptly report ascertain कर सकते है and it should also suggest necessary steps for correction third is analysis and causes of variance भी उसमें होना चाहिए कि कुछ variance आया तो क्यों आया पूरा deep root analysis होना चाहिए based on management by exception इसका मतलब क्या होता है यह management का एक rule होता है जिसमें जो चीज जैसा सोचा था वैसा चल रहा है तो कोई किसी को कुछ नहीं बोलने आएगा बट जो चीज जैसे गड़बड हुआ सब हल्ला मचा देंगे कई बार अपने बोलते हैं ना सारा सारा यह दिन मैं आप लोगों की बात मानता हूँ सब कुछ सही करता हूँ तो आप कुछ नहीं बोलने आते बट जैसे मैं थोड़ी सी गलती कर देता हूँ सब चढ़ जाते हैं होता है नहीं साुद्धे है management by exception सारा दिन आपकी बात मानता हूँ सब कुछ सही करता हूं तब तब आप कुछ नहीं बोलने आते कि अच्छा कर रहा है बट जैसे कुछ भी गलती करता हूं एक भी गलती आप यह से चड़ाई कर देते हैं तो कम से कम इधर गलती में चड़ाई करते हैं तो जब अच्छा कर रहा हूं तो तो मुझे साबाशी भ अपको बताना चाहिए कि कितना रुपया का नुकसान उस वेरिंस के कारण हुआ है वसका आपंडर सकते हैं अपने सब साथ हमीज मेचन कितना नुटी यह आप लोग निमोनिक्स अपने से बना सकते हैं कि many times your employee may not react the way you are expecting them to. So what happens is when you do variance analysis too much and you keep informing your employees, so employees develop a negative perception about the process altogether कि ये तो हर समय हम लोग कोई खामिया निकालते हैं, हर समय बोलते हैं कि ये ये ऐसे किया, ये से क्यों किया, वेसे क्यों किया. वो आपका overall organization का objective समझे गई नी. वो हमेशा सोचेगा कि यार ये variance निकालने का मतलब है, company पीछे पढ़ा हुआ रहेगा, कुछ नो कुछ कारण से headlock पढ़े रहते हैं हमारे पीछे. और दूसरा एक और बात है कि ये short termism को encourage कर रहा है. यारनिकि जैसे कई manager हो सकता है ना जैसे variance में मैंने उसका तारीफ कर दिया. तो तारीफ कर दिया तो वो बस समझ गया कि बस ऐसी company में boss को खुश करना है ना ऐसे तारीफ आज किया तो वैसे ही मुझे बार बार करना है. तो वो हर समय छोटा-छोटा savings करने का कोशिश करता है और वो savings का अगर तारीफ कर दोगे खाली जैसे MPB favorable है वाँ पर्चेस में बहुत अच्छा किया बट वो favorable का cross implication आपने नहीं पकड़े का उसको समझाया तो खाली एक isolated way में एक variance को favorable समय लिए तो हर बार सस्ता-स्ता लान analysis में non-financial parameters को भी include कर दीजे short termism मतलब thinking only financially okay only financial angle से performance check किया जा रहा है so MPV adverse हुआ okay इसका मतलब है कि it may increase the good quality in the long run तो MPV adverse हुआ तो उसके लिए punishment नहीं देना है उसके लिए आपको साभाशी देनी है solution क्या include both qualitative and quantitative measures to encourage management to adopt a long term view negative perception क्या है कि अपने जो employees हैं वो लोग बार बार समझ लेते हैं कि यह हमारी खामिया ही निकालने का एक process है तो इसलिए फिर उनका behavior भी वैसा ही हो जाता है variance के पुरती और वो दूसरों का खामिया भी notice करने लग जाते है okay इसलिए इसका तरीका क्या है उनको involve करके आप budget setting करी उनको समझा है कि मैं ऐसा क्यों चाहता हूं so that they understand your own goal you have to do some reconciliation with them that they understand why you are doing the standard costing ethical issues क्या हो सकते है variance analysis के कि जिसे कुछ कमनी variance analysis adopt कर लेती है तो वो सिर्फ और सिर्फ favorable variance के पीछे पढ़ जाती है जिसे एक hospital है वो अगर variance analysis process implement करने लगा financially अपने लिए profit निकालने लगा तो उसका impact society पर पढ़ सकता है कि जो patients हैं वो ठीक से treaty नहीं किये जा रहे क्योंकि अपने को cost saving करना है cost saving करना है मतलब वहां पर cost saving करोगे तो जल्दी recover नहीं होंगे वो लोग और recover नहीं होंगे ठीक से तो फिर readmission होगा तो society के उपर impact होता चला जाएगा तो hospitals बगरा के case में standard costing खाली जो financial terms में आप सोचतो वो चलता नहीं है वहां पर performance evaluation अलग तरह से होना चाहिए जिसको हम लोग में अलग से performance evaluation नाम का chapters में पढ़ते भी हैं तो hospital का एक्जामपल दिया हुए फेवेर फेवरेबल वेरेंस में इंडिकेट insufficient treatment to patients and an adverse variance में mean good recovery of patient but cost extra money to the society ठीक है next contemporary business environment में standard costing का क्या relevance रह गया है as in कि आज के जमाने में contemporary मतलब आज के जमाने में आपका standard costing का implication क्या रह गया है पहला आज के जमाने में product उतने जादा standardized नहीं है जितना कि वो पहले होते थे आज के जमाने में standard cost outdated हो जाता है ओके यहां पे products need not be not to be standardized always ऐसा सोच लो ज़रूरी नहीं है product हमेशा standardized रहेगा यहां पे standard cost outdated हो सकता है production आज के जमाने में highly automated है आज कल हम लोग ideal standards use करके नहीं what are ideal standards ideal standards is based on our maximum capacity not the practical capacity so we try to use our full capacity in standards usually trend चला हो आज कल तो वो कई बार अचीव करना मुश्किल हो जाता है the emphasis is on continuous improvement if you are doing continuous improvement your standard becomes obsolete analysis may not give enough detail because everything is so fast so the time to do the analysis is less so analysis may not give enough detail and sometimes reports arrive too late to solve the problems so these are some issues in contemporary business environment when standard costing is being applied okay variance analysis in ABC is related to ABC chapter अपने उसमें एक बार हलका सा discuss कर लियें कि वो मानता है in general absorption costing मानता है सारे over rates fixed हैं बट ABC मानता है कि आपके जो fixed over rates है activity-wise split हो जाएंगे अला कि हम लोग ABC में में आपको बताया था ब्रेक-even analysis में यह मानते हैं कि total fixed cost का बहुत सारा activities यदि break हो गया तो activities जो break हो गये वो सारे की सारे fixed cost के हिस्से हैं ABC break-even याद करो उसमें मैंने बताया था कि fixed cost break हो जाता है ABC में पिर सारा activity wise cost भी fixed cost में ही रखा जाता है break-even निकालने के लिए but marginal costing में concept आ तो standard costing बोल रहा है वहां पर कि सारे activity wise cost long term में variable override ही है जो vary करता है अपने drivers के साथ जैसे हमारा labor variance labor hour के साथ vary करता है वैसे जितने भी आपके overhead के activities है वो सारे activities अपने cost driver के साथ vary करते हैं so main इसका line यह याद रखना है is based on assumption that overheads are basically variable but variable with the delivery numbers and not the output produced delivery numbers means basically they are cost drivers जो भी respective cost drivers है उसके साथ वो vary कर रहा है ठीक है variable with delivery नहीं लिखकर आप delivery लिख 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 लिखे वे driver numbers not the output produced so उसमे expenditure और efficiency variance कैसे आएगा वो variable overhead variance जैसा हो जाता है पूरा variance analysis with learning curve effect in learning curve chapter में हो गया है learning curve chapter में मैंने आपको समझाया था कि learning curve के ratio को apply करके हम लोग जो अपना average time find करते हैं specific batch का या फिर कोई एक particular quantity का तो उसको we can consider as our standard time then actual can be different than that so learning curve ratio apply करके you can determine standards it helps in setting standards but learning curve does not apply in automated department it applies only in those department where manual work are done relevant cost approach मैंने अल्रेडी सिखा दिया आपको कि यह scarce होगा तब आप यूज करोगे और यहां पर usage variance पर contribution loss charge कर दिया जाता है ओके और फिर contribution volume variance से वो portion हटा दिया जाता है amount of standard contribution loss as a verb is adjusted from sales contribution volume variance और यह पूरा marginal costing वाला अपरोच को follow करता है it follows fully marginal approach फिर एक आ रहे है variance analysis in throughput accounting throughput accounting आपने theory of constraint मेरे से सीखा है उसमें variance analysis का as such खली एक ही जगा रोल है वो बोलता है कि हम लोग का bottle ने के पहले ना buffer stock रहना चाहिए वो buffer stock नहीं रहेगा bottle ने के पहले constraint के पहले तो कहीं न कहीं कभी भी यहां पे constraint में capacity utilization में प्रॉब्लम आ सकता है तो capacity utilization में कभी problem ना आए इसलिए हम लोगो buffer maintain करना चाहिए तो बस वो buffer का inventory को लेकर variance ट्रैक करता है और किसी चीज़ पर वो variance नहीं मानता वाई because एक है throughput contribution का concept उदर उदर दूसरा concept है सारा जो बचा हुआ cost है आपका जैसे throughput contribution आता है sales minus material करके और बचा हुआ जो cost है सब को fix बना देता है operating expense सब को fix बना देता है labor variable overhead सब को बोलता है कि fix के जैसे आप अपना organization को तयार कर और उसको fix cost बना दो ठीक है so its main emphasis is on tracking variation in the size of the inventory buffer placed before the constant resource to confirm that the constraint never halted due to an inventory shortage okay अब ऐसा करने से हो सकता है आप buffer बना के रखोगे तो कभी-कभी non bottle neck को काम करने के लिए मना कर दिया जाता है कि अब तुम काम मत करना synchronous way में काम करो तो अगर मान लीजे non bottle neck department wait कर रहा है कि कब महां से signal आएगा drum buffer rope कब महां से signal आएगा तब हम लोग काम करेंगे तो उस समय आपको यहां पर क्या करना पड़ेगा इस समय आपको यहां पर worker को रोकना पड़ेगा और worker रूख जाएंगे तो efficiency variance negative हो जाएगा तो इत में रिजल्ट इन्टो नेगेटिव लेवर एफिशेंसी वेरियंस इंस दाउंस्ट्रीम प्रोसेस स्टाफ इस नॉट एक्टिवली प्रोडूजिंग अनिधिंग तो जो नॉन बॉटलनेक डिपार्टमेंटर सम्टाइम्स काम नहीं भी कर रहा होता है क्योंकि बॉ रहा हूं वेरियंस अनलिसेजने डवान्स मैनौफेक्ट्रिंग इन्वार्मेंट क्या होता है यहां पर जो और जो बहुत साथा है रोबोटिक अपरेशन जो गया है सब रोबोट बना बना के काम करें आदमी पी कम होगये वहां पर तो वहां पर वेरियंस का इनालिस और variable overhead पर जिसे मैंने खुद अपने आँखों से रिपोर्ट दिखा है पेपसी का जो फ्रूटो लेकर के डिविजन है जहां पर लेज और कुरगुरे बनता है उनका रिपोर्ट मैंने अपने अखों से दिखा है वहां पर material और variable overhead का यह variance निकालते हैं और किसी जिए इंफेसि का पार्ट बन गया बाकी सब वो लोग साल में एक बार कर लेते हैं बट मैटेरियल वेरियाबल ओवरेट पर सबसे जादा जहां पर अगर कुछ adverse आ रहा है तो उसके कारण society पर फाइदा हो रहा होगा और आपके यहां फेवरेबल आ रहा है तो society को नुकसान हो रहा होगा इसलिए वहां पर आपको standard costing ज्यादा नहीं चलता आपको non financial parameters को evaluate करने पढ़ते हैं यह जैसे यह new syllabus में हम लोग पढ़ते है value for money framework भी FM ठीक है value for money framework करके पढ़ते हैं यह लोग बात में एक अपना portion में आएगा discuss करेंगे not for profit organization के लिए तो उसमें जो जो बाते कहीं गई होती हो उसको follow करना अचाहिए अगर आप वो framework follow नहीं कर रहे हैं तो option होता है कि you should have KPIs यानि performance indicator की performance indicator for several other for several other factors which are important to run the organization okay example can be जैसे number of visits made number of hours worked you should track variance into all those also so I am not getting into deep in this lastly it is investigation of variance मैं एक बार आज यहां रोग दे रहा हूं investigation मैं चाहता हूँ थोड़ा सा fresh होके और पड़े एक साथ खाली ठूसने का मज़ा नहीं है तो अगले दिन investigation को cover up करके मैं आगे बढ़ूँगा नहीं चैप्टर में मेरा नहीं नेक्स चैप्टर का target है balance scorecard नेक्स चैप्ट मैं आपको बता दिया अगले दिन के लिए balance scorecard है और फिर benchmarking आपको कराना है हला कि मैं आज कई target में सोचा था बट सब target reshuffle हो गया है तो balance scorecard और benchmarking मुझे अगला दिन कराना है उसके बाद समय बचा तो मैं फिर traditional versus strategic cost management उठाऊंगा balance scorecard benchmarking के बाद अगला दिन traditional versus strategy cost management उठाऊंगा आपको क्या करना है आज ही standard costing का आज जितना मैंने पढ़ाया उससे related जो जो sums आपके mat में मैंने कराए हैं चाहे crash course हो आप चाहे regular course हो चाहे आप सिर्फ djb book लिए हो जो भी आपके साथ case हो तो आप उनके sums को जरूर आज ही देखके खदम करें कोई query हो तो उसको पूछ के खदम करें ठीक है तो चलिए आज हम यहाँ पर stop कर रहें आपको और कोई query है तो आप जरूर पोस्ट कर सकते हैं मैं wait करता हूं thank you चलिए अब मैं start कर रहा हूं ओके लेटर स्टार्ट अभी जो अपने पढ़ाई कर रहें इन्वेस्टिकेशन और विरियंस यह इन्वेस्टिकेशन और विरियंस हाला कि कि CMA के books में भी दिया हुआ है बट आज तक उससे question नहीं आया हुआ है ओके बट CMA new syllabus में अभी first time डाला है old syllabus में इसके उपर कोई जिक्र नहीं था और अगर मैं paper की बात करूं तो last paper जो C.A. का हुआ था November 19 में उसमें investigation को लेके एक छोटा सा calculation पूछा था investigation of variance मतलब हम लोग बोलना चाहते हैं कि variance में investigation करना यानि कि जैसे आप variance निकाल लिए और फिर अब च्छानबिन करना कि वे variance आया क्यों what are the implications of variance on your organization वो च्छानबिन करने का cost होता है उसमें एक समय जाता है उसके लिए एक team चाहिए तो उसका cost होता है तो वो cost आपको bear करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए variance वाला system लगाने के लिए organization में you have to bear implementation cost so point is whether you should bear that cost or not ठीक है so before actually understanding when we should do the investigation and whether we should bear the cost or not there are some basic things to be understood variance analysis require resources ठीक है not all variance indicate out of control situation for example आप लोग audit करने जाते है तो यू see several exceptions many times which we leave as it is on grounds of immateriality exception है बट immateriality के ground के हम लोग छोड़ देते है होता है ना तो वाई चीच बुलना चाहर है not all variance indicate out of control situation okay so next is factors to be considered before investigating before investigating into variances what are the factors to be considered one is size of variance that is the amount involved if amount is very very insignificant then you should not invest on investigation then there is type of variance whether it is adverse or favorable और इसमें एक चीच ध्यान रखना कि it's not that always we investigate into adverse variance we investigate into favorable variance also प्रिस्च्छे दिन आपको cross implication समझाया था कि अगर मेरा MPV favorable आ रहे है मतलब हम सस्ता quality का material खरीद के अपना production कर रहे तो उसमें मेरा कही न कहीं बाग में जाके लॉस हो सकता है goods भी कहीं नहीं ultimately sales contribution volume variance in negative आ जाए तो एक जगा फायदा होता तो दूसरा जगा नुकसान हो सकता है इसलिए we should always investigate both तो यहाँ में मैं लिख दे रहा हूं both must be investigated ऐसा नहीं होता कि आप खाली adverse variance को investigate करेंगे both must be investigated then cost of investigating you have to consider then pattern in variance pattern मतलब मैं आपको दिखाऊंगा भी pattern मतलब discussion होगा और pattern अगर वर्स हो रहा है धीरे धीरे दिख रहा है कि और खराब होता चला जा रहा है तो investigation mandatory हो जाता है and budgetary process sometimes we keep investigation on variance हम लोगाली variance पे ध्यान जादा देते हैं कि और यह assume कर लेते हैं कि actually गढ़वड हुआ जो हुआ actual में गढ़वड हुआ we don't challenge our budgetary setting process so we should always keep in mind कि हो सकता है budget setting ही गढ़वड हुआ हो so budgetary process भी आपको check करना चाहिए कि if it is unrealistic or uncontrollable budgetary process to be re-evaluated than the variances मतलब हर समय variance को evaluate करना ज़रूरी नहीं हो सकता आपका budget setting में problem हो जैसे budget में आप बहुत सारा वो कल पढ़ा रहा था ना आपको एक सांते standards ही रखते हैं जो समय के अनुसार change करके expose नहीं किया गया है तो budget में बहुत सारे uncontrollable factors हमेशा included रहता है इसलिए variances आते रहता है तो इससे बेटर यह ना बार-बार variance पर investigate करने से अच्छा budgetary process को change कर दें तो एक बार फिर से आप देफो factors to be considered before investigating में एक तो size यहनी amount of variance है दूसरा आपका cost of investigating है तीसरा आपका type of variance है कि वह favorable एक adverse है चौथा variance का pattern कैसा जा रहा है वर्स हो रहा है तो investigation mandatory हो जाता और पाच्छवा budgetary process है देन वी have to understand methods that help us to determine whether we should investigate or not methods means these are the methods that will help you to understand whether we should investigate or not so there are there is one rule of thumb model which is a very easy model इसी के ऊपर अभी अपना CNU syllabus में question आया था rule of thumb बोलता है कि अगर हम एक tolerance level set कर देंगे कि अगर हमारा variance सोचो 10% तक आया तो हम कुछ investigation नहीं करेंगे be it adverse, be it favorable मतलब हमारा budget अगर 1 lakh rupees है तो मेरा actual 110 हुआ या actual 90 हुआ तो उपर नीचे का tolerance level set कर देंगे तो budget से 10% उपर में भी investigation नहीं करना है और 10% नीचे में भी नहीं करना है अगर वो 10% का ceiling को cross कर जा रहा है 11% आ रहा है 15% आ रहा है या नीचे में 11-15 आ रहा है तब investigation करेंगे, rule of thumb model is saying investigate if the variance amount or percent is greater than certain limit but कौन सा variance याद रखना बोत favorable and adverse variance don't ever consider that that you should only only investigate into adverse variance both favorable and adverse variance would be investigated if your tolerance level is set and if your variances are crossing that tolerance level then you must investigate then there is statistical decision model उसमे एक probability वाला है मैं यह PB probability वाला पढ़ाई है इसको मैं दो मनिट बाद लेता हूँ पहले चार्ट को देखो statistical control chart control chart क्या बोलता है कि आप अपना यहां पर variances को plot करो जैसे day wise क्या-क्या variances आ रहे उसको plot करो यहां पर सोचो usage है यहां पर days है usage माहने usage variance है ठीक है और यहां पर आपका days है तो आपने usage variance को plot किया कि मेरा कभी क्या आ रहा है कितना रुपएगा रहा है कभी कितना रुपएगा रहा है आपने उसको plot किया now what you could see is first case में जो भी variances आ रहे हैं होके वो अपना एक range को follow कर रहे हाला कि यह जो range है इसमें calculation होता है अपर control limit और lower control limit का okay control charts statistics की दुनिया का एक अलग chapter है जिसमें अपर control limit और lower control limit का पढ़ाई होता है यह CMA वालों का syllabus में आता भी है जिसका में एक अलग से extra class देता हूं उनको अगर वो आपने extra class नहीं किया हुआ है तो आप हमारे YouTube चैनल में जाकर भी CMA extra class वोल के देख सकते हैं या फिर आपको हमारे videos में जरूर दिया वाई होगा अपर control limit और lower control limit एक calculate करने का तरीका होता है जो हमारे अभी scope of discussion में नहीं है एक्जाम में CMA में आ सकता है वो अलग से extra class में cover किया हुआ है तो मैं भी उसको यहां उठा नहीं रहा है मैं आपको जस्ट आइडिया दे रहा हूं कि यह lower control limit अबर सकता है सोचो budgeted amount आपको पता है budgeted usage आपको पता है आप actual usage को खाली plot करो डेवाइस actual usage को plot कर सकता है अगर आपका within a range आ रहा है तो को investigation की जरूरत नहीं है अगर range में से दो आइटम सोचो बाहर चला गया तो सिर्फ investigation इस दो आइटम का करना है investigation only the two above the line जो आपका range से बाहर जा रहा है उस पर investigation करेंगे कि यह क्यों जा रहा है बट एक केस बहुत यूनिक है जहां पर पैटर्न देखा जा रहे देखो अभी तक यहां पर सोचो variance अपना range में था बट अचानक से देखा जाने लगा कि यह अलग दिशा में जाए जा रहा है अलग दिशा में एक pattern बना रहा है हो सकता यह आगे जाके और उपर चला जाए और नुकसान करेगा इसलिए यहां पे आपको investigation करना बढ़ेगा investigate as pattern is indicating adversity pattern adverse के दिशा में जा रहा है बहुत high limit पे जा रहा है इसलिए investigate करो यहां पे सिर्फ दो item को investigate करो यहां पे कुछ भी investigate मत करो because वह एक limit में है और वह limit क्या होगा वह कैसे determine होगा उसके लिए stats में बहुत सरी पढ़ाई यह है ठीक है सिग्मा विग्मा को लेकर हम लोग उस पढ़ाई में नहीं जा रहे है हम लोग उसको और B is the benefits benefits that would be achieved if you actually investigate अगर आप investigate करोगे तो कुछ आपको गड़बड मिलेगा उसको आप सुधार लोगे तो benefits होगा savings होगा and P is the probability that actually that benefits will be coming to you probability of achieving that benefit अच्छा एक चीज़ वापस से सोचो ध्यान जे सोचो ए थोड़ा से technical है PB greater than C, C is the cost of investigating उसमे कोई डाउट नहीं है ठीक है B is the benefit that will be achieved if you investigate now when we investigate what happens is एक इसमेड scenario analysis होता है when we investigate okay there can be two scenario what you will see is everything is already in control there is no deviation when you have decided that I will investigate into variance I will set up a team now the team has been set up the cost has been incurred now when the team was set up what happened was everything was found in control nothing was out of control so when everything is found in control आपका जो cost of investigation हो लग गया और benefit कुछ निया आया क्योंकि सब कुछ सही था अंदर में कुछ गरबड हुआ ही नहीं और दूसरा case हो सकता है कि जब आप investigation करेंगे तो खर्चा लगया cost of investigation हो गया and scenario came as things were out of control the things were out of control then then this investigation team will actually work harder to get some benefits to save you from some losses right so investigation team का cost का वसूली का होगा जब process will be found out of control if process is found in control there is no loss there is no benefits if process is found out of control then there is some benefit right so B is the benefit that will come that will come if benefit that will come if the things go out of control okay if you are investigating and if the things are out of control then only benefits will come so now अब अपने को दो scenario मिलता है कि क्या तो सब कुछ in control होगा या तो out of control हो सकता है नो out of control और in control का probability पता किया जाता है उसके उपर भी बातचित कर लेंगे हम लोग out of control और in control का probability पता किया जाता है ओके तो generally हम लोग in control का probability पहले का तरीका का है 1- probability of in control 1- probability of in control in control की probability निकालने के तरीका है वो मैं आपको सिखा हूँगा in control निकालने का probability कैट तरीका है वो एक बार भी सिखा दोंगा आपको but out of control का probability कैसे निकलता है 1- probability of things in control ठेके एक बार पहले माइंड में framework बठाओ cost of investigation लगता है करेक्ट, cost of investigation incur करने के बाद 2 scenario हो सकता है ठीक है 2 scenario हो सकता है, क्या सब कुछ in control होगा या फिर out of control होगा करेक्ट, अगर in control होगा तो कोई benefit नहीं आएगा cost लग गया, और out of control होगा तो benefit आएगा, cost जो लगा है उससे कुछ फाइधा भी होगा right, okay सो मैं एक बार अभी इसको इतना जो समझाया इसके बेस पे एक आपको calculation समझा रहा हूँ आप देखो एक company है for example उसका cost of investigating है 6400 रुपया ध्यान से सोचो एक बार 6400 रुपया हो सकता है वो decide करेगा company कि मुझे investigation करना ही नहीं है कोस्त ऑफ नौक इन्वैस्टिकेशन का है कुछ भी नहीं है जीरो रुपीज है कंपनी डिसाइड क्या कि मुझे investigation करना ही नहीं है कोके दो सेनर्यों आगिस दो कंपनी बूलत मैं कुछ investigation करोंगा घींग कम अग sniff यह और नहीं किलने यह सब कुछ आउट आउप एटлов गा आपका investigation का cost नहीं लगा बट ये loss हो गया things went out of control उसके कारण्द नहीं ये probability मान लिजे भी दिया हुआ है 95% इन control अगर इन control रहने का 95% है तो out of control होने का probability 5% है so ultimately अपने पता लगाते हैं कि cost of not investigating करके यानि investigation नहीं किया तो मेरा net नुकसान क्या हो सकता है हम लोग इसको expected value गोलते है expected value is equal to आपने stats में पढ़ा is equal to summation xp x into p so यहाँ पर आप देखे जिरो होगा और यहाँ पर 80,000 into 5% होगा आपका 4000 और यहाँ पर कोई cost लगा ही नहीं तो actually इसका calculation ऐसे होना चाहिए जैसे 0 प्लस 0 मतलब यहाँ पे 0 लगा प्लस यह 0 है तो total cost तो 0 ही हुआ न ओके तो 0 प्लस 0 into 95% समझ मैं आपको process cost of not investigating कुछ लगा ही नहीं और in control है तो फिर कुछ cost नहीं लगा प्लस फिर 0 उपर में not investigating a cost प्लस out of control हुआ तो 80,000 into 0.05 ऐसा करके आपका amount 4000 रुपीज आया ओके मतलब अगर आप investigation नहीं करेंगे तो आपका घर से 4000 रुपया जा सकता है ओके average में 4000 जा सकता है यह stats का expected value का पढ़ाई है next cost of investigating अगर हम investigate करेंगे तो एक cost bear करना बढ़ेगा फिर पता चला सब कुछ इन control है तो इन control है तो आगे जाके तो कोई loss होगा नहीं ठीक है बट इसका probability 95% तो आपका 6400 तो लग गया तो कैसे आया देगो यहां पे 6400 प्लस 0 into 0.95 कैसे आया 6400 प्लस 0 प्लस 0 because यहां पे 0 है into 0.95 ओके अब दूसरा केस हो सकता है 6400 रुपया हमारा investigation cost लगा और सब कुछ out of control था तो out of control होने के बाद भी हमारा जो loss है वो 80,000 के जगा अभी 16,000 हो गया मतलब investigation के कारण हम लोग बहुत सारा cost बचा लिए और वो cost हमारा 16,000 रुपया हो गया तो उसका savings का probability बट 5% ही है so what is happening 6400 plus 16,000 into 0.05 so if you check this expected value is coming 7,200 so if you're not investigating the expected cost is 4,000 if you're investigating expected cost is 7,200 so the decision to be taken is you should not investigate it can be concluded that investing is not financially worthwhile अगर non-financial reason से आप सोचना चाते है तो it can be worth but financially it is not worthwhile this is how you know companies think whether we should invest in our investigation process of standard costing or not ये तरीका होता है इसको decision tree analysis बोलते है decision tree बनाया गया है ये इस तरह से decision tree बना कर हम expected value निकाल कर decision making कर रहे है कि whether we should investigate or not ठीक है हाला कि ये question आपके institute मैट में discuss किया हुआ है अभी तक आया नहीं है but मैं भी आपको discuss करके समझा दे रहा हूँ because अगर आया नहीं है तो आप तो छोड़ी देते हैं पुरा अभी कुछ तो knowledge हो गया कि हां ऐसा कुछ process in control ये कैसे आएगा probability of process in control इसको निकालने के लिए हम लोग normal distribution का सहरा लेते है normal distribution आपने सुना होगा मैंने भी बीच में एक बार और आपको बताया था normal distribution normal distribution का सहरा लेते हैं okay you we use normal distribution we use normal distribution okay in control वाला probability निकालने का तरीका है normal distribution और उसमें जैसे for instance आपको जानना है probability of time taken जैके एक्जांपल है is greater than equal to three hours when process is in control मुझे ये जानना है ठीक है मुझे ये जानना है I want to know this will be what okay so for this for this the idea is you will have to find out probability of x greater than equal to three by taking it as area of z greater than equal to is x का comparative value आएगा और x को z में change कैसे करते याद है z is equal to x minus mu by sigma तो ये mu by sigma आपको value question देगा कि आपका average value of x क्या है और standard deviation क्या है उससे z निकलेगा और फिर आप इससे एक area निकालोगे ओके तो सोचो ये area solve कर करा के मैंने एक value पकड़ा कि सोचो वो point zero two है सोचो ये point zero two है बट मैंने अभी जो सिखाया है आपको ये सिखाया है if process is in control and and there is a limit of three hours आप सोच रहे three hours से ज्यादा हमारा system time ले रहा है जबकि सब कुछ control में तो उसकी probability है point zero two okay आप investigate कब करते हो जब आपका limit से बाहर होगा but things are out of control तब benefit आएगा भू धिखो ऑखो भूब्हां सोचों सोचों मेरा process मेना मेरे को लग रहे है तीन घंडा से ज़्यादा है उसस से जादा एको लोते मेरेको मतलब तीन घंडा की कम रहे तो ठीक है मैं लकिर आफ़ दाश कर सकता हूं तीन घंडा से ज़्यादा से जादा हो तो उसका probability यह 0.02 ओके और आपको जो probability यूज करना है ठीक है आपको जो probability यूज करना है वो यूज करना होता है mainly to decide whether we should investigate or not. probability of process out of control out of control and time is greater than equal to 3 hours तो क्या होगा इसका answer क्या होगा probability of process out of control and time is greater than 3 hours और इसका answer है 1 minus probability of in control which is equal to 0.98 यह देखे मतलब अभी in control है तो probability of सिर्फ 0.02 out of control है तो probability opposite हो जाएगा मतलब हम जानना चारे वही greater than equal to 3 काई और process out of control हुआ तो greater than 3 होने का probability क्या है answer है 0.98 because in control में probability उसका 0.02 तो यह greater than equal to 3 is like your tolerance level touch कर जाएगा ठीक है या उससे आगे भी जा सकता है और सब कुछ in control है तो 0.02 और सब कुछ out of control है तो उसका probability हो जाएगा 0.98 तो यह वाला जो probability है यह probability actually हम लोगों के काम में आता है यहाँ पर अब दिखें हैं यहाँ पर क्या लिखा है मैंने probability that the process is out of control is equal to 1 minus probability of in control आप ऐसे भी लिख सकते है probability that the process is out of control as well as out of specification out of control भी as well as out of specification भी probability that the process is out of control as well as out of specification दोनों condition meet होना चाहँ है क्योंकि specification पर नहीं होगा तो हम investigation करेंगे ही क्यों हम तो अपने रिमिट में रहे गाए तो हमें investigation करना भी नहीं और specification पार होगे और process out of control है out of control क्यों सोच रहे है because जब तक out of control नहीं होगा हमारे पास benefit नहीं आएगा within control में कोई savings होता नहीं out of control होगा तभी तो investigation करने का benefit आएगा right so आपको अब सोचना कैसे है सोचो कि मान लो आपका cost of investigation है 100 rupees benefit आने का chance है जितना मतलब benefit आप ला सकते हो benefit ला सकते हो अगर सब चीज out of control हुआ तो वो है 1000 rupees ठीक है so question पूछा जा रहा है बताओ minimum probability क्या होना चाहिए out of control होने का कि आपको investigation का कोई फायदा मिलेगा investigation का cost 100 investigation का benefit 1000 rupees प्या है और benefit कब आएगा जब सब कुछ हाथ से गया वा होगा out of control होगा तो ये पूछा जा रहा है what would be the minimum probability that out of control situation should have in order to justify any investigation investigation को justify करने के लिए minimum probability क्या होना चाहिए तो इसी equation से निकल जाएगा आपका it is C by B thank you Siddharth and Duma 100 by 1000 it is equal to 0.1 so कम से कम 0.1 chance होना चाहिए out of control होनेगा तो अगर question बोलता है 0.25 chance है तो बिलकुल investigate करो और ऐसे भी तोच सकता है जिसे P into B is like the net benefit it's like you can understand it like this benefit should be greater than cost and benefit since certainty is not there that benefit will come इसलिए P into B से net benefit पता कर रहे है expected benefit पता कर रहे है which is P into B okay P into B is indicating expected benefit okay so अगर मैं बोलता हूँ मेरा process का out of control हने का chance 25% है तो benefit कितना हो सकता है 1000 rupees into 25% 250 rupees का benefit हो सकता है and cost कितना है 100 rupees है so I should investigate benefit is more than the cost investigate only if benefit is more than the cost ठीक है और probability कैसे निकलेगा ये जैसे ये तो एक और तरीका probability का बताया और एक तरीका मैंने क्या बताया कि आप 1- probability of in control कर सकता है और in control का probability normal distribution के मदद से निकलता है in control का probability normal distribution के मदद से निकलता है उससे जो answer है उससे आप out of control का probability निकाल दोगे और वह out of control का probability use करके आप decision लोगे investigate करना है कि नहीं करना है अरे कुछ नहीं तो idea के लिए rule of thumb model तो याद रखो कुछ नहीं तो idea के लिए एकदम simple ये equation तो याद रखो जम तभी इन्वेस्टिगेट करेंगे जब benefit greater than cost होगा और benefit कुछ नहीं तो ये तो याद रखो कि since benefit यहाँ पर certain नहीं है इसलिए probability into benefit लेना है probability कौन सा लेना है वो in control का दिया तो वो नहीं लेना आपको अमेशा out of control का probability लेना है ठीक है तो यहीं एवर सापका investigation of variance whether investigation in standard costing is justified or not you have to find cost of investigating find cost of not investigating and compare तो यह एक example से हमने cover up कर लिया आपको probability भी निकालना सिखा दिया आप एक बार अपना institute mat CA वाले specifically एक बार गुमा के देख सकते है standard costing के last में इस अब आपको मिलेगा मैंने बहुत simplify करके आपको समझा दिया investigation में खाली यह याद रखना है कि मुझे दोनों investigate करना है चाहे वो favorable हो चाहे वो adverse हो सिर्फ और सिर्फ adverse variance को investigate नहीं करना है और जो last अभी November 19 का paper आया उसमें जो standard costing का question है बहुत यह असान सा question था उसको एक बार आज ही करके खतम कर देना है ओके so with this from my side standard costing is over ओके मेरे तरफ से यहाँ पर standard costing खतम हो गया ओके चलिया आप लोग साथ में आजाईए go live button दबाईए और साथ में आजाईए I will start with new chapter balance scorecard चलिया आप लोग साथ में आजाईए अच्छा देर वेर सम questions in previous section John Wick का शिराज का John Wick is asking these are two independent situation why to add together in total expected cost now this your question is indicating that you have you might not have you might not remember the concepts of statistics now so अभी आप एक बार ऐसी सोच लो कि यह बस ऐसी होता है दो independent situation है और दोनों mutually exclusive situation है, mutually exclusive situation में probability को add करते ही यह basic है mathematics का statistics का, तो मैं अभी उसका वाही पे तो नहीं जा सकता है, बस आपको basic rule बता सकता हूँ ओके शिराज ने कहा out of control को फिर से बताईए आप out of control मैंने आपको simple सा बता दिया, वापस repeat भी कर दिया है आपका काम हो गया होगा ओके, चलिए now come to this new chapter balanced scorecard balanced scorecard CMA में यह chapter SPM में है SPM CMA में यह chapter SPM में है और CA के लिए यह chapter बहुत important है new syllabus के लिए specifically old syllabus के लिए इससे आप एक छोटा सा question 4-6 mark का पकड़ सकते हैं और CA new syllabus में इससे आप 8 mark तक का question भी assume कर सकते हैं जो किसी भी chapter के साथ merge करके भी पूछा जा सकता है now let us understand ठीक है क्या है ये what is this about बहुत interesting concept है world में सबसे ज़्यादा अभी एक survey हुआ था कि management accounting का जितना भी tools है techniques है उसमें सबसे ज़्यादा high usage पर कौन सा technique use किया जाता है तो उसका survey में आया था balance scorecard balance scorecard अभी world में सबसे ज़्यादा यूज होता है among all the management accounting techniques that you learn okay हमारे कुछ students है अभी हाल में CA बने वो swiggy में chief strategist और you know controllers in finance ऐसा कुछ position होल्ड करते हैं तो उन्होंने बताया चला के कि सर जो पढ़ाते हैं आप वो सारा का सारा हम लोग actually use करते हैं आपका जो पढ़ाया हुआ चीज़े वो बहुत सारा चीज़े भी relate भी होता है क्योंकि हम लोग office में इस पर काम करते हैं हम लोग office में balance scorecard बनता है तुम लोग देखा तो हम लोग को लगा कि अच्छा सर ने जो पढ़ाया हो वाकई में हकीकत भी है तो वेरी फ्यू पीपल उज्यूली गेट चांस तो अच्छे लिए अप्लिकेशन आफ देखा देखा बड़ा इंट्रेस्टिंग होता है देन यार स्टेरियो टाइप एक्सेशन और आडिटिंग वर्क यह बड़ा इंट्रेस्टिंग होता है हमेशा डाइनमिक होता है ठीक एचली आने एनिवेज बैलेंस स्कूर कार्ड बैलेंस स्कूर कार्ड में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं बैलेंस स्कूर कार्ड में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं let us understand what is it about companies हमेशा performance measurement के लिए finance angle पे ही नजर डाले रखती थी companies हमेशा performance measurement के लिए finance के उपर ही नजर डाले रखती थी और यही obvious है सब ऐसा ही करते है finance ही तो end है ना ultimate result हमें जो चाहिए वो तो finance ही चाहिए, business कर रहे तो finance के लिए ही कर रहे हैं, profit के लिए ही कर रहे हैं, सो, ऐसा देखा जाने लगा, एक समय में, कि जो वो चीज के पीछे हम भागते हैं, न वो चीज हमें मिलती नहीं है, मlorब हम finance को chase कर रहे हैं, तो हमें finance मिल नहीं रहा, क्योंकि जैसे finance के पीछे पढ़ रहे हैं सब कोई हमारे से anti हो रहे हैं कि इनको तो finance चाहिए देखो एक simple सा understanding है आपको क्या लगता है मैं SJC में CA बनने के बाद CS बनने के बाद जिनों सीमा का डिगरी ले लिया ये सब करने के बाद मैं पढ़ा क्यों रहा हूं मैं क्यों पढ़ा रहा हूं करेक्ट आइडिया इस जय लक्षमी माता ओविसली ये लाइफ का गोल होता है primary goal है primary goal है secondary goal नहीं है primary goal है companies तो बनती है इसी लिए profit making organization बोल कर तो वो तो कामी यह उनका profit चाहिए finance चाहिए अब मैं finance के लिए काम करूँ न तो सारे बच्चे आप लोग मेरे अगेंस्ट में खड़े हो जाओगे और बोलोगे सर को तो खाली कमाने का पड़ा है कई बार होता है बच्चे अग्रीवड हो जाते हैं को छोटे से policy को सुनकर ठीक है तो वो तुरंद बड़े-बड़े message भी लिख देते हैं सर आप लोग जैसा institute से यह उमीद नहीं था कि आपको सिर्फ profit motive है आपका आपका सिर्फ कमाने का motive है बच्चों लोगों को लूटने का motive है ये सब dialogue बोल देते हैं आप I'm very disappointed sir ये सब बोल देते हैं ठीक है फिर मुझे उस matter में interfere करके उनको समझाना पड़ता है कि हमारा motive actually क्य जाते हैं और थंडे दिमाग से सोचोगे तो motive तो वही है अंदर की बात ही वही है है तो balance scorecard हमारा वही approach को बदल रहा है वो बोल रहा है you should not lead finance finance is of course the backbone of the system but what you should lead in your organization is non-financial motives अगर आप non-financial को lead करोगे तो finance आपके पिछे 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 अपने आप आएगा and उससे आपका जितना तरह का stakeholders है वो बहुत satisfied महसूस करेगा ठीक है चाहे वो customer हो चाहे वो employees हो चाहे वो आपके और partners हो suppliers हो या फिर of course end में आपके shareholders हो stakeholder को satisfy करेगा अगर आप non-financial motive को lead करोगे तो ठीक है अंदर की बात यहीं होती है कि हम सब finance चाहते हैं यही primary goal है but finance finance के पीछे न भागो भागो तो non finance के पीछे भागो रंचोड़ दास क्या कहना तार बाबा रंचोड़ दास क्या कहे थे सफलता पाने के लिए क्या करो कामयाब बनो नहीं काबिल बनो काबिल बनो तो सफलता जख मारके कामयाबी जख मारके आपके पीछे पीछे आएगी तो काबिलियत बनेगी आपकी non financial को follow करके आप उस पे काम करिए finance अपने आप आएगा ठीक है तो इसको और अच्छे से समझने के लिए हम लोग थोड़ा सा और explore करें कुछ terminologies को there are two terms one is CSF another is KPI CSF का full form होता है critical success factor जिसको नहीं पता हो आप यह लिख लिजे full form नहीं पता है तो what is it critical success factor KPI is key performance indicator what is KPI key performance indicator now every organization में उसका अपना एक vision है चाहे वो finance driven हो या वो non finance driven हो उसका एक vision है vision को पाने के लिए बहुत सारा छोटा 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 mission है यह सब आपको पता ही है पढ़ते ही है हम लोग strategic management में सब basic जाना हुआ है vision है और छोटा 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 mission है okay vision usually अपने क्या बोलते है non financial होता है non measurable होता है but mission हमारा measurable होता है mission is what mission is measurable mission को हमने quantify करते हैं तो हमारा कहना है कि आपके जो mission है वो तभी आप achieve कर सकते हो provided you work on certain factors which are very very critical critical means very very important if you don't work on those factors you would not be able to achieve your mission ठीक है तो अब वो क्या-क्या factors होंगे वो industry determine करता है या फिर consumer taste determine करता है या फिर competitive strategy से पता चलता है कभी environmental influence होता है कभी temporary influence होता है जिसे मैं आपको example देता हूँ ठीक है जिसे मुझे आज से 6-7 साल पहले ऐसा महसूस हुआ था एक CA में culture आया था seven years ago कि हर class की recording होगी video backup चलेगी बच्चा miss कर गया तो उसको अगला backup class मिलना चाहिए तो उस समय हम लोग अपने class को record नहीं करते थे हम लोग बोलते थे backup चाहिए तो हम दूसरे बैट चला देंगे उसमें live में आप आगे पढ़ लीजेगा बट बच्चे को वेको था fascination कि मुझे तो video ही करना है ठीक है तो उसमझ में क्या आने लगा कि video वो आएगा कि नहीं आएगा वो बात का चीज़ है उसको admission लेने के समय वीडेओ के ऊपर ध्यान देना है कि उसको पता लगाना है कि वीडेओ मिलेगा कि नहीं मिलेगा बस और कुछ नहीं मतलब है तो उ यह हमने वह success factor पर काम करना शुरू किया उसके बिना admission नहीं हो रहे थे subsequently अब जो जमाना change हुआ तो फिर पता चला कि आपको pen drive में आना ही पड़ेगा तो वरना ये बच्चे लोग कैसे अपने classes को करेंगे वीडियो slots जो खुलते हैं उसमें भी उनका मिस हो जाता है तो घर पे बैठके कर लेंगे तो pen drive classes एक success factor था और अभी आज के जमाने में अभी जैसे एक environmental influence है pandemic के जमाने में मैंने कई सारे coaching center के बारे में सुना वो बंद हो गए पूरे क्योंकि मार्च से मान लीजिए पूरा lockdown है यदी तो मार्च से लेकर अभी तक में कोई business ही नहीं हुआ वो पूरे बंद क्योंकि students जा नहीं रहे और उनका कोई यह से recording नहीं तो video recording नहीं है setup नहीं है तो class करे कैसे जो कर वारे थोड़ा बहुत हो zoom meeting से कर वारे तो उसमें उनको उतना comfort भी नहीं आ रहा बिकॉस है वी चुटेट नहीं है so now their success factor is to have the recording system to have the pen drive classes to have their mobile app also because without that they will not be able to survive will not be able to continue so these are some critical success factors if you don't work upon them your business would not continue further your mission would not be achieved so in my case I felt that this all pen drive and all app and all are already existing okay we are already having our app based classes and pen drive based classes now what next we can do we can next do is our live streaming we can interact live with students so those students are chunk of students who have confidence only in live classes so we have to get them that is our success factor that is becoming critical for us so we started working on that so मैंने एक्जाम्पल दिया आपको अपने से जुडा हुआ कोचिंग से जुडा हुआ क्योंकि आप उसको फट से रिलेट कर सकते हो ऐसे अभी जैसे आप और भी सिनेरियो स्पेसिफिक सोचोगे कि जैसे फूर इंस्टेंस मान लीजे एक क्रिटिकल सक्सेस फैक्टर में आपका कोई रेस्टरॉंट है रास्ते का रेस्टरॉंट था स जैसा था वो बुलता था यह सब क्या स्विगी विगी से टाइफ करते हैं सब अपना नाम लिगाते हैं उनको भी कमिशन देते हैं सबसे क्या होगा आपने तो ऐसी गुरा का जाते हैं but time was you know even the most premium restaurants also were tying up with them most premium restaurants were tying up with them but these small restaurant owners they were not tying up with them because they were feeling कि यह सबसे क्या होगा सब चलता है ऐ but now they are forced to do that otherwise they will not be able to survive if they have their loyal customers they are forced to do that these are some success factors so success factors are basically those area of work that you have to undertake in your organization which will help you to achieve your mission and gradually the vision okay so CSF are vital areas where things go right for the business in order to achieve their strategic objectives vital areas जो आपको objective अचीव कराने में help करेगा ठीक है जैसे हमारे एक दोस्त का example आया जैसे सर देखे मूवीज आजकल थेटर में अपने रिलीज होके थेटर में रिलीज नहीं होके यह जो streaming movies बन गई है Netflix में आ रही है Amazon में आ रही है यह एक नया नया success factor का बात आ गया अब बड़े बड़े production houses जो हैं वो movie के लिए Inox पे depend होते तर अब नहीं होंगे तो नहीं वोट विलापन इस वेरी सून में भी Inox in order to survive in future their success factor has become कि हम यह physical movie theater को अब बंद करके हम कैसे हम भी streaming में आ जाए You know future is it has to start investing on this streaming service otherwise the business will be gone completely now So this is a critical success factor if you don't work upon it you will not actually achieve your objective It is not that you should have to work on each and every factor we are saying only critical factor you have to identify which is most critical and then you have to work upon that इस इस तरीका से आप अपना सक्सेस फेक्टर पता कर सकते हैं जा कि आपने इंडस्ट्री स्ट्रक्चर देखिए अपका इंडस्ट्री कैसे अपरेट करता है जैसे इंडस्ट एक्जामपल कार डिलर्शिप कार डिलर्शिप नेटवर्क बिना एक आटो मोबाइल कमनी कभी भी सक्सेस्फुल नहीं हो सकता जैसे गाड़ी अगर लॉंच करना है एक नया कमपनी है जिसको गाड़ी लॉंच करना है जैसे इसे किया का सेल्टोस आया यह भी मौरिस गारज का गाड़ी इंडिया में लॉंच हुआ यह लोग को लॉंच करने के पहले अपने आपको सक्सेस्फुल बनाने के पहले एक बढ़ियां डिलर्शिप नेटवर्क बनाना पड़ेगा और दूसरा एस वेल एस डिलर्स को यह भी बोलना होगा कि आप सर्विस सेंटर भी खोलोगे यह दो चीछ ज़िए सबसे पहले नहीं सेट अप किया तो आपकी कायगाड़ी कितनी भी अच्छी हो लोग खरीदेंगे कैसे सो कार डिलर्शिप नेटवर्क इस अ प्राइमरी सक्सेस फैक्टर इन सक्सेस ऑफ दाट ओटो मोबाल इंडस्ट्री सेकेंड कॉम्प्रिटिव स्ट्राटेजी जैसे मेनी टाइम्स आप जो प्रोड़क लेके आ रहो वो कॉम्प्रिटर जैसा ही है तो आपका प्रोड़क कोई क्यों खरी देगा तो कॉम्प्रिटिव स्ट्राटेजी के इस आप से बोले तो डिफरेंसेशन की बात आती है तो यू हाव तो डू सम डिफरेंसेशन अदर्वाइस विल में नाट सक्सीड वाई विल कॉम्प्रिटर बाया प्रोड़क्त फर इंस्टेंस सोचिए मेरे से पूछा जा सकता है कि कोई मेरे से आता है कभी स्टूडेंस आते है फर इंस्टेंस तो लेट में गिव यान एक्जांपल फुर्दर हाव दू आइक हाव आई काउंसल देम मेरे पास कभी स्टूडेंस आते हों बोलते सर अब मैं सीय बन गया मुझे एकाउंट से पढ़ाना है सर बहुत बहुत अच्छा आपने अपना प्यूचर सोचा है पढ़ाना इस गुट टिंग और देर इस नो लिमिट हीर आलसो तो यार अर्निंग्स एस वेल एस यूर रेक्रगनेशन एंड एवरिटिंग इस देर नौ मैं यही पूछता हूं कि आप जो पढ़ा रहे हो वो क्या एक्स्क्लूजिव आप भी पढ़ा रहे हो पुरे इंडिया में कि और भी लोग पढ़ा रहे हैं और बहुत लोग पढ़ा रहे हैं तो मेरा क्वेश्चिन यहीं कि आप से लोग पढ़ने क्यों आएंगे वाई विल एनिवन कम तो स्टेडी फ्रम यू बस यहीं पर जवाब खतम हो जाता है ठीक है तो इसी को बोलते है डिफ्रेंसेशन डिफ्रेंसेशन का मतलब क्या है कि वाई विल कंजूमर प्रेफर यॉर प्रोड़क्ट रादर दन कॉम्टिटर्स प्रोड़क्ट तो वो डिफ्रेंसेशन के क्या पॉइंट्स होंगे वो आपको नोट डाउन करने पढ़ता है उस पर काम करना पड़ता है और फिर आपका आगे का काम बनता है it's not always you know differentiation में competitors के against में ऐसा नहीं होता है कि product का feature ही differentiate करता है जैसे मैं आपको costing पढ़ा रहा हूं तो मैं ये थोड़ी बोलता है कि मैं India का best पढ़ा रहा हूं और भी बहुत अच्छे-च्छे of teaching or the features of teaching it's because of all sort of infrastructure that we are having it's not just about the teaching I am having a setup where I am recording I am having a setup where I am doing live streaming I am having a setup where I am able to reach to several cities so I have a setup we have a battery of franchises who are promoting our courses so that setup is required those points differentiate why you would be chosen over the competitors product okay third आ रहा है environmental influence third आ रहा है environmental influence environmental influence क्या है कि जैसे कि आप देखें environmental facts का मतलब होता है अगर आपका business में fuel पे आपका dependency है और fuel का cost बढ़े जा रहा है तो you have to manage that cost otherwise you will not be able to sustain the business okay environmental facts का मतलब क्या है कि यदी आपका business कोई एक ऐसे item of cost dependent है जिससे आपका margin effect हो जाता है तो current scenario के साब से तो उसका मार वो item का you know cost और ज्यादा भड़ रहा है तो आपको उसको कम करना पड़ेगा कि असी तरीके से temporary influence मतलब जैसे की for instance समझ लीजे कोई आपने कोई product बनाया और product बनाया और उस वह faulty product है पता चल गया तो आपको फटा फट वह faulty को cover up करना पड़ेगा वरना आपका business खतम जैसे निसले के साथ हुआ कि उसका maggie को लेके बड़ा news बन गया तो faulty अगर है अब है कि नहीं है वह बाद में explain होगा बर इतना बड़ा news बन गया तो उसको फटा फट manage करना पड़ेगा कैसे की जल से जल सारे distributors को बोलना होगा कि वापस मंगा लो retailers को बोलना होगा वापस मंगा लो reimburse कर दो जो loss होगा मेरा we will tackle that तो वो एक temporary कुछ influence होता है जिसके कारण आपको कुछ उस समय के हिसाब से once in a lifetime वाला scenario feel करना पड़ता है that is product recalls example यह product recall recall मतलब अगर product faulty है तो आप customer से मंगाते हो वापस कि चलो मुझे दे दो आपको reimbursement मिल जागा या मैं tick करके दोंगा और उसी तरह से एक और होता है कभी-कभी जो managers होते है हमारे उनका भी अपना management का business style होता है उसका अपना business करने का तरीका होता है कि वो कोई manager होता है जो cost sensitive होत तो उसके लिए success factor cost हो जाता है कोई manager होता है जो quality conscious होता है तो quality के ऊपर काम करता है cost की उतना परवा नहीं करता है कोई manager होता है जो customer sensitive होता है तो customer service के लिए बहुत कुछ करता है cost की परवा नहीं करता तो depend करता है सबका अपना-पना style होता है business करने का उसके उपर भी यह depend करता है So these are the ways how you determine your CSF Now CSF से actually हमें पता चलता है कि हमें क्या चीज़ पर काम करना है what we should work upon next is KPI next is KPI KPI क्या है what is KPI KPI is आप जो भी काम करने का सोच रहे हो हम लोग बोल रहे हैं कि अगर आप उसको measure नहीं करोगे तो वो होगा नहीं जिसे मैं यदि बोलू कि मुझे customer responsiveness बढ़ाना है तो measure करना पड़ेगा responsiveness को अगर आप measure नहीं करोगे तो वो काम होगा नहीं एक theory कहते हैं लोग दुनिया में what gets measured gets done जो भी चीज़ को आप measure कर सकते हो तो वो काम हो ही सकता है जैसे आप बोलते हो ना मैं पढ़ाई नहीं कर पा रहा हूँ तो पढ़ाई करना आपके लिए critical success factor है आप पढ़ाई नहीं करोगे तो आपके जिंदीगी का आपना goals के लिए कैसे aligned होगे तो पढ़ाई करना आपके लिए success factor है but if you are not able to measure whether you are able to do study or not how will you actually ensure कि आपका काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो आपको measure करना पढ़ेगा measure करने के लिए maybe hours of study per day that is a measurement whatever measurement you do that should be obviously aligned to your achievement of success factor उससे success factor achieve होना चाहिए but measure करने से हम लोग बोलते हैं कि आप जो सोचते हो वो काम हो जाता है तो KPI क्या करता है एक आपका success factor को measure करने के लिए एक तरीका बताता है जिसको आप number से measure कर सकते हैं ठीक है जैसे car dealership network मेरे लिए अगर successful होने का एक factor है तो मैं ऐसे measure करूँगा number of dealers in the country तो ये मेरा measurement है number of dealers एक measurement का tool है जिससे मैं पता लगाऊँगा कि मुझे मेरे success factor पर काम करना आया कि नहीं आया जैसे for instance समझो इसके लिए target value भी होता है एक actual value भी होता है जैसे हम लोग एक target लेते हैं कि हम लोग number of dealership network year end तक ले जाएंगे 500 और actual में फिर क्या हुआ हम चेक करेंगे कि 500 टू हुआ कि 490 हुआ तो difference क्यों आया उसका फिर investigation होगा अब कहीं न कहीं investigation वाला काम अभी भी है वो variance analysis अभी भी है but variance वाला क्या था कुछ defined तरीका था MPV, MUV यहां पर कुछ भी defined नहीं है यहां यह कह रहे हैं कि जो आपका organization का need है उसके हिसाब से आप उसको KPI set करो और उसको measure करो और उसको फिर अपना variance analysis का part में भी ले के आओ ठीक है वैसी समझो मेरे को यह सोचना है कि मेरा operating cost business का बहुत बढ़ रहा है मेरे को उसके ओपर काम करना है तो measurable बनाने के लिए I will take KPI as operating cost ratio on sales operating cost ratio on sales तो यह measurable चीज़े तो इसका formula से मैं operating cost expense ratio मान लिज़े 30% पता गया तो यह मेरा operating cost का ratio है 30% now I have to control it so मेरा target होगा कि यह 30% से 25% चला जाना चाहिए तो यह end में मैं देखुँँगा कि मेरा 25 गया कि नहीं गया नहीं गया तो क्यों गया गया तो क्यों गया इस अपका investigation होगा so आपका जो KPI है उसका काम क्या है वो CSF को actually achieve करवाने पर help करता है essential to achievement of strategy since what gets measured gets done CSF आपका goal जो long term का है उसको achieve कराएगा और KPI CSF को achieve कराएगा और KPI को पता करने का एक तरीका है smart smart का full form बताने का ज़रुरत नहीं होता है आपको सबको पता होता है S for specific, M for measurable, A for achievable R for realistic, ठीक है achievable का spelling आप टिक कर लीजेगा achievable, R for realistic, T for time bound तो these are basically the five tools by which you can fix your KPI time bound भी हो सकता है time bound मतलब एक साल में की एक मैने में realistic और element मतलब उसी चीज़ पर काम करो जो actually आपके लिए important है जो आपका success factor को drive करेगा उसी चीज़ को measure करो जो success factor से connected हो हर किसी चीज़ को measure मत करो ठीक है A for achievable मतलब ऐसा ही targets उसमें set करना जो achievable हो जैसे मैं operating expense का बोला न कि 30% है तो मैं target ले रहा हूँ कि 25 कर दूँगा आप बोलो कि target ले लो सीधा 10% करने का तो वो unachievable हो जाएगा theoretical हो जाएगा तो theoretical targets मतलब लेना achievable target लेना measurable मतलब उसको quantify करना और specific मतलब exactly ऐसे नहीं बोलना कि expense ratio को कम करना है कौन सा expense specifically बोलो तो operating expense operating expense में भी क्या क्या expense आएगा उसको भी specifically define करो कि these would be the definition of items included in the operating expense or definition of the operating expense ऐसे आपको पूरा specify करके अपना KPI set करना है so if CSF represents what your KPI represents how तो इसको आप अच्छे से अगर set कर ले तो माइंड में CSF KPI तो balance scorecard आपके लिए बहुत easy हो जाता है the most important is CSF and KPI यह basic outlook है okay मैं अपने कुछ और students से हल फिलाल में भी बात करा था जिस अब जो lockdown period था उसमें कई सारे students को touch किया तो एक student है हमारे वो South Africa में Nigeria में काम करते हैं तो उन्होंने बताया कि sir मैं London based company में affiliated हूँ वहाँ पर और वहाँ पर जो काम होता है हम लोगों का वो सारा का सारा यह KPI based है मतलब हम लोगों के हर department का हर एक जो head है सबका अपना-पना KPI set किया हुआ है और वो KPI कहीं न कहीं connected है CSF से तो एक CSF को पाने के लिए हो सकता है multiple KPIs हो ऐसा नहीं होता कि एक CSF का एक ही KPI होता है जिसे मेरा CSF है मान लिजे customer satisfaction तो उसको पाने के लिए मेरे को multiple KPIs बनाना पढ़ सकता है और उस पे मेरे को काम करना पढ़ेगा तो वो KPI का फिर हम लोग एक target लेते हैं और हम लोग हर महीना का meeting में और quarterly meeting में उसको review करते हैं कि हम वो target को पा रहे हैं कि नहीं पा पा रहे हैं and accordingly हम लोग अपने work को आगे बढ़ाते रहते business का goal आगे set करते रहते हैं so this is how we work so this is very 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 largely used concept nowadays across the world CSF and KPI now अब आ रहा है इसी का पूरा structuring in the form of balance scorecard तो balance scorecard पहले कह रहा है कि आप finance के पीछे ना भागो आप non finance के उपर भी ध्यान दो जिससे आपके सारे stakeholders खुश रहेंगे so finance से shareholder खुश होता है other stakeholder में customer भी है other stakeholder में आपका employees भी है ठीक है तो customer और employees को भी खुश रखने का कुछ न कुछ सोचो customer और employees को भी खुश रखने का कुछ न कुछ सोचो finance के साथ non finance पे काम करो non finance में 3 area उन्होंने बताया है पहला area बताया है customer दूसरा बताया है internal business और processes third उन्होंने बताया है learning and growth and innovation ठीक है फिर से सुन लीजे first है finance उसको छोड़ दीजे second आपका non finance non finance में first है और normally second है customer, third है आपका internal business and process और fourth है आपका learning and growth and innovation सो इनका कहना है कि यह जो non finance वाले benefits हैं उसका benefits long term में आता है financial short term outlook होता है तो finance short term में आज आपको benefit देगा कल देगा परसो देगा जिसे हो सकता है आपका भी perspective अभी मेरे साथ कैसे जुड़ा हो सकता है finance मतलब आप बोल रहे सिर्फ exam का बताई इतना ग्यान क्यों दे रहे मेरे को मेरे को सिर्फ exam पास करना और मेरे को कोई मतलब नहीं है तो आपका goal क्या है motive क्या है short term का motive है और दूसर होता है आपका perspective हो सकता है नहीं सर आप मुझे बताइए सब real world में कैसे apply होता है कम से कम कुछ सीखा तो ऐसे तो सीखे कि उसको आगे जाके जिन्दगी में apply भी कर सकें तो application oriented के लिए आप समय ज़्यादा देना चाहते है mind आपका वहाँ ज़्यादा चलता है तो आप non financial को importance है जिसका benefit immediately नहीं आएगा जिसका benefit जिन्दगी भर आते रहेगा long term में आते रहेगा तो वैसी company को हम लोग सिखा रहे है finance है non-finance है okay so non-finance में क्या-क्या चीज है ध्यान से वापस सुन ले आप देखिए एक है customer perspective फिर internal business okay innovation को कभी-कभी हम learning and growth के साथ भी रख सकते हैं और कभी-कभी हम चाहे तो innovation को internal business के साथ भी बोल सकते है उसमें कोई problem नहीं है मैंने देखा है कि even Robert Kaplan जो इसके founder मैंने नाम लिखा हुआ यहाँ पर doctor Robert Kaplan इनका interview में भी वो कभी innovation को learning and growth के साथ बोल देते हैं तो कभी internal business के साथ बोल देते हैं ठीक है so this four dimension acknowledge the interest of shareholders customers and employees taking into account of both long term and short term goals short term goal is usually the finance and long term goal are other non-financial things so next is the format of balance scorecard format क्या है balance scorecard का इसमें एक sequence है सबसे पहले हमेशे याद रखना finance ही होगा second number पर customer ही होगा यह sequence है third पर internal business होगा fourth पर learning and growth होगा आप अपना jumbling नहीं करना exam में पैला finance फिर customer फिर internal business फिर learning and growth innovation आप चाहो तो internal business के साथ रखो या learning and growth के साथ रखो कोई problem नहीं है ठीक है now finance के अंदर आपको फिर उसके CSF सोचने पड़ेंगे और हर एक CSF का KPI होगा ठीक है एक perspective में multiple CSF हो सकते है finance में multiple CSF हो सकते है और एक CSF में multiple KPIs भी हो सकते हैं okay so एक example के लिए मैंने ये table बना दिया है इसको एक बार चेश्टा करेगा कि आप याद ही कर लें just try to remember all the entire stuff of this because whatever is being given here can be used mostly in all the questions extended तरीका से आप कोई भी question में इसके सारी बातों को use कर सकते हो so financial में objective हो सकता है improving shareholders wealth जिसके लिए आप KPI ले सकता है ROC जिसके लिए और भी KPIs हो सकता है EPS ले सकता है you can take several things EPS also can be taken MPS can be taken P ratio can be taken but I have given one example ROC then another objective can be capturing market share to market share पता करने के लिए आप sales volume ले सकते हो customer को satisfy करना है उसका perspective से on time deliveries चाहिए customer को तो number of on time deliveries आप ऐसे 6 सोच सकते हो या फिर number of failures in on time delivery ऐसे भी सोच सकते हो तो accordingly आप अपना KPI सेट करोगे customer satisfaction आया की नहीं आया उसके लिए number of complaints internal business and innovation में कितना process improve हुआ process improvement के बारे में सोच रहे है तो number of rejection setup time क्या लग रहा है increase product portfolio product portfolio मतलब variety of products आप बनाना चाहते हो तो कितना number of products आपने category में add किया then learning and growth मतलब employees का learning and growth employees को learn कराओ और grow कराओ खुद का growth का बात नहीं हो रहा है एक employee की capabilities बढ़ाना है ठीक है दूसरा आपका organization में जो infrastructure है system वो system को बढ़ाना है उससे भी growth आता है उससे employee को भी ability मिलती है काम करने की और तीसरा organization का culture उसको भी settle करना है जिससे की employee motivated way में काम करे culture rules procedure सब कुछ learning and growth में तीन चीज़ पर काम होता है मैं बात में दिखाऊंगो है अपने notes में एक है आपका employee की capability यानि उसके skills बढ़ाईए उनको training दीजिए उनको आपस में भाई-चारा सिखाईए इस पर team spirit सिखाईए दूसरा आपका employee का काम करने का जो उसका tools है equipment है system है आपका office का work environment है वो सब पर काम करिए तीसरा है आपका rules procedure custom culture यह सब कैसा है कि senior से junior कैसे बात करेगा एक department में दूसरा department में कैसे deal करेगा वो उसको कैसे help करेगा उसका आप बात्चित करने का तरीगा क्या होगा उसका documentation कैसे होगा कौन किस से क्या कर सकता है नहीं कर सकता है यह सब define कर दीजी that is learning and growth का part तो learning and growth में employee retention का अगर आपको एक objective मिला है तो labor turnover rate आप चेक करो या फिर आप ऐसे भी पूल सको number of employees leaving the organization employee motivation and growth पर काम करना है तो number of training sessions पर आप काम करो ठीक है कितना आपने उनको training दिया तो ऐसे कई सारे KPIs बनते हैं यह एक example के लिए मैंने जो लिखा है यहां पर यह mostly हर सम्में यूज हो जाते हैं इसलिए मैंने यह वाला लिखा है चुन-चुन के बाकी और भी बहुत सरे KPIs होते जो पढ़ने से समझ में आ जाते हैं कि वो कहां से कहां relate होगा four perspectives के बारे में सबसे पहला finance ही है finance क्योंकि हमारा बेस है backbone है इसके बिना हम लोग एक मिनट भी नहीं चल सकते तो finance सबसे पहले सोचना चाहिए यही हमारा profit making organization का basics है profit making organization का basics ही यह है कि हमें finance सबसे पहले सोचना चाहिए so financial performance क्या करता है यह आपका target set करेगा कि आपको finance में कहां तक पहुचना है और उसको पाने के लिए फिर बाकी सारे perspectives को align करता है क्योंकि कोई भी चीज पर काम करेंगे तो point है कि जैसे customer के लिए काम करना या फिर internal business पर काम करना या फिर आपको learning and growth के लिए काम करना बाकी सारे perspective में काम करने के लिए ultimately फिर से finance चाहिए ठीक है बहुत सारे बड़े organization तभी यह सब कर पाते क्योंकि उनका finance strong है चोटे organization में जाके आप समझाओगे जैसे माल लीजिए अपने घर में पिताजी का दुकान है उनको समझाईए balance scorecard का concept तो बोलेंगे रहन दे तेरा घ्यान तेरे पाजी रेट क्योंकि अपने उतना एफोर्ड नहीं कर सकते अपने finance पर ही चल रहे है अज तक वही चला ले वही बहुत है अपने पास इतना समय है न रिसोर्स है न अपने cost bear करने का appetite है कि अपने अभी customer satisfaction पर ध्यान दे कि internal infrastructure पर ध्यान दे कि अ अपने employee को बठा के training दे उतना अपने पास समय ही नहीं correct तो बड़े बड़े organization के लिए यह सब चीज possible है क्यों क्योंकि उनके पास finance का सहुलियत है finance का opportunities रहता है उनके पास finance is the primary and इसलिए first finance सी सोचना है इसलिए भी सोचना है कि finance अगर आपके पास surplus है तभी आप बाकी perspective में क TSF बना रहा हूँ है KPI बना रहा हूँ उस पे काम करने का भी कुछ हो cost है वो cost मेरे को finance से ही support मिलेगा ठीक है so what financial perspective serves it serves two purpose to provide definite performance that was expected at the time of strategy selection to provide a focus for objectives and appropriate measures in each of the other three perspective it helps you to again focus on what you should do on each of other three perspective because if you don't know what finance you have you can never plan on other perspectives also को ठीक है कुछ भी बड़ा करने के लिए ना एक उसूल मैंने जिन्दगी में बहुत समय पहले सनमार्ग आपको पता हो हिंदी एक newspaper है कलकटा में चपता है सनमार्ग का एक हर अभीवार का कहानी वाला page आता था अभी भी आता है आप पहले तो बहुत पढ़ते थे अब एक जगा बहुत अच्छा पढ़ने को मिला था कि जिन्दगी में अगर किसी को किसी समाज के लिए या फिर अपने अलावा किसी और के लिए कुछ करना है मन है करने का तो पहले बहुत अमीर बनना पड़ेगा धनी बनना पड़ेगा धनी आत्मी कुछ कर सकता है तो मेरे को ये तो उसका परपस तो नहीं होगा ना उसको तो पैसे से जो समान चाहिए वो इलाके देना पड़ेगा तब उसका एक्चुली नीड फुल्फिल होगा तो नीड फुल्फिल्मेंट के लिए अल्टिमेंटली रूपया तो चाहिए ही ना तो इस ना आल्वेस बाओ गिविए टाइम आपको बताया जा रहा है कि पहले फाइन्स को ठीक करो ना तब तो आप बाकी चीज़ पे काम कर सकते हो तो next आरहे है कस्टमर परस्पेक्टिव में आपको identify करना है कि who are your customers if you are several grade of customer then do some segmentation customer profitability analysis करो और किसके ऊपर काम करना चाहते हो वो customer को identify करो और उसके market के customer के ऊपर आप काम करना चाहते हो उसको identify करो और फिर उनके लिये काम करो it's not necessary that you have to work for all the grade of customers identify customers and market segment in which the companies compete and also the means by which they provide value to these customers किस तरह से कस्टमर को अम अभी केटर कर रहे है वो भी आप देखिए और फिर आप पता लगाए कि उन कस्टमर को क्या चाहिए और हम लोग क्या क्या कर सकते है okay managers identify the lead indicators example on time delivery which make a particular business unit or product different from that on others मतलब जैसे for instance Amazon का एक interview में मैंने सुना था Jeff Bezos को एक बार कह रहे थे कि कस्टमर को सक्सेस्फुल बना सक्सेस्फुली अपने प्लाटफॉर्म पर वापस लाने के लिए कस्टमर को सक्सेस्फुली अपने प्लाटफॉर्म पर वापस लाने के लिए कुछ करना पड़ेगा उनका मन में question आ रहा था तो उनका एक खास्याता है कि कस्टमर सर्वे बहुत करते थे वो कहते थे कि मैं कॉंप्टिटर सर्वे से जादा कस्टमर सर्वे करता था जनरली और्गनाज़ेशन में में आज भी कि मैं अपने अर्गनेज़ेशन में भी देखता हूं जो अमारे अंडरबे मैनेजर आरहे हैं मैं उनको बार-बार यही सिखाता हूं यू शूद भी और कस्टमर्स नॉट आर् अनलाइन में एक सबसे वाइटल सक्सेस फैक्टर है on time delivery जब जब delivery committed schedule पे हो जाता है तो customer का faith आ जाता है और delivery में delay होता है तो customer थोड़ा सा छट पड़ा जाता है वो फिर rating खराब करता है ठीक है तो amazon ने इसके ऊपर बहुत काम किया और आप दिखिए इसने culture चालू कर दिया कि अपने हर प्रोड़क्ट पे जब वो डिस्प्ले दिखाता है ना प्रोड़क का कोई भी अमेजॉन पर अपने सर्च करते हैं तो उसने वहां पर लिखना शुरू किया कि यह प्रोड़क कब तक डेलीवर हो जाएगा और इंट्रेस्टिंग बात देखिए जो भी प्रोड़क वहां पर दिखा रहा है और उन्होंने ऐसा system internally बनाया पूरा कि जो commitment वहां पर वो दिखा रहा है exactly वही commitment में आपका goods डेलीवर हो जाएगा even in some cases they started same day delivery now they are working on delivery within two hours they are working on this model that how I can deliver at least pantry amazon के concept amazon pantry आप देखेंगे pantry मतलब जो grocery items है वो pantry products within two hours कैसे deliver कर सकते they are working on that model कि आप order करो दो गंटे में आपके पास आजाएगा so critical success factor in their e-commerce business is in their e-commerce business is what on time delivery on time delivery एक ऐसा होना चाहिए जिसको वकड़के हम काम करेंगे तो वाकई में customer satisfaction होगा that's what I am saying कौन सा customer तो on time delivery पे वो काम करें तो सब पे एक साथ काम नहीं किया उन्होंने कुछ-कुछ products पर आज भी आप देखिए उनका delivery same day नहीं होता बहुत delay delay delivery भी होता है बट कुछ-कुछ products पर वो बहुत फटा-फट delivery करवाता है जैसे मैंने बोला grocery items उसमें लोग wait नहीं करना चाहते है ज्यादा दिन आप आज कोई चावल भुक करोगे या फिर मान लीजे कोई डेली सामान जो है उसको बुक करोगे और फिर उसके लिए लिखा वा रहेगा seven days बाद आएगा तो फिर तो आप grocery shop में जाके लेकर आओगे न उस पर उसको काम करना है जिस पर उसका success टिका हुआ है ठीक है तो on time delivery सब पर काम नहीं करना है मैं यही बुल रहा हूँ कौन सा customer पहले identify करो फिर देखो कि उसको क्या चाहिए और फिर उसको काम करो और काम करन को पाने के लिए आपको पूरा internal business पर में changes लाना पड़ेगा process में changes लाना पड़ेगा कभी कोई को हो सकता है BPR करना पड़े को सकता है किसी को BPR न करना पड़े थोड़ा सा बस वह आपने जो सिखाने DMAIC कुछ continuous improvement से हम लोग कर पाए DMAIC भी हो सकता है या थोड़ा DMA DBP से भ can be taken care of here even sometimes you know we have one financial measurement also like we have to reduce our expenses by 5% to expenses 5% से reduce करना है तो internal business में ही आके कुछ चेंजिस करना होगा जिससे की वहाँ पे outcome है correct so internal business basically means the action area where you have to work mainly where the more amount would be invested also जिससी की customer satisfaction भी आएगा और financial goal भी अचीव होगा and lastly it is learning and growth perspective which is about upgrading your employee skills giving them good work culture and of course having your strong rules and procedures and organization systems in place which will help them to work effectively तो इसमें three source आते हैं एक देखें employee capability दूसरा है system और तीसरा organization culture and procedures और इसमें कभी कभी हम लोग innovation भी डाल देते हैं या फिर innovation इधर भी डाल सकते हैं मैं innovation के लिए दोनों बता रहा हूं कि innovation इधर भी लिखा जा सकता है क्योंकि एक बार exam में CA news syllabus में एक question था जिसमें innovation को लेकर अगर हम यहां नहीं डालते तो वो answer पूरा ही नहीं होता क्योंकि इसको लेकर और कुछ भी question में दिया वा ही नहीं था सिर्फ innovation को लेकर ही बात किया वा था तो अगर आप कुछ भी नया चीज ला रहे हो तो वो internal business में भी डाला जा सकता है वो learning and growth में भी डाल सकता है वो question मे आप देख लाना कैसे आपको suit कर रहा है okay so from this next is benefits of BSC इसका फाइदा क्या है अब यह सब new syllabus वालो आप specifically देखो यह सब keywords ही एकदम लिखे वे एकदम छोटा में और यह आपको रटना पड़ेगा वरना आपका case study का answer में कभी भी quality नहीं आएगा ठीक है case study को handle करने का पहला मू मंत्र है that you cannot have just the general idea of a concept you need to have some specific keywords in mind अपसे balance scorecard किसी को मैं बोलता हूं बता हो क्या है तो खाली चार perspective का नाम बोल देता है उसके अलावा उसको कुछ नहीं आता अब financial perspective में क्या होता है उससे पूछो तो बस finance बोल देता है और वो बोल देता है profit finance sales यह और कुछ नहीं बोल पात finance में क्या बोलना है वो है यह दो बात कि यह आपका definite performance set करता है strategy से link करके और दूसरा यह बाकी तीन perspective में भी काम करने का direction देता है customer perspective में अपने को customer identify करना है और फिर क्या चीज customer को भी primarily चाहिए उसके उपर काम करना है internal business perspective and innovation में internal business perspective and innovation में आपको बताना पड़ेगा कि क्या क्या financial perspective और customer perspective में सोचा हमने और उसको लेके कहां पर क्या काम करना in this stage companies identify process and activities which are necessary to achieve the objective as identified at financial perspective and customer perspective जो उपर में दो सोचा उसको लेके मैं क्या करूँ action area internal business perspective और learning and growth में आप बोलेगा बस learning and growth of employees नहीं चलेगा आपको generalized answer लिखने से marks नहीं मिलेगा आपको बोलना पड़ेगा इसमें employee capabilities system का upgradation और organization policies procedures and culture के उपर काम करना है ऐसी benefits of BSC में जब आएंगे तो आपको specific words लिखना है और वो क्या है कि it focuses on both financial and non-financial it considers need of not just the shareholders but it also involves customers and employees as important stakeholders its benefit will only come in long term because it emphasizes on working on non-financial things non-financial benefit will always come in long term and lastly it is a management tool for reporting purposes also because I told you that very or several organizations are preparing this kind of balance scorecard this kind of scorecard for themselves for internal analysis internal reporting some organization are so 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 perfect in using this balance scorecard that they are making this as a part of their annual report also and showing to all their shareholders as well and of course it's not necessary that everything would be in this exact four perspective Robert Kaplan ने जब इसको लिखा तो उन्होंने gross idea दे दिया कि चार perspective है इसमें आप सोचो but यह कोई law थोड़ी है कि यही चार सोचना है some companies have started thinking another on a fifth factor also they are including fifth factor as environment some are taking as sixth factor also which is they are taking as society okay now balance scorecard में क्या होता है क्या और भी तरीका होता है internal use के लिए balance scorecard के मदद से यह लोग performance appraisal करते है अपने employees का लब employees का expectations है उसमें जैसे यहां पे चार perspective है वैसे वो लोग भी चार या छे perspective identify करते है और हर एक का फिर CSF होता है फिर KPI होता है फिर हर employee का जो senior होता है वो उसको rating करता है उससे expectation क्या था और उसका actual में क्या हुआ उसका rating करता है और फिर क्या करते है यह लोग पता है इसको लेकर weighted average score जैसा कुछ बना देते है क्या होता है जैसे target में अगर आपका 10 था for instance और actual में 9 हुआ और इसका एक weight बदा देते हैं वो लोग weight मतलब 10% weight इसको देना है इसको 20% weight देना है इसको 50% देना है ऐसे करके you know 10 में 9 आया तो इसको लेकर weight into this करके score बना देते है या फिर 10 में 9 आया तो इससे points निकाला जा सकता है कि अगर सोचिए ऐसा question आपका djb book में भी मिलेगा points देने का question है उसमें जैसे मेरा target था 10% return आना चाहिए और actual में कितना आया 9% आया return कम आया नुकसान हुआ नुकसान हुआ तो point नहीं मिलेगा 0 point ठीक है sales volume का target था सोचो एक लाक unit होना है बट हुआ कितना एक लाक दस हजार unit हुआ ठीक है तो एक लाक दस हजार हुआ तो 10% extra आया तो 10% extra के लिए 10 points मिला ऐसे करके वो लोग points calculate करते हर एक हर एक KPI के लिए तो ऐसा एक sum आपको performance evaluation chapter में हमारा djb book में मिलेगा balance scorecard का जिसमें हर एक KPI को evaluate करके आपको points बैठाना है ठीक है और point मतलब एक point अगर सही है मतलब अच्छा है जिसे 10% का मान लो 12% हो गया तो 12% है तो 2 points मिल जाएगा something like that अच्छा के तरफ point देना है बुरा के तरफ point नहीं देना है zero point देना है फिर हर एक point का एक weight दिया जा सकता है कि इसको इतना weight है इतना weight है और ऐसे करके weighted average score एक निकाला जा सकता है उस score को लेकर कमनी अपना एक rating decide करता है कि इस साल का balance scorecard का score यह है तो अगला साल का top management बोल देगा अगला साल का यह weighted score आना चाहिए चलो अब उसके इसाब से सारा KPIs को adjust करो और अगला साल मुझे इतना score चाहिए तो लोग ऐसे काम करते है मतलब top management को उतना time थोड़ी है कि वह हर एक business का एक एक intricacies पकड़के चलेगा वो सीधा आके पुछेगा what is our balance scorecard weighted score for this month तो weighted score पता चला कि इतना है no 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 I don't want this much score I cannot just tolerate this much score तो वो बड़ा score चाहता है बड़ा score चाहता है तो कौन से KPIs को adjust करना है वो सब फिर उसके नीचे के subordinate सब को adjust करते हैं और उसके उपर काम करते हैं ठीक है तो यह concept है दुनिया में बहुत ज्यादा actively use हो रहा है next is limitations of BSC की यह delegatable नहीं है आप हर किसी से यह काम नहीं करा सकते यह copyable नहीं है किसी और का देख के अपने आपे use नहीं कर सकते sometimes KPI हर एक जगा का पता करना बहुत difficult होता है इसमें क्या होता है कि एक-एक head है फिर उसके अंदर इतने सारे CSF है एक-एक CSF में भी multiple KPIs हो सकता है तो sometimes too much of measurement हो जाता है जिससे many times management difficult हो जाता है non-delegatable, non-copiable KPI certain में difficulties है too much measurement हो रहा है steps क्या है developing करने का BSC को कि सबसे पहले तो आपको CSF जानना है फिर CSF को पाने के लिए क्या-क्या process पे काम करना है आपको वह सोचना है फिर हर एक process का KPI होगा ठीक है CSF और फिर process that lead to this outcome मतलब CSF जैसे मान लीजे बोलने का मतलब है CSF मतलब customer पे काम करना है तो customer के लिए मुझे क्या-क्या चीज़ पे काम करना है process हो गया मान लीजे मुझे defects कम करना है मुझे complaints को कम करना है मुझे sales return को कम करना है CSF से जुड़ावा process का मतलब है हमें किस-किस area में actually काम करना है फिर हर एक process को measure करने के लिए KPI चाहिए की performance indicator आपको set करने है फिर KPI खाली बनाने से नहीं होगा आपको एक ऐसा system बनाना होगा जिससे की वो सारा KPI का data आपके पास निकल क्या है जैसे मुझे पता करना है कि number of defects मेरा KPI है तो मुझे पता करना है जाके कि number of defects system में पहले क्या था अभी कितना आ रहा है everyday basis पो update हो रहा है कि नहीं आपके करना बहुत ज़्यादा जरुवरी है जिसे मैं अपना मानली जी एक business का target बनाता हूँ कि मुझे reach customer reach को बढ़ाना है customer reach को बढ़ाना है customer reach बढ़ाना is a kind of sales promotion activity reach बढ़ाना is coming in financial category it is not coming in customer perspective मेरा reach बढ़ेगा तो it is not coming in customer perspective I am not thinking for customer मेरा reach बढ़ेगा तो उससे मुझे sales ज़्यादा मिलेगा तो it is a financial thing reach बढ़ेगा तो मैंने उसके लिए KPI लिया number of YouTube channel subscribers ठीक है number of YouTube channel subscribers YouTube channel subscribers का measurement होता है वो real time update होते रहता है तो वैसा मुझे updation करने का system चाहिए reach बढ़ाना है उसके लिए जिसका numbers ही नहीं मिल रहा है और उससे मैं कभी भी अपना success measure नहीं कर पाऊंगा तो इसलिए बूल रहे है reliable data capture and measurement system होना जरूरी है develop a mechanism for reporting these two relevant managers and staff यह सारा का सारा कैसे relevancy बताया जाएगा different managers staff को जो उसके लिए responsible है और अगर नहीं हो पा रहा है तो improvement programs आपको continuous basis में set करते रहने है तो पहले आपको अपना perspective फिर उसका process फिर आपका KPI KPI के बाद कोई ऐसा system जिससे कि आप सब data capture कर सके कोई भी चीज़ पर काम करेंगे तो उसका में data capturing system तो चाहिए गई चाहिएगा फिर reporting और फिर improvement programs reporting to different people that what you were supposed to do and what you have actually done and then there will be improvement programs तो यह सब KPIs वगरा आप classify कर लो चार हेड में या ना करो बट यह आपके organization के लिए आज के जन में बहुत important है अगर आप सिर्फ finance पे चलोगे तो आपका organization कभी भी successful नहीं होगा KPIs organization का need के हिसाब से जरूरत के हिसाब से उसके scenario के हिसाब से सोचा जाता है और उसके उपर काम करना पड़ता है यही आपका balance scorecard ठीक है so balance scorecard खतम हो गया balance scorecard is over from my side balance scorecard is over from my side balance scorecard is over from my side so एक अच्छा question है हमारे दोस्त से सर वो strategy mapping कुछ बताइए न बीस सी में strategy mapping क्या होता है मैं वापस से बता दूँ strategy mapping एक बहुत बड़ा concept है वैसे मेरे regular map में एक page भी अभी दिया हुआ है latest map में बट उसमें ऐसी समझना है कि कैसे यह चारो perspective link हो के आपको overall objective को fulfill करा रहा ठीक है तो उसमें सबसे last में आता learning and growth of employees है employee में competencies है capabilities है तो वो internal business में improvement लाएगा वो उसमें जो required setup time को घटाने का है जो आपका you know cycle time को घटाने का है defects को कम करने का objectives है उसको fulfill करवाना है तो आपको employee competencies पे capabilities पे काम करना होगा उनको सुविधा देनी पड़ेगी system बनाना पड़ेगा फिर वो लोग आपके लिए internal business में result आके दे पाएंगे internal business में result आएगा तो customer satisfaction आएगा तो फिर आपका overall goal fulfill होगा बस आप चारू को ऐसे link करते हुए नीचे से उपर जाएंगे न तो strategy map बन जाता है ठीक है चलिए ओके so I am switching to next chapter which is benchmarking आये benchmarking start करें BSC हो गया benchmarking में आ गया benchmarking में चलो benchmarking क्या है basically अपने आपको दूसरों से compare करना इसको कहते है benchmarking करना benchmarking मतलब अपने आपको दूसरों से compare करना वो दूसरा कौन होगा वो दूसरा होना ची world class world का जो best है वो यह theory वैसे Japanese लोगोंने evolute की थी कि उनके मन में हमेशा यह था कि हमें world का सामने जो जो world का best होता था वो उसको adopt करने का कोशिश करते थे it started from Toyota only when Mr. Toyota was thinking what should I do now next you know to start my business so he thought that automobile business would be a good idea now how should I do automobile business he started with you know by by procuring the raw materials from warfare grounds war में जो लड़ाई वड़ाई हुआ था उसमें इतना damages था कि you know बहुत सारे लोहे वहे का iron parts वगरा वहां पर ऐसी पड़ावा होता था तो वह सब को लोग प्रोक्योर किये ठीक है war ground से और फिर उसको गला गला कर metal वगरा बना कर थोड़ा सा automobile industry को shape देना शुरू किये तो इनके मन में था कि देखो ऐसे automobile industry setup होगा नहीं क्योंकि हमें compete तो करना है ultimately world के player लोगों से तो उस समय automobile का king था Ford जो world में top चल रहा था और Mr. Henry Ford US के one of richest person में उस समय आते थे तो वह सीधा fly कर गए Henry Ford के पास यह जानने के लिए कि वह वहाँ पर किस तरह से काम करते हैं इसके उपर आप कभी YouTube में search मारना आपको वीडियो भी मिलेंगे कि Toyota and Henry Ford कैसे आपस में interaction कर रहे हैं और आपको वह लोग बता रहे हैं वीडियो में documentary type का है कि देखे कैसे Toyota वहाँ पर Henry Ford से सीखने गया था ठीक है क्यों क्यों सीखने गया वहाँ पर क्योंकि Japanese theory simple दी कि मुझे world का best जड़ी बनना है तो world का best जो आदमी जो कर रहा है जैसा कर रहा है वैसा कुछ करना ही पड़ेगा अब है कि उसको copy paste नहीं होता है इस चीज को ध्यान रखना वह जो कर रहा उसको जानो बट उसको आप copy paste करोगे तो आप fail हो जाओगे Toyota उनका पूरा system समझ के आया कि वह कैसे कर रहे अब वह outcome जो वह ले के आ रहे है उसको वह ले के आये अपने limited resources से तब जाके Toyota world का number one बना वह ford को भी पचाड रही है world का number one क्यों बना भी तो obviously Toyota नहीं है number one अभी Tesla चल रहा है but still Tesla क्या न मुझे ऐसा लगता है कि Tesla का books या फिर you know market value inflated लगता है मतलब उसके products अभी अपने आखों में नहीं देखा है मैंने उसके products खाली मैंने videos में देखें और अभी वो चारो तरफ world में फैला नहीं है बस क्या futurist के बोलकर लोग उसका value बढ़ा रखें बड़ टोयोटा तो fundamentally दिख रहा है ना चारो तरफ दिखता है तो समझ में आता ना कि Toyota क्या चीज है Toyota is something you know what they did अब वही outcome लाना है हमारे resources से and अपने resources को कैसे realign करना है उसके उपर उनने काम किया तो उनका Toyota manufacturing system नाम से popular हो गया manufacturing system जिसका नाम lean system या JIT system बढ़ा ठीक है JIT lean Toyota कही देना है क्योंकि उनका एक fondness रहा है Japanese का कि we have to be the world best we cannot just be the best in our community we cannot just be the best in our country we have to be the world best वो world best का जो उनका आग था वोई उनको वहां तक ले जा सका right so best practice पता करो और उसको adopt करो ना कि copy करो यह benchmarking है और benchmarking में फिर हम लोग थोड़ा performance improvement लाते हैं performance improvement mainly हम लोग यहां पे लाते हैं cost में revenue में और efficiency में तीन जगा cost revenue efficiency वैसे मैंने BPR सिखाया था आपको BPR में भी हम performance improvement लाते हैं benchmarking में क्या हो रहा है so how do you do benchmarking there are several types of benchmarking competitive benchmarking is there strategic benchmarking is there now what are those I will discuss one by one competitive benchmarking is compare your activities with competitors how they are doing say Amazon is comparing with flip card flip card is comparing with Amazon so that is competitive benchmarking you it's not that you have to just compare the customer rating or you have to compare the valuation you can compare anything it's like firms product process or business results means whether they are making profits or not how much revenue they are making okay how much products they are having how many we are having and what is what are the process they are following why can't we follow that process okay so I say this is Amazon concept of fulfillment center bananehka fulfillment center just a Amazon I'm going to ask you to think about how fastest delivery fastest delivery आपके पास delivery partner है जो आपके कमिट्मेंट को अपना कमिट्मेंट समझे जैसे आपने कस्टमर हो कमिट्मेंट दिया कि आपका गुड्स इतने समय तक पहुँच जाएगा तो आपके जो delivery partner है उसको भी ये commitment लेना पड़ेगा उसके अलावा एक सबसे important चीज़ है कि आपके पास inventory होना चाहिए inventory नहीं होगा तो आप fastest delivery करा होगे कैसे right so amazon ने क्या किया अपने resellers से inventory procure करके अपने fulfillment center में एक अलग place पे रखना store करना शुरू किया उसको इस तरह से organize करके रखा कि आपका जैसी order book होगा fulfillment center में जो लोग काम करें वो 24-7 काम कर रहे हैं वो within few minutes उसको pack करके ready कर देंगे within few minutes they will ensure that it is packed okay जैसे ही आपने book किया कई बार ऐसा भी हो सकता होगा कि आपने book किया और आपका you know थोड़ी देर के बाद आपका mood change होगा और आपने cancel कर दिया ऐसा हो सकता है तो cancel हो गया तो Amazon ने इतना आपको relaxation दिया हुआ कि वो ले छोड़ो कोई बात नहीं अब तब तक हो सकता है कि आपका goods pack हो चुका था फिर वो unpack कर दिया जाएगा वो वहाँ पर इतना continuous real time update चलते रहता है कि जैसे पता चलेगा कि वो pack हो गया था वो आगे भड़ गया था तो उसके बाद वो वहाँ पर रोक सकते हैं और फिर मानली यह ship हो गया था फिर आपका mood change हुआ तो वो बोल देगा कि ठीक है आप ship हो गया आपके पास आएगा तो आप return कर दिजिएगा उसमें भी कई बार ऐसा होता है कि वो बीच में कहीं recall करा सकते हैं shipping hub पे भी information देखे उसको recall करा सकते है ऐसा होता है तो वो जो internal system उन्होंने बनाया है यह process जो बनाया है यह process पे flip card ने copy किया यह process को world के कई सारे e-commerce वालोंने copy किया Amazon आगे क्यों निकलता चला गया क्योंकि वो process का inventor था ना तो inventor को हमेशा advantage जादा मिलता है क्योंकि वो उस पर और भी up gradation करते रहता है right next is strategic benchmarking इसमें हम लोग क्या करें अपना company का strategy को दूसरे competitors के strategy के साथ compare करें strategy में क्या हो सकता है कि we are aiming to to create a new market we are aiming to develop a new product ठीक है जैसे Toyota में compare its strategy with Tesla Toyota is seeing now कि देखो मेरा तो market valuation कम हो गया तो जैसे Tesla भी सब electric cars के उपर बहुत जादा काम कर रहा है luxury electric cars के उपर तो let us also start working strategically अपने आपको वैसे benchmark करेगा जो immediately अचीव करना मुंकिन नहीं है but we can achieve it over a period of time okay global benchmarking is you will be only following global best practices you will be only following global best practices in your business that is something that is followed worldwide you won't just follow what is being followed you know only in your country you will follow the best practice worldwide now it is done if you are having market globally if you are having your employees across the globe then you should do global benchmarking maybe it can be as simple as what is the best practice in a week what is the best practice in the global level what is the best practice in the global level you will follow in your organization right then process benchmarking is just comparing one process maybe order processing process maybe customer service process okay maybe rework process whatever process one specific process you can pick up and compare it with others then functional benchmarking functional benchmarking is what involving experts from different functional areas functional benchmarking means which is a full function for example research and development different function so it will be a full benchmarking means full R&D which we will compare with others how to do it so many times different functional areas it will lead to innovation also internal benchmarking is within our group of company we have different divisions allah-alah location to comparison external benchmarking is outside the group those are maybe the leading one in the industry intra group is we have a company multiple groups or a group multiple companies there is a big company which is a group within 2-3 group Tata Suns is a very big company which is a group within the group comparison comparison or a group or a group within the companies compare that is intra group inter group is within 2 groups but that group is in the same industry within 2 groups within the same industry intra group means within ourselves inter means inter industry means we can sometimes compare our process with others who are not in our industry also so if say I am in the education industry I can compare my shipping process with e-commerce industry like Amazon maybe with Flipkart I can compare I can do that benchmarking and of course I cannot copy paste the way they are doing I can adopt some things from them and then that I can follow which is basic Amazon is shipping after sms and sms and link that is what can be the scope of work in future and then keep monitoring and reviewing whether the desired results will be are being achieved or not first is planning planning means you have to identify where you want to work it may be a product it may be a process okay second is you have to collect the data collect the data means you have to collect what is going on currently in your company and as well as you have to collect the data for from competitors or from where you want to benchmark that is how to do analyze the findings which you have to do analysis where is the scope of work and then ultimately lay down a plan which we call as recommendation that you have to do this and then keep monitoring and reviewing okay keep monitoring and reviewing next principles of benchmarking and code of conduct now benchmarking करने जाएंगे ठीक है तो benchmarking में हम computer से पता करने जा रहे हैं कि वो कैसे काम काम कर रहे है तो point है कि वो बताएगा question है कि कोई अपना secret बताएगा normally तो नहीं बताएगा बट अगर आपकुछ code of conduct follow करोगे principles follow करोगे तो जरूर बताएगा जैसे मैंने आपको बोला ना Toyota सीधा क्या किया Henry Ford के पास चला गया और बोला कि मुझे बताई आप कैसे गाड़ी बना के क्या Henry Ford को मालूम नहीं था कि वो गाड़ी बनाना चाहरा है और मेरे इतने साल के मेहनत को एक बार में सीख के चला जाएगा तो जल से जल बना लेगा फिर मुझे ही compete करेगा और Henry Ford के मनने के बाद शायद यह हुआ हुआ ही ना कि Toyota और Ford competitors बनी गए ना ultimately world level के players में तो सिखाया किसने Ford ने और फिर Ford को यह compete कर रहा है तो यह natural चीज है जो थोड़ा यह competition के ऊपर चले जाते हैं वो बोलते हैं ठीक है करो करो कोई problem नहीं है बताने में मुझे क्या रइट आपको अगर जानना है तो आप अगर काईदेस आएंगे तो मैं सब कुछ बता दूँगा जिसे कल को आपको भी tuition पढ़ाना है और आप मेरे से आके पूछना चाहरे हो कि सर कैसे क्या setup करते क्या करते आप बताईए थोड़ा सा तो मैं बता दूँगा मैं थोड़ी hesitate करूँगा कि नहीं बच्छा बेटा मेरे से पढ़ा और फिर पढ़ाने का सुच रहा है और फिर मेरे से पूछ रहा है कि कैसे setup करना और कल मेरे से compete करेगा ऐसा नहीं है हम भी अप जो setup किये तो हम भी अपने teacher से जा जा के दिख दिख कर setup किये भई तो उन्होंने मुझे मदद help किया हम भी आपको help करेंगे यह सिलसला इंसानियत का चलता ही रहता है यही benchmarking का basic rules है कि everyone helps everyone it's not that they will keep hiding you should not always ask some above the line questions principles और code of conduct यही बोल रहा है कि कुछ basic sense follow करो तो यह सब follow करोगे तो कभी benchmarking practice में दिक्कत नहीं आएगी जैसे पहला legality तो legality means never ask any illegal questions जैसे आती ही आप पुछो कि sir एक चीज बताईए आप दो नंबरी का रूपया कितना इधर उधर करते हैं आप मेरे से आती ही सवाल पूछ लोगे कि sir एक चीज बताईए आप जो fee student का लेते हैं वो GST का बिल दो दिखाते हैं वो सक्चा बिल है कि जूटा बिल है उसको फाड के फेक देते हैं कि उसको रखते हैं अब आप यह सब सवाल पूछो कि तुम्हें है तो भगा दूँगा ना आपको you should not ask any kind of illegal questions okay second is confidentiality confidentiality means whatever you get to know through the process of benchmarking you should maintain it as a confidential information ऐसा नहीं कि यहां पर आके यह सब जानने को मिला और जाके फिर उसका press conference बुला के या social media में पूरा प्रचार कर दिया कि मेरे को पता चला है वहां से मैं घूम किया है वहां पैसा ऐसा ही होता है right फिर आ रहा है exchange exchange मतलब principle of exchange मतलब अगर आप दो सवाल पूछते हो तो उसका जवाब देने के पहले सामने वाला भी यदि आपसे कोई सवाल पूछे they are asking you some questions you should also answer आप अपना तो कुछ बताओगे नहीं और उसका सारा जानोगे तो benchmarking कभी चलेगा नहीं ठीक है कुछ दोस्त होते हैं ऐसे मेरे एक दोस्त है मैं आपको कुछ दोस्त का क्या बताओ खु क्या business कैसा student कैसा result कैसा सब कुछ और फिर मैं फटा फटा बता दिया और फिर जैसे अब मेरी बारी आई पूछने की अच्छा और तुम बता बस कुछ नहीं भाई चल बाद में बात करते हैं फोन रख देता है अरे यह क्या कर रहीगा वही अब मेरा तो सारा जान लिया और आप भी अपना दो बाद उनको बताएं then principle of use का मतलब है कि जबी भी benchmarking करने जाओ ना तो सामने वाले को बता दो कि मैं इसलिए आप से यह information जानना चाहता हूं तो वो purpose जो आपने बताया वही purpose के लिए information को use करना principally अगर आप कोई और purpose के लिए use करोगे तो बाद में उनको पता चलेगा तो relationship खराब हो जाएगा फिर principle of first party contact first party contact means आप हमेशा एक ही जन को contact करोगे वहाँ पर और हमेशा उसी के थ्रू ही contact करोगे first party contact का मतलब है कि हमेशा एक ही जन को contact करोगे मतलब सामने वाली की company में गए और information लेने के लिए एक person को पगड़ा और फिर officially कई बार होत person to whom you can contact to get all the details now whenever you have to get any details you should contact that person only if you will try to catch up some other person some other person in grapevine then those are not good practices then third party contact means you may sometimes appoint an agent also expert also who are good in benchmarking okay who can prepare a well framed questions and take answers and give you a report so in that case you have to discuss close that जैसे मैं अगर जानके सीखना चाहता हूँ कि IM में या IT में कैसे पढ़ाया जाता है तो I will write a letter IM IMT में कि मुझे ऐसे ऐसे कुछ करना आप मुझे कोई person depute करिये जो मुझे थोड़ा से इस बारे में knowledge देगा तो फिर मैं खूद जाओंगा कि मेरा कोई agent जाएगा वो मुझ होगा वो शायद information नहीं देंगे तो you should disclose if any third party is involved okay so these are some basic principles of benchmarking if you follow you always get the information and you should not I always teach my students कि कभी भी आपको कभी भी कहीं से भी कुछ भी जानना है you should never hesitate you should always just go and ask कि नहीं होगा तो क्या होगा ना ही तो सुनने मिलेगा नुकसान कुछ नहीं है अपने हीप दिया तो अर्य बोल दिया तो ना बोलनेमें क्या आता है कि तो हम लोग क्या चीज़ है भई हम लोग तो कुछ भी नहीं है वो तो अलग country का अलग जगा चला गया और सीख क्या गया और हन्री फोड खुले दिल से सिखा भी दिया और फिर वो कहां से कहां पहुच गया तो हम लोग भी ऐसा इंसानियात के नाते हैं हर जगा करते हैं मैं आपके लिए करूँगा आप मेरे लिए करोगे इट इस धूमन नेचर और बेंचमर्किंग यही सिखा रहा है कि आप किसी से भी मिलो तो कुछ principles follow करो और उस से सीखो और as it is use करो करो तो फस्स जाओगे goals for benchmarking क्या है significant process improvement based on जो मैं तीन बात आपको बोला था न efficiency cost savings and revenue efficiency cost savings and revenue okay then we have targets targets में cycle time productivity customer service quality and production cost targets में क्या है कि यह सब चीज़ पे हम लोग काम करते है cycle time पे productivity पे customer service पे quality पे production cost पे तो these are the areas where we generally work upon in benchmarking and we want significant improvement in terms of revenue cost and efficiency prerequisites क्या है कि you need senior management support the objective should be clearly defined scope of work should be defined resources should be there आपको अपना performance मालूम होना चाहिए right skills and competence of the benchmarking team okay benchmarking का जो आदमी लोग को आप appoint कर रहे हो वो समझदार आदमी होना चाहिए वरना वो पता नहीं करके आएगा ठीक से अधूरा चीज़ जाने का आ जाएगा कई बार होता है हम लोग अपने यहां से किसी को बेजते है जा पता करके आए उनसे मैं बात कर लिया हो तुम उनसे सारा चीज़ समझ किया जाना फिर जाता है एक कोशन पूछता है और आजाता है तो वो सामने वाला बार बार टाइम तो नहीं देगा ना पर सामने बाता है और बार बाता है और बाता है मेरे को क्यों बल रहा है वाई यह आ इंवल्विग में इंटो इस बाता है और उनको फिर बता रहे ना तो आदमी का फिर behavior होता है मेरे को क्यों बोल रहा है why you are involving me into this you do what others are doing I don't matter, I won't do I will do what I only were doing तो वो आदमी का resistance होता है इसलिए उसको inform करके बताना चाहिए कि benchmarking का फाइदा क्या है stakeholders को भी बताना चाहिए कि हम लोग इस तरह से अपने आपको benchmark करें अपने को इस level पर लाने का सोच रहे है so they get happy if they are informed they also get involved difficulties क्या है time consuming difficult है, delegatable नहीं है resistance आए गई waste time in non-critical functions sometimes हम ऐसा चीज़ पर benchmarking करने लग जाता है जो हमारे लिए काम का नहीं है adaptation करना पढ़ता है not merely copy it adaptation of best practice not merely copy it not merely copy it copy paste मत करो आपको बदल के अपने scenario के हिसाफ से उसको use करना है ठीक है, तो benchmarking यहाँ पर खतम हो रहा है, so benchmarking एक बार recapitulate कर लेते हैं benchmarking में हम लोग क्या करें, कुछ keywords पर बात कर लेते, continuous improvement करें okay, by comparing benchmarking में क्या करें, compare कर रहा है किसे best performing से, best performing से, best performing मतलब world best हो तो best है, या फिर एक बड़ा market को relate करवाने वाला, जैसे मान लीजे, अपने stock market में भी कई बार अपने stock का performance को benchmark करते हैं with nifty या benchmark करते हैं with sensex तो nifty sensex क्या है, पूरा market का situation को दिखा रहा है तो हम लोग benchmark जभी भी करेंगे तो best से करेंगे जिससे की हम लोगों के पास best चीजी आएगा, best information आएगा फिर types of benchmarking आपको ध्यान रखना है जिसे कुछ recall करते हैं, competitive है फिर मान लीजे, functional benchmarking है फिर आपका तीसरा strategic benchmarking है चौथा आपका process benchmarking है global benchmarking है, internal है, external intergroup है, intragroup है okay, so these are the types of benchmarking, inter-industry है process of benchmarking में पहले planning करो कि क्या करना है, data collection करो अपना और दूसरे का analyze करो, recommend करो and then monitor and review why results are not coming, principles क्या है legality maintain करो, confidentiality maintain करो, use maintain करो ठीक है, exchange, principle of exchange follow करो, third party contact first party contact, सब कुछ फॉलो करो goals for benchmarking में, quality पे काम, sorry, revenue cost और efficiency पे काम करो और targets लो कभी customer service का, कभी cycle time कभी productivity, कभी quality, कभी production cost का, prerequisites क्या है management का support होना चाहिए, defined objective, scope of work resources should be sufficient okay, and clear picture of organization performance, right skills and competency of the benchmarking team and stakeholders and staff should be informed, difficulties क्या है time consuming and difficult हो सकता है costly है, delegated delegatable नहीं है delegatable नहीं है, कई बार time waste हो जाता है, non critical function में benchmarking करके, और adaptation of best practice not merely copy it, आपको copy नहीं करना है, हमेशा adapt करना even balance scorecard में भी अपने यही बोले थे कि आप copy मत करो किसी और का balance scorecard को अपने आपर आप अपना balance scorecard खुद बनाओ, जैसे मुझे अपना balance scorecard बनाना है तो मैं swigy का balance scorecard लेके copy थोड़ी कर सकता हूं, मुझे मेरे organization के इसाप से CSF KPI सुचना बढ़ेगा वैसे benchmarking कोई और कर रहा है और वो क्या कर रहा है क्या जान रहा है तो उसको as it is आप नहीं उठा सकता है, आपको अपना organization के लिए खुद से अपना requirement समझते वे benchmarking करना बढ़ेगा ठीक है so benchmarking भी खतम हुआ friends यहाँ पर, एक और chapter आपके pocket में मैंने डाल दिया okay so आज हम लोग यहीं रूख जाते हैं क्या बोलते हैं क्यों और आगे बढ़ें कि रूख दें benchmarking से question किस तरह का सकता है benchmarking से question just take कोई case study type का अगर CNU syllabus में बना तो बना बाकी CMA वगरा में आपको types of benchmarking बहुत common question मिलेगा what is benchmarking what are its types okay और CA का new syllabus में यदि benchmarking को लेके कोई भी case study आया तो आपको सारा area वहाँ पर touch करना है limitation बताना है थोड़ा सा process बताना होगा थोड़ा सा आपको you know उसका goal बताना होगा types बताना होगा you should know each and every corner कि benchmarking में what is benchmarking उसका types क्या है फिर उसका process क्या है तो फिर उसका goal क्या होता है फिर उसका difficulties क्या है it's like that ठीक है तो आज हम लोग यहीं रूख जाते हैं अभी ठूसम ठूसाई का कोई काम नहीं करेंगे हम लोग next हमारा target होगा traditional versus strategic cost management को pick up करना next अपना chapter है traditional versus strategic cost management और उसके बाद मैं budgetary control में घुसूंगा दो chapter है next day के लिए traditional versus strategic cost management and then budgetary control तो budgetary control CMA वालों के लिए नहीं है CMA old वाले के लिए है और traditional versus strategic सब के लिए है to be very frank traditional versus strategic का सबसे ज़्यादा importance CA new syllabus में है और CA old में और CMA में उतना ज़्यादा importance नहीं है बट फिर भी कुछ theory question 4-6 mark का बन सकता है बोल के हम लोग पढ़ेंगे traditional versus strategic बहुत ज़्यादा important आपके लिए CA old में या CMA में नहीं है लेकिन CA new syllabus के लिए important है तो अगला दिन मैं traditional versus strategic pick up करूँगा फिर budgetary control pick up करूँगा फिर मैं कौन सा chapter pick up करूँगा budgetary control और उसके बाद एक और chapter है supply chain management उसको भी कराना है ये कराने से सारा common topics खतम हो जाएगा उसके बाद अलग-अलग time पे हम लोग split हो जाएंगे CA वाले सुभः CMA वाले शाम को ऐसा हम लोग split कर लेंगे CA वाले सुभः मतलब CA new syllabus वाले सुभः और CMA वाले और CA old syllabus वाले शाम को वो हमारे साथ QT का chapters पढ़ेंगे और बाकी लोग हमारे साथ जो बचे वे chapters ये ने इन syllabus के वो सब पढ़ेंगे So we will follow this Okay So that's all in today's session Thank you Okay friends we are starting with new chapter budgetary control Budgetary control CA old syllabus में है और CA new syllabus में CMA में budgetary control chapter नहीं है ठीक है So CA new syllabus में थोड़ा और ज्यादा है Okay CA old syllabus में कम है मैंने जो अभी इसमें दिया है CA old syllabus के लिए थोड़ा सा कम है CA new syllabus में और ज्यादा है मतलब इसमें जितना है सब CA new को पढ़ना है CA old को थोड़ा कम पढ़ने से चलेगा तो अभी आप पूरा सुनो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है मेरा यह मानना कि budgetary control सीखा है तो पूरा ही सीखना चाहिए अप टू डेट रहना चाहिए ठीक है तो ऐसा नहीं कि आपको मैं बीच में जाने बोलूँगा CA old वालों को इवेन इन वीडियोज recorded वीडियोज अलसो CA old को यह पूरा chapter मिलेगा बट मैं आपको बता दूँगा कि यह चीज आपके लिए उतना important नहीं ठीक है कहां तक important है तक मैं पढ़ा रहा हूँ फॉलो करना CA new syllabus का जब मैट खोलते है ना budgetary control का तो वहां पे सीधा थोड़ा एक budgetary control का एक base वाला part होता है वो base को पूरा वो skip करके सीधा एक नया ही part से start करता है ठीक है तो पहले मैं base पढ़ा रहा हूँ वो base actually CA new syllabus का mat में depth में नहीं दिया हुआ है बट फिर भी मैं पढ़ा रहा हूँ वो यहां पे दिया हुआ है वो हम लोग के class notes में भी रहता है इसलिए यहां पे भी दिया हुआ है पहले वो base वाला part करेंगे जो CA old में है ही है और CA new में mat में नहीं दिया हुआ बट base जानना जरूरी है उसके बाद CA new का जो extras है वो सब अपने को पढ़ेंगे जो CA old में नहीं है नो budget क्या होता है अब आज आप सबको पता है budget मतलब basically an estimate of expenses जो आपको future में incur करना है उसका एक estimate उसमें मैं generally बोलता हूँ कि budget में expense का estimate नहीं होता revenue का भी हो सकता है income का भी हो सकता है budget का characteristic है कि वो एक period के लिए defined होता है budget perennial नहीं होता budget is always defined for a period सब keyword देख लिजेगा budget is always specified for a period and it can be an estimate of revenue or expenses then types of budget में चार type है majorly आप देखी एक है fixed, दूसरा है flexible तीसरा है functional, छौता है master budget fixed flexible सबको पता होता है बट फिर भी एक general idea से वापस जान लेंगे fixed budget एक ऐसा budget है जो हम लोग एक particular level of activity पे ही बनाते हैं और उसी का ही cost estimate करके रुख जाते हैं ये तब बनाया जाता है जब आपको पता होता है कि आने वाले समय में मेरा level of activity constant ही रहेगा इतना ही होगा और आप sure हो कि इतना ही produce करोगे बिकाज आपके customers भी fixed है उतना ही demand आना है तो उतना ही produce करना है ठीक है तो उससे में आप fixed budget बनाते हो विच इस आप a specific volume of activity but if say your business is such that you are having fluctuations in demand you are having you are launching a new product okay you are having some changes in taste of customers so you are trying to cater to those tastes okay so if you are say working with new type of production methodologies then you are not sure how much you will be producing in the coming period so in that case we don't say that okay first become sure and then become then prepare the budget we say okay if you don't know what would be the activity level then try to have your forecasted different level of activities maybe say you will be producing 1000 units or 1200 or 1500 or 1800 so you note down whatever you know is optimistic view whatever is pessimistic view what is your most likely whatever all those possibilities are there you note down all the level of activities and prepare a budget on all the level of activities so that in miss a kobe who are to budget come as I am so you should not say title key of the activity level Patani children at the concept of a budget when I you prepare your budget on multiple level of activities so fix or flexible main Joe difference ever yeah he had okay to now you can read everything does not change with volume of activity it is changed assumes one level of activity under one set of condition it is consisting of several level of activities it is not useful when activity level changes useful when activity level changes as budget for the actual activity can be determined and compared with actual whatever be the actual activity you prepare the budget for that actual activity and then you can compare with your act compare our budget and actual lastly it is suitable when supply and productions are regular and stable no seasonal fluctuations are there but when there are fluctuations new products are there new production methods are there sales are based on climatic change or comma DJ happy or change in fashion then you should use flexible budget now what is functional budget what is functional budget functional budget kya hai functional budgets are the budgets prepared for different functional areas of your organization functional areas means for different department sales budget production budget purchase budget wages budget cash budget and what is master budget it is basically summary of all functional budget is extracted and using that you prepare a budgeted PL account and forecasted balance sheet projected balance sheet of the organization forecasted cash flow statement so that becomes the master budget master budget is the overall effect of all your functional budgets functional budgets means all the details of the budget budget okay next are budgeting budgeting is basically the techniques that you follow to prepare the budgets now types of budgeting meeting name one is traditional second is zero base and third is performance budgeting traditional budgeting we prepare the first budget in extreme detail okay extreme detail means all the details are duly noted as to why any amount is supposed to be incurred but once the first budget is prepared for subsequent budget we take the previous budget as base we say for the month of January if we have prepared in a detail that the budget of this department is going to be rupees 25 crores then in February it will be presumed that it has to be 25 crores because it was already well noted in January in March it will be presumed that it is 25 crores okay so if any extra is required in March then only that extra will be justified then that extra only will be justified okay if any extra is required in March then that extra only will be justified remember okay we won't actually justify the entire old 25 crores which the first decided or fixed will be continued that means in previous budget in subsequent budgets previous budget is taken as a base and if any extra amount is required to be incurred that needs the justification in traditional system so what happens in this circumstances if say there is a manager who is handling your budget he may get chance to misappropriate your funds or sanctions given to him because you will not be asking any questions why again 25 crores you will be asking questions only for additional so for those 25 crores if there is any savings due to economies of scale or due to learning effect those savings won't be accounted for in budget itself so if it comes in it will come only in actual so if it comes in actual then it will be honest and it will not be honest so it will be misappropriate so traditional budgeting is a limitation is the other budgeting system which is zero based budgeting zero based budgeting what happens in zero based budgeting every budget is prepared from scratch assuming that there was no previous budget like first budget you prepare from scratch but for subsequent budget you were taking previous as based in traditional in zero based budgeting we are saying every budget will be again prepared from scratch okay so now the thing is what happens if every time you are preparing from scratch it will take a lot of your time in doing the budgeting work okay but it will help you to limit the misappropriation because managers know that the top authorities will question me again for the each and every penny that they will allow so soon come and make the bed so it's not that easy to misappropriate okay so now the thing is it's not that zero based on a say purana wala purana wala purana wala purana wala abhi bhi chalega yadhi aapke organization may sare cost maanlija agreement ke hesaap save committed amount are har maina itna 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 dina hi to traditionally chalaya na jasas ae kalli him look traditional budgeting up ne ijaisi me he been hoa raha raha thai ki mujhe yeh jana tha ki haemare month ka committed cost kitna hai maine yayi word use kiya tha unavoidable minimum cost jomai her month bear karna hi hai which is our fix cost jis ke liye em loke agreement kar chukhe baut janoh ke saat ki maine kya aapko itna rupiah jis a staff salary rent jis a telephone bill internet ka monthly bill to its a committed cost agreement hoa hoa hai dana hi dana institute chalana hai to to wos sare cost ko lekar her maina thodi sochna hai ki yeh amount phir kiw yeh amount phir kiw yeh amount phir kiw yeh amount phir kiw because it took agreed amount committed amount हr semayi change hoota nai hai fix hamaa hamaa dana hi hai to us meh traditional budgeting hi chalega but yadhi aapke department meh bhoot zyada discretionary costs committed के जगा discretionary opposite discretionary means committed opposite discretionary discretionary means management department head aapne hisaab se kharcha department head aapne hisaab se kharcha rnd ka cost ho gaya product promotional cost ho gaya वह aapka choice पे आप करो चाहे ना करो to us discretionary cost के लिए हमेशा zero based budgeting follow okay so so basically traditional budgeting is more like you can do it in accounting also like traditional budgeting aapko special person ka feature that in every expense ledger or income ledger you can enable a budget feature there and that budget that you put over there is traditional budget so it's a part of accounting nowadays traditional approach is part of accounting because amounts are fixed every month so you just put up an amount and later on you can compare whether in actual you paid the same amount or extra or lesser but in case of you know zero based budgeting it cannot be part of accounting because it requires discussion it requires brainstorming so it is a decision oriented approach here the chances of misappropriation is very less but at the same time it is time consuming and costly affair also the third is performance budgeting it is a different kind of budgeting where the objective is to also have a quantifiable target for our non-financial factors which is based upon our department performance analysis it can be like number of defects it can be number of customer complaints the KPIs you have taught us to take that performance budgeting it can be number of hours worked okay how much you have said and how much worked okay it can be number of say power breakdowns or maybe short circuits so you can identify कि किस department का हम किस particular factor से performance measure करेंगे फिर उसका आप एक budgeted figure डाल दोगे और एक्टल में वो हुआ कि नहीं उससे compare करके आप चेक कर सकते हो so now you can read all three traditional budgeting में it is first budget is prepared with detail first budget is detailed and for subsequent budgets previous budget is taken as base the details being needed only for additional amount budgets are prepared for each department best suited for entities having regular or committed cost accounting oriented high tendency to introduce budgetary slack slack का मतलब होता है when you leave the budget on your departmental head तो departmental head क्या चाहेगा budget को थोड़ा और बढ़ा दो खर्चा का budget को और बढ़ा दो इसलिए इसलिए बोलता है 10% 20% एक्स्रा इसलिए बोलता है कि उसको लगता है कि बाद में flow का fund का flow रुके नहीं बाद में there should not be any restriction on me to incur this amount or that amount I don't work in pressure तो वो ज्यादा बोल देता है बाद में बच गया तो बोल देगा सर बच गया तो वो आपका ज्यादा sanction करवाने का कोशिश करेगा ज्यादा sanction कोई slack बोलते है slack मतलब budget में थोड़ा सा relaxation डलवा लेगा but relaxation डालने से tendency यह होती है कि आदमी फिर यह सोचने लगता है managers यह सोचने लगता है कि चल यह रूपया फिर इदर उदर कर दो miss appropriate करो miss appropriate मतलब अपना personal use के लिए ले लो ऐसा नहीं वो wastage कर देगा वो ध्यान नहीं देगा जब fund का रोक रहेगा ना तो दिमाग थोड़ा optimize करने का way में चलता है जब fund unlimited रहेगा या excess रहेगा तो दिमाग थोड़ा सा waste करेगा ही करेगा जिसे pocket में जब-जब मान लो 10 रुपया है ना तो 10 रुपया आपको खर्च करने के लिए भी बहुत बार सोचते है कि 10 रुपया कैसे खर्च करने जिससे कि मेरा 10 रुपया भी best use में आए पर यह pocket में 10,000 रुपया आ जाएगा तो 10-20 रुपया waste होई जाएगा तो it becomes like that इसी को slack बोलते है इसमें जरूरी नहीं है कि यह intention कुसका questionable है यह human nature है कि वह 10-20 रुपया waste कर देता है वह wastage को हम लोग slack से indicate कर रहे है कि slack होगा तो waste होगा so traditional में slack आ सकता है zero base में slack नहीं आता है यहां पर each cost element to be specifically justified okay it is not prepared just for department it is prepared for each activity in the department each activity of a department it is best suited for entities having large amount of discretionary cost like R&D, training, advertisement performance budgeting क्या है the method where objectives are laid out the cost of the programs proposed for achieving those objectives and quantitative data measuring the actual work मतलब इसमें क्या होता है कि हम लोग माली जीए देखना चाह रहे है कि हमारे worker के efficiency कैसी है तो उसको लेकर एक पूरा budgeting बनेगा तो objectives उसके वीचे खर्च कितना करना है वो पूरा budgeting process के लिए और फिर quantifiable data क्या होंगे उस काम को सोचने के लिए बजेट्स are prepared for department best suited for entities for high degree of decentralized decentralization मुलब जैसे transfer rising मैं आपको जिखाया था कि different जहां पर profit centers बना देते हैं और फिर उनके हवाले ही सारा business कर देते हैं तो आपको यह जानने में interest होता है कि वो perform कैसा कर रहे है financially और non financially दोनो यह input-output oriented approach है इसमें भी slack introduce होने का chance बहुत कम होता है because इसमें we measure lot of things we just don't measure the financial performance budgeting का खासियत क्या है कि यहां पर भी measure both financial and non financial okay both financial and non financial और generally यहां पर traditional और इसमें zero base में हम लोग financials को ही ज्यादा measure करते हैं okay वैसे आपको पता है zero base budgeting first time कहां पर सोचा गया था यह सोचा गया था Texas में एक company है Texas Instruments जो Casio Calculators आप यूज करना Casio Calculators बनाता है उसका एक engineer ने इसको पहली बार Texas Instruments में अपलाई किया था और फिर उससे इतना impressed हुए थे सब कोई कि Texas में यह policy बन गे थी zero base budgeting की फिर यूएस का government उस समय चला रहे थे प्रेसिडेंट जीमी कार्टर उन्होंने उस टेकसस के engineer को बुलाया और यूएस ने अपने federal budget में मतलब जो government का budget आता है उस budgeting system में zero base budgeting उनके help से implement करवाया आज भी वही चल रहा है वहाँ पर तो इंडिया में भी भी traditional है वहाँ पर zero base में आ गए तभी तो वो country grow करना शुड़ू किया न ओके next आ रहा है okay if there is a question please repeat the meaning of slack slack मतलब अगर मैं कोई भी budget अपने manager के through बनवाऊं तो manager चाहेगा कि मैं उसमें थोड़ा ज्यादा amount बोल दूँ ठीक है जैसे आपसे पूछू आपका मान लिजे आप student हो आपको Calcutta में आके पढ़ाई करना है okay monthly आपको मैं एक amount दूँगा तब आप पढ़ाई कर रपाऊगे तो monthly आपका 5000 में चल सकता है मान आप मेरे को बोलोगे की मैं आपसे जब पूछूँ गा कि विशाल बताओ कि कि इतना रुपया महिने का चाहिए गा तो आप तुरहन बोलोगे सर छ 2 चाहिएगा मेरे को पते और 5 में हो जाएगा जिस style में आ पर होगे ख रहुगे उन पांच में हो जाएगा ताप में यहा आपने हजार बोला क्या आपको लगा कि यह हजार एक्स्ट्रा रहेगा तो थोड़ा इजी रहेगा ना चलाना तो यह हजार जो एक्स्ट्रा आप अप्रूफ कराते हो अपने लिए इसी कुम स्लैक बोलते हैं जिसमें कभी-कभी कभी इंटेंशन खराब भी होता है कि हमें इस अप्रूपरियेट करेंगे कभी इंटेंशन यह भी होता है कि चलो थोड़ा सा इजी रहेगा comfort रहेगा बच जाएगा तो वापस दे देंगे इसमें मानना ही रहता है हमारा top authorities का मानना ही रहता है कि if more fund are available the chances are more that you will do wastages unnecessary expenditure so if your hand is tight in funds then you will not do any wastage आपके पास 10 ही रुपया है तो 10 रुपया खर्च करने के लिए आप 10 बार सोचोगे कि कैसे खर्च करना है so that is the concept next is budgetary control budgetary control means आप budget के मदद से अपने organization पर control लाना चाहते you want to bring control in your organization by using the budgets आप वो कैसे होता है कि in your department where you will be having a manager that manager is supposed to do certain responsibilities now for each responsibility you may have some cost so you can fix a budgeted cost for them okay performance budgeting कैता है कि सिर्फ कॉस्स नहीं और भी factors उनके लिए identify करो और उसका भी budgeted figure डालो but traditional में आए तो वो सिर्फ cost focus करता है कि उसको जो जो काम करना है उसका cost क्या है वो आप उसको freeze करके दे दीजे जिसको अपने standard performance या budgeted performance बोलते है then उसके बाद आप actual उसका लिजेगा period end खतम होने के बाद period के end होने पर and budget और actual को फिर compare करिएगा then you will compare the budget with actual to find out the deviations and then analyze why deviations are there and take steps to correct the deviations so these are the steps in budgetary control establishment of budgeted performance is number one take a full stop number two is measurement of actual performance this is number two number three is comparison of actuals with budgeted okay and number four is analysis and rectification of variances there are four points here establishment of budgeted performance measurement of actual performance third is comparison of actuals with budgeted fourth is analysis and rectification of variances so this is budgetary control okay now actually ab main bata hun ye budgetary control jo main hai pada diya nah ya haan pere yeah haan pere nah ya haan pere C.A. new syllabus ka part shuru hota hai exam may joh C.A. new syllabus main bola raha hathana kah joh matd dia wuhay woh ab yaha se shuru ho raha hai yaha se budgetary control se aur C.A old syllabus ke matd ka padaqui yoh 5 number point pe khatam ho ga 6 number point se C.A old syllabus me kuch bhi nahi diya hoay C.A old syllabus wale ab ab ya saktay ho सुनना चाहे ग्यान लेना चाहे तो since live class है एक फाइदा मिला continue करें बट ये ग्यान वीडियो में मैं नहीं डालूँगा तो ये old syllabus वाले अब आप जा सकते हो 5 number point तक है आपको पढ़ना है इसके base पर आपके mat में आपको कुछ sums मिलेंगे flexible budget बनाने का functional budgets बनाने का जो sums आप inter में भी करते हो ठीक है तो sums में तो मैं नहीं घुसूंगा उदर flexible budget कैसे बनाया जाता है और functional budget कैसे बनाया जाता है so I am not going into the sums part right now please escape me for that you should go through it by yourself एक sum flexible का देखो एक sum functional का देखो okay functional में यादो आपको sequence follow करते हैं लो कि पहले sales budget बनेगा फिर production budget बनेगा फिर production के बाद production के हिसाब से कितना material चाहिए उसका material consumption budget बनेगा फिर consumption के बाद उतना material consume करना है तो stock adjust करके material purchase budget बनेगा sales customer को जितना sale करना है वो sales budget फिर sales से inventory adjustment करके production budget production जितना करना है उसके हिसाब से material प्रोडक्शन को करने के लिए कितना आवर्स का जरूरत है जिसको अपने आवर रिक्वार्मेंट बजट बोलते हैं आवर रिक्वार्मेंट के इसाब से number of workers और wage cost, number of workers और wage cost, एक chart आप mind में बना लीजे, या फिर अभी जैसे मैंने बोला उसको लीख लीजे, सबसे पहले sales, फिर है production, production के नीचे है, दो पार्ट, एक है material का consumption, फिर है material purchase, फिर दूसरा पार्ट में our requirement और our requirement के नीचे आ गया, आप मेरे साथ class कियें, तो बना के दिया हुआ है, तो आप उसको follow करके अपना ये काम कर लेंगे, ये सब inter की पढ़ाई थी, जो final में वापस है, CA old syllabus में, CA new syllabus में मैंने पुराने students को ये सब class में कराया है, क्योंकि मुझे नहीं पता था कि वो inter में मेरे से कियें कि नहीं किये इसलिए मैं करा देता था, बट अभी मैं आपको बोल रहा हूँ, CA new syllabus में, वो सब सम पे आप बहुत ज़्यादा emphasis देने मत जाईएगा, exam orientation में, वो सब सम पे ज़्यादा समय नहीं गवाईएगा, अगर याद है तो ठीक है, नहीं याद है तो जज़ए सी आराम कर दीजे, आप जो बाखी का theories है, उस पे ज़्यादा गौर करिए, CA new syllabus वालों को बोल रहा हूँ, CA old syllabus वो functional budget का sum और flexible budget का sum यानि की budget का एक detail दिया वा होता है, 1000 unit पर, उसके waste पे 1200 units पर, 1500 units पर, 2000 units पर, cost कैसे निकाला जाएगा, वो flex करते थे, variable cost proportionately change हो जाता था, fix cost सब में सेम रहता था, semi variable होता था, तो दो level में कभी कभी break करते थे, उसको variable में और fix में और फिर उसको दिखाते थे, वो सब जो inter का पढ़ाई है, वो सारा का सारा यहाँ पर है, और कुछ उसमें ratio calculation के भी sums होते थे, activity ratio, capacity ratio, efficiency ratio, जो मैं standard costing में आपके साथ discuss कर चुका हूँ, वो सब ratios भी यहाँ पर आते थे, तो मुझे अब CA old syllabus वालों के साथ और budget का जिक्र नहीं करना, आपका काम हो गया है, budget का, आप विदा ले लीजे, ओके, और अब हम लोग आगे continue करेंगे, सिर्फ CA new syllabus वालों के साथ, बाकी का budget का chapter, आईए, तो budgetary control में, next आ रहा है, types of budgetary control, types of budgetary control में दो पार्ट है, feedback control and feed forward control, feedback control क्या होता है, कि budget बनाया था, फिर actual पूरा हो गया, उसके बाद budget actual को compare किया, deviation को ascertain किया, deviation को ascertain किया, और फिर deviation को rectify करने का प्रयास किया जा रहा है, जिससे कि next period में deviation आए, जो generally standard costing में भी करते हैं, but इस system का problem क्या है, कि जब तक कि आपने deviation को acknowledge किया, और उसका रास्ता खोच के लाया कि ये deviation इस कारण से आ रहा था, इसका ये solution होना चाहिए, कि तब तक पता चलता है कि results अब और कुछ अलगी आने लगए, अब आप जो solution सोच के लाया है, वो भी काम नहीं कर रहा, so there can be lot of delay in actually solving the cause of deviation, इसके against में feed forward आता है, feed forward कहता है कि period शुरू होने के पहले budget लो, और period शुरू होने के पहले ही actual को forecast करो, कि actual क्या हो सकता है, और उसके इसाब से deviation measure करके period starting में ही deviation को curtail करने के लिए steps implement कर दो, feed forward may, it is a comparison between budget and forecasted actual, it is a comparison between budget and forecasted actual, to find out the deviation and taking steps to correct the deviation at the start of the period so that in actual the chances of deviation deters and it should not occur at all, that is feed forward, feed forward proactive है, feedback reactive है, feed forward में एक problem है again कि यह forecast कर रहा है actual को, तो किस basis पर forecast कर रहा है यह तो कोई नहीं जानता, तो study of forecast कभी भी reliable नहीं होता है, तो आप assume करके जो actions ले रहे हो, वो action पता चला, कोई काम कहीं नहीं है, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि actual में को deviation आया ही नहीं, समझ गए, तो होता है नहीं जिसे मान लीजे मेरे नजर में एक काम है जो दो घंटे में हो जाना चाहिए, मैं मान लीजे वो काम कराने वाला हूं कि आप में से एक राहूल है, राहूल से करवाने वाला हूं, राहूल को मैं सालों से जानता हूं कि ये जब आदमी ये काम करेगा ना, तो इसका यहां यहां पे error हो गाई होगा, ये मेरे को पता है, प्रकास्ट करों कि actual में वो यहां यहां पर गड़वड करेगा ही करेगा और उसके हिसाफ से मैं जानता हूं कि वो यह गड़वड करेगा इसलिए starting में जब काम उसको दूँगा तो उसको दो चीज का training दूँगा उसके बारे में कुछ steps लिखूंगा या फिर वो काम में ऐसा कुछ ऐसा inbuilt कर दूँगा बात या फिर कोई steps inbuilt कर दूँगा जिससे कि उसका वो वाला mistake ना हो तो actual में जब वो काम होगा तो पता चला कि राहूल फिर वहीं पर फसा और वो वहां पर जब फसा तो वो दो जो error detection and solution मैंने inbuilt किया था उसको refer कर लिया उसका काम आगे बढ़ तो feed forward is you ensure that without any interruption the work will go on feedback is interruption will come then we will understand why interruption was there and then we will rectify that ठीक है तो feedback और feed forward क्या है feedback है reactive feed forward है proactive feedback में क्या है there has to be an error on which corrective action is to take place error होगा तो action लेंगे और feed forward में क्या है the corrective action is taken before the actual error takes place बिना error आए हम लोग presume कर के कि error क्या आ सकता है उसके base पर हम लोग हम लोग क्या किये corrective action ले लिए एक example आपको देता हूँ जब मान लीजिए जब मान लीजिए गाड़ी बनती है ना गाड़ी जब गाड़ी बनती है ध्यान से सुनो तो गाड़ी बनाने वाले यह जानते हैं ओके कि गाड़ी चलाया अगर आप में ड्रा लर्न ड्राइविंग अगर आपने कभी गाड़ी चलाया है तो या देखा ही होगा किसी को चलाते हुए तो इक gear का stick होता है ठीक है तो gear stick directly ऐसे 1 से 2 में change नहीं करना चाहिए अगर करेंगे तो gear box तूड जाएगा अंदर में gear box हो तूड सकता है डामेज हो सकता है तो इसलिए एक clutch का system बना हुआ गाड़ी में पता हो pedals होते है तो उसमें clutch होता है first वाला left से first वाला तो clutch दबा की हम लोग gear stick को change करते है रैट वैसे ही अगर आप motorcycle चलाते है तो clutch hand में दिया जाता है left hand में तो clutch press करकी आप pair से pedal से gear change करते है तो अगर आप बिना clutch दबाए gear को change करने होगे तो बहुत जो लगाने से वो भी जाए वो basically टूड जाएगा ठीक है तो यह mistake गाड़ी चलाने वाले जो नए नए सीखते है न उनसे होता ही होता है इस mistake को यह automobile manufacturers ने forecast किया और इसको रोकने के लिए ऐसा system ही बना दिया कि clutch दबाए बिना gear change हो गई नहीं आप करना चाओगे तो भी नहीं होगा वो mistake को forecast करके उसको completely रोक दिया ऐसा अंदर में एक lock लगा दिया कि clutch दबाने से ही वो lock खुलेगा और आप gear change कर सकते हो this is feedback system feed forward system जिसमें वो forecast करते हैं कि इसका यह error हो सकता है इसलिए यह यहाँ पर आके होगा ही नहीं कि आप चाहा कर भी नहीं कर सकते हैं बहुत ज़्यादा बदमाशी ही करना अलग बात है बट अगर आपसे error होने वाला है तो error वहीं पर रुक जाएगा तो कि आप देखोगे कि अरे यह gear change नहीं हो रहा है यह clutch नहीं दबाया बिना clutch दबाया आप gear change करी नहीं सकते उन्होंने feed forward implement किया एक और example आता है feed forward में गाड़ी को ही लेकर आजकल जो latest गाड़ियां आती है बहुत common चीज़े कि गाड़ी में हम लोग चाबी छोड़ कर keys को गाड़ी में लगाया ह और फिर बाहर निकल के गाड़ी बंद कर दिया है बहुत common है ठीक है होता है तो नया गाड़ी जो थोड़ा से intelligent आता है intelligent cars वो ऐसा बनाया गया है कि वो यह error को forecast करता है कि जो इसमें drive कर रहा है वो अंदर चाबी भूल कर बाहर से बंद कर सकता है तो फिर वो चाबी निकाले नहीं होगा तो उन्होंने feed forward किया जिससे की जो error आ सकता है उसको रोक दो process में ऐसा को step डाल दो कि वो error आए गई नहीं feed forward ठीक है feedback control क्या होता है measures difference between याद रखो it is a comparison between standard and actual it is a comparison between standard and actual and this is comparison between standard versus forecasted actual लिखा हुआ है standard versus forecasted actual यहां लिखा हुआ है ठीक है यहां पर standard versus actual लिखा हुआ है मैं फिर भी हाद से लिख दिया next limitation क्या है feedback का it depends on the success of error detection system further there may be a time lag in detection and implementation of corrective action during which the actual results may change again यहां पर लिखे may change again okay limitation क्या है feedback का फिर से समझ लिजे कि आपका पता चला कि जो system में आप सोचे कि budget और actual में अगर difference आया तो जाके check करेंगे कहां पर error आया तो error आएगा उसके उपर you know depend करता है error detection system ही सही है कि नहीं उसके ऊपर पूरा feedback system depend करता है पता जला error detect ही नहीं हुआ budget और actual कभी गभी होता है न इक्वल आ जाते है तो क्या budget actually equal है इसका मतलब कोई error नहीं है ऐसा जरूरी है जैसा सोचा वैसा ही हुआ उसके बाद भी कोई error नहीं है ऐसा जरूरी है क्या जरूरी तो नहीं है कई बार पता नहीं चलता आपको physical verification करके पता चलता है तो आपका system ऐसा है क्या जो error को पूरा track करी लेगा कई बार error दिखता नहीं है आपका काम हो जाता है तो काम हो गया that is not important error है कि नहीं वो दिखना एरर देखना एरर देख्शन सिस्टम बाद स्ट्रॉंग होना चाहिए राइट okay so that is feedback and feed forward is what feed forward में limitation is it is totally concerned with future estimates which are highly uncertain and there is neither well developed study nor there are tools to overcome the problems of uncertainty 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 पर पूरा निर्वर करके यह प्लान किया जाता है और uncertainty को study करने का कोई भी साधन नहीं है इस लिए इस लिए feed forward में भी कभी कभी limitation है next types of feedback आता है types of feedback में there are four types primary, secondary, positive, negative primary, secondary, positive, negative primary, secondary, positive, negative primary feedback is जो lower level पे handle हो जाएगा seniors को पताने का जरूरत नहीं है जैसे for instance कल को आप मेरे आपर कोई book का order place किये shipping shipping में मान लिजे tracking number आपके पास गलत आ गया error हुआ आपके पास tracking number गलत आ गया अब आप वो feedback लेके मेरे पास आ रहे हो कि sir देखिए आप से order किया और shipping का tracking number गलत हो गया so that is not required why you are coming to me that can be handled by lower level management only no so you have to contact to the concerned person and they will give you the correct tracking number that feedback need not be reported to me that is not something which is to be reported to the top management okay but what happens is हमारा customer का behavior ही ऐसा होता है न हम लोग कभी कभी ऐसे ही करते हैं अब मेरे को गलत राइकिंग नूबर रेस्टरांट में क्या होता है पानी में एक छोटा सा मच्छर आ गया तो वेटर पानी लेका चोटा सा मच्छर आ गया अब पानी में मच्छर देख लिया आपने अब जैसे कि होटल आपका एक दिन एक मील खाने क्या चले गए वो रेस्टरांट ही जैसे कि आपका होगया meanager को बुलाओ मालिक को बुलाओ पानी में मच्छर मैं बरबात कर दूंगा तुमारे रेस्टरांट को एसा ऐसा जगा complain खुँँगा तुमारे रेस्टरांट नही which is very very severe okay secondary feedback is something which is very severe secondary secondary feedback means sir ने कोई question को गलत करा दिया तो अब आप इसको staff को जाके बोलोगे तो समझेगा नहीं तो उसको आपको senior level पर communicate करना पड़ेगा कि sir ये सम देखिए तो थोड़ा गलत हो गया कि आप चेक करेए तो error हो गया तो error error माने क्या होता है पता है जो बिना intention के किया जाए मैं बोलूगा हाँ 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 ये error हो गया चलो मैं इसको अभी ठीक करा देता हूं तो correct करा दूगा तो that is error which sometimes needs to be communicated to top level management that is secondary third is positive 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 मतलब positive feedback positive feedback means favorable है तो positive feedback को कैसे deal करना चाहिए we should reinforce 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 मतलब वापस से वैसा ही हो तो अगर हमारे management के कोई activities से वो positive feedback आया मतलब error free कुछ अच्छा काम हुआ तो मैं उन्हों appreciate करना चाहिए जिससे कि वो वापस वैसा ही काम करें जिसे आपका अच्छा score आया तो मैं आपका positive feedback बोलोंगा तो अच्छा score आया तो मैं आपको reinforce कर रहा हूँगा कैसे आपकी तारीफ करके जिसे मैं कोई question पूछता हूँ आप उसका answer करते हो तो answer करते हो तो मैं आपका नाम लेके आपको thank you बोलता हूँ बोलता हूँ very good अपने अच्छा answer दिया तो उससे जो feel आती अंदर आपके मन में अंदर वापस एक अपने अपने एक excitement आता है कि मैं फिर से वापस वैसा करूँ ठीक इसी को बोलता है reinforcement of positive feedback then there is negative feedback जिसको reinforce नहीं करना है जिसको correct करना है you have to correct that then there are five guidelines to make the feedback control reports effective and what are those guidelines one this feedback report should accomplish should show both accomplishment and responsibility accomplishment means क्या उनको पाना है और क्या क्या उनकी जिम्मेदारी है it should be extracted promptly it should disclose trends and relationship it should also show variations from standards okay it should show all the variation and it should be always in standardized format every department should have its feedback report in its standardized format जैसे यह आपको कब use आएगा जैसे यदि case study है हमारे djb book में जहां पर आपको बोल रहा है कब नी चाहर है मैं feedback system implement करूँ तो कैसे implement करूँगा तो उस समय आप feedback के बारे में बताए उसका limitations बताएंगे उसका types बताएंगे और उसके guidelines भी बताएंगे guidelines मतलब अगर आपको effectively implement करना है तो you have to follow this feedback reporting guidelines that it should disclose both accomplishment and responsibility it should be extracted promptly it should disclose trends and relationship मतलब past में error का क्या trend रहा है और variations from standards कितना रहा है और वो format में होना चाहिए जो standardized format होगा okay so with this आज एक बार हम लोग यहीं रूख जाते हैं and और जादा भी overdo नहीं करते हैं we will stop here because next part is bit more interesting and it requires more of your brain matter available with you right now since time is over you might be lost so I am just stopping here now if you have any questions you can ask okay and we will take it over next day next day हम लोग budget chapter करेंगे और फिर next chapter traditional versus strategy को उठाएंगे आज traditional versus strategy का time नहीं मिला तो कोई बात नहीं है पहले budget करेंगे और फिर traditional versus strategy को उठाएंगे ओके थैंक यू ओके फ्रेंड्स वीर स्टार्टिंग टुदेश क्लास बजेटरी कंट्रोल में मैं विछले दिन आपको feedback और feed forward control समझा रहा था ठीक है सो feedback का types आपको बताया था primary secondary positive और negative primary secondary positive और negative primary मतलब junior level पे secondary मतलब senior level पे positive मतलब favorable है जिसको reinforce करो negative मतलब adverse है जिसको correct करो then five guidelines to make feedback control report effective यह guideline के ऊपर एक बार यह new syllabus में case study का question बना है institute ने पूछा है जो हमारे djv book में भी दिया हुआ है ठीक है तो उसमें आपको guidelines में यह बताने है कि feedback control report क्या क्या चीज़ disclose करेगा accomplishment and responsibility it should be extracted promptly it should disclose trend and relationships means trend of adversity or favorable variances as well as relationship between two kind of variances it should disclose variation from standards then it should be in standardized format तो यह सब आपके साथ discuss हो गया था now I am starting with एक और इसमें notes लिख लिजे आप यह notes लिखने के लिए आपको अलग से जगा लगेगा यहां पे एक page में insert कर रहा हूँ आप एक और लिख लिजे guidelines to implement feed forward control guidelines to implement feed forward control चलिये number one thorough planning thorough planning and analysis number two selecting input variables carefully number three keep it dynamic number four develop a model control system number five number five data on input variable to be collected and assessed regularly number six requires requires action implementation and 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 understanding that if that happens then this is the best possible solution and data on input variable to be collected and assessed regularly the and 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 हमें वो ठिक से चल रहा है कि नहीं चल रहा है so again feed forward में आप खाली सोचे नहीं आपको action भी लेना है to correct the things थोड़ा सा ये off beat है इसको याद रखने में थोड़ा सा cust हो सकता है आपको दो-तीन बार पढ़ना पढ़ेगा तो आपको जरूर याद रहेगा ठीक है so ये होगे आपका feed forward feedback feed forward पे जितना ग्यान था हमने खतम कर लिया ओके तो हम लोग आगे बढ़ते है let us proceed ahead let us proceed ahead with our next topic which is behavioral aspects of budgetary control behavioral aspects of budgetary control ठीकिए budget आने से behavioral aspect का मतलब है कि क्या अपने management में जो junior level है या senior level है उसमें क्या behavior changes आ जाता है जिसमें अपने बोल सकता है human impact, human सोच का impact human thinking पे क्या impact आता है अगर आप budgetary control system अपने organization में implement करते हो तो many times budget से conflict भी create हो जाता organization में एक दुसरे में भिढ़नती हो जाता है तो उसी को मैं आपको ठीक से समझा रहा हूं कि budget से normally लोग ये समझने लग जाते है कि ये fault finding activity है जिसे अगर senior management budget बनाता है और फिर उसको actual से compare करके deviation निकाल कर लोगों को समझाता है कि आपने ये सही किया ये गलत किया इसको सुधारों ऐसे तो जो juniors है वो समझने लग जाते है कि ये fault finding activity है ठीक है they start understanding it as fault finding activity and they tend to neglect the importance of the budget तो इसलिए organization में cohesiveness चाहिए unity चाहिए to understand the importance of budgeting बट अभी behavior में क्या-क्या impact आता है जैसे एक होता है planning stage पर दूसरा होता है when plan is put into action मतलब करते वक्त और तीसरा होता है control exercise करते वक्त यानि कि जब हम सब कुछ हो गया है उसके बाद जब examination कर रहे है तो फिर behavior पर क्या-क्या असर दिखता है तीन बात है तीन stage में divide किया मैंने planning के वक्त कुछ impact दिखता है execution करते वक्त impact दिखता है और एक जब execution खत्म होने के बाद हम जब deviations चेक कर रहे होते है तब ही भी behavior में कुछ impact दिखता है तो planning stage पर क्या impact आता है कि many time planning करते वक्त हम लोग एक ही department का सोच के उसी के उपर budget बना देते हैं अगर एक department का किसी और department से कोई भी तरह का natural connection है उस connection को ignore कर देते हैं for instance जैसे production department को उतना ही produce करना चाहिए जितना की sales वाला sale कर सकता है but many times planning करते हैं वक्त production वाला सिर्फ अपने बारे में सोच रहा है वो ये नहीं सोच रहा कि मैं जो produce कर रहा हूं वो sales वाला sale कर सकेगा कि नहीं कर सकेगा okay so that happens they fail to coordinate उन लोग आपस में discuss नहीं करते हैं कि मैं अपने लिए क्या budget बनाऊ so first point is they may fail to coordinate between the departments with the other departments दूसरा planning में यदी मान लीजे मैं budget जब set कर रहा हूं excuse me जब मैं budget set कर रहा हूं तो उस समय टॉप management यदी budget set करता है तो टॉप management हमेशा चाहेगा कि थोड़ा सा target को tight रखो tight रखो as in कि we want maximum from them हम लोग चाहेंगे कि हमारे period में maximum results है if budget becomes very challenging if budgets become very challenging the importance of budget is not understood by the juniors what they do is they tend to ignore they tend to ignore वो सोच ले था इतना hard budget दे रिया इतना hard target दे दिया आपने करेंगे कैसे तो वो demotivated हो जाते हैं okay so if you set the targets very easy they again tend to become demotivated because उनको लगता हर इतना easy target हे तो ऐसे हो जाएगा okay so too challenging is not desirable too too easy is not desirable target should be moderate always target remember it should be moderate okay now if budget is too challenging okay if budget is too challenging there will be less motivation and moral to do it but in that case if say to increase the motivation many times what we do is we involve this lower people lower management who supposed to execute the budget to give their own inputs to prepare the budget so challenging budgets may there are lot of chances if you involve your lower management to give input for the budget they will give you some overestimations overestimation as in कि कोई cost का बात है तो जादा जादा कोस्ट बता देंगे क्योंकि उनको समझ में आरा है कि बॉस्का आटिट्यूट क्या है वह बहुआ है वह बहुत चैलेंजिंग टास्क दे रहे है तो जादा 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 बता देंगे तो क्या होगा कि आपका बजट है न यानि कि employees बोल रहा हूँ, lower management को participate करने बोलोगे तो वो slack introduce करवा देंगे जिससे कि उनका काम करना, execution करना आसान हो जाए So managers may find budgets too challenging They have tendency to introduce budgetary slack Budgetary slack is the difference between the minimum necessary cost and the cost built into the budget or actually incurred जितना जरूरत था उससे जादा आपका amount डलवा देंगे Managers might deliberately overestimate costs or underestimate sales So that they will not be blamed for overspending and poor results This is the meaning of budgetary slack, okay Budgetary slack का meaning ये है पूरा Now next when we are putting plans into action Then what can be the behavioral issues The first issue can be minimum communication between managers Managers आपस में बात्चित नहीं करें Senior, junior से, junior वाला दूसरे department से ये सब बात नहीं कर रहा Managers might try to achieve targets but may not beat them मतलब बस उनका mind ये रह जाता है कि फिर target जो दिया वह उत्ता ही achieve कर लो वो ये नहीं सोचते कि हम वो target को beat कर दे Okay, managers may be short term, may ignore quality aspects Short term का मतलब है focus only on financials Only financials पे ध्यान दे रहे है Quality aspect मतलब long term aspect हो गया उसके उपर ध्यान नहीं दे रहे Budget usually financials या numbers पे ही based होता है इसलिए वो सिर्फ financials पे ध्यान दे रहे Budgets are for a department So managers may pursue the plan at the cost of other department So sometimes अपना budget को पाने के लिए Successfully achieve करने के लिए वो भूल जाता है कि मेरे budget का impact दूसरे पर क्या पड़ेगा अपना धुन में एक particular production mix बनाए जा रहा है But actually उस production mix को sale करने में कितना effort होगा वो sale वाले से कोई सला लही नहीं रहा उसको involve करी नहीं रहा So अगर एक department अपना ही खाली फायदा सोचने लगेगा तो दूसरा department को नुकसान होगा तो group को ultimately नुकसान होगा ठीक है नेक्स्ट आरे using control information due to human nature of being short term managers may move away from strategic plans वही long term में वो लोग ध्यान नहीं दे रहे है आप अपने company का goodwill का काम नहीं करे, goodwill बढ़ाने का काम नहीं करे customer loyalty बढ़ाने का काम नहीं करे आप सिर्फ सोच रहे है कि मेरा इस वर का budget पूरा हो जाए managers do not consider the budget as their own अपना ownership नहीं लगाते वो सुचते कि budget तो company नहीं बना दिया है बस मेरे कोई करके दिखाना है वो यह नहीं सुचते कि इस से company को क्या फाइदा होगा और company को फाइदा होगा तो मेरे को क्या फाइदा होगा they don't take ownership of the budget managers seeing the information as part of system to find fault with their work यह सोचते है यह control system जो बनाया गया है यह fault finding system है जो मैं आपको एकदम starting में भी बोला था तो मैंने जितनी बाद बोली उसको आप तीन stage में खाली classify करके रखो planning stage में दूसरा आपका क्या कहते हैं action stage में और तीसरा है control stage में यह तीन stage में आप mind में सजाओ और सब में एक एक दो-दो point दिमाग में डालो कि planning में budget बहुत challenging हो सकता है planning में भी coordination failure है action करते हैं वक्त communication failure है आपस में और सिर्फ short term में जो numbers है उससी पे काम कर रहे हैं long term quality aspect को ignore कर रहे है target खाली achieve करने पे लगे वे टार्गेट को बीट करने का कोशिश नहीं कर रहे है ओके और control system में क्या है कि यह लोग एक दूसर यह control system में fault finding activity समझ रहे है control system में ownership नहीं ला रहे है सोच रहे budget company का मेरा नहीं है मेरे को क्या फायदा ऐसे सोचने लग जा रहे और human nature होता है अब शॉचने का यह basic है हर एक अंसान का अपना एक आदत है कोई long term सोचता नहीं है सब short term ही सोचता है कि आज का मेरा क्या कल का मेरा क्या correct तो वो long term में क्या पाना चाहते हैं उसके ऊपर कभी कोई काम ही नहीं करता है वो short term में काम करता है तो यह सब का अभी तोड है अभी थोड़ा समलोग solution पर बात करेंगे कि यह सब problems का solution क्या है solution क्या है थी कि overcoming the consequences of budgetary control on behavior पहला है management should set targets in both financial and non-financial term जिससे की short term long term दोनों cover हो जाए non-financial indicates the benefits that will come in long term financial indicates the benefits that will come in short term performance evaluation should always ignore the uncontrollable factors वरना क्या होता है managers बहुत जादा pressurized हो जाते हैं कि मेरा budget achieve नहीं हो रहा है मैं क्या करूँ अगर uncontrollable करांस से वो अपना budget target को achieve नहीं कर पा रहा है तो आपको उनको छमा कर देना चाहिए माफ कर देना चाहिए goal should be communicated effectively goals मतलब देखे goal होता है एक target होता है target थोड़ा छोटा होता है goal थोड़ा लंबा होता है ठीक है target is very short term and goal is something which will be achieved in long term so goal क्या है वो बताना चाहिए ना कि सिर्फ target इसे target बहुत immediate होता है और goal थोड़ा सा दूर का होता है for instance जैसे इस example को समझाने के लिए गई बार class में एंग्री बर्ड गेम का example लेता हूं एंग्री बर्ड गेम यदि आपने नहीं खेला है तो आप एक बार जरूर खेल के देखेगा उसमें क्या होता है कि जब game start होता है तो उदर दिखाता है कि आपका end क्या है मतलब क्या-क्या चीज को आपको तोड़ फोड़ करके गिराना है ठीक है वो पहले दिखाता है आपको आपका goal कि यह एक चीज आपको करना है और फिर आपको दे देता है तीन चार एंगरी बर्ड्स जो जिसको आप वहां पर यूज करके वो सब चीज तोड़ोगे तो गेम का काम सिंपल सा है कि यह चीज को उड़ाना है और यह तुमारे पास है जो करो जो करना है अब targets मैंने क्या होगा आप पहला वाला को यूज करोगे फिर दूसरा वाला को यूज करोगे फिर तीसरा वाला को यूज करोगे तो वह targets targets मतलब आपका छोटा-छोटा action goal मतलब कि आपको यह पूरा उड़ाना है पूरा overall picture is the goal ठीक है और human tendency में क्या होता है पता है अगर उसको goal मालूम होता है तो वह चोटा-छोटा targets बहुत easily meet कर लेता है जैसे आपका goal है मुझे CA बनना है यह आपका goal है यह आपका target नहीं है target होगा आपका कि आज मुझे costing का budgetary control chapter अच्छे से revise करके case study के साथ solve करके रख देना है तो आपका target छोटा सा होता है बहुत सरा target achieve करते हो तो goal achieve होता है next orientation should be long term मतलब managers का जो सोच है वो बदलिया और उनको long term के तरफ आकरशित करिए evaluation should be appropriate time interval आप अगर बहुत जादा infrequent interval में evaluation करेंगे control वगरा करेंगे तो उसका result आने में और लेट होगा educate entire company in sound budgetary control procedure to develop understanding उनको समझाई ये budget से क्या फाइदा है वो budget को समझ रहे है कि ये बस खामी निकालने का एक टूल है बट ऐसा नहीं है budget का importance उनको समझाई educate करिए moderate level of difficulty set करिए बहुत जादा easy रखोगे त बहुत जादा hard रखोगे तो वो demotivated हो जाएंगे इतना hard हम से होगा कैसे so moderate level of difficulties of budget to be set उनका participation भी लीजिए और थोड़ा सा accounting information पे कम rely करें बहुत जादा financial को importance नहीं दीजिए financial पे importance वरा सा कम दीजिए अगर आप ऐसा करते हैं तो आप देखिए सारा आपका जो उपर में problems था behavioral issues था वो solve हो जाता है ठीक है तो basically solution बहुत easy है उपर में जो problem से उसी का opposite solution है तो एक बार फिर से behavior control पे एक बार फिर से दिमाग लगा लो एक है planning stage पे दूसरा है execution यानि action stage पे तीसरा है control stage पे जहां पे आप सब चीज को compare करके देख रहे है planning stage पे हम लोग बोल रहे है यह लोग कोर्डिनेट करने में fill कर सकता है planning stage में हम लोग बोल रहे कि यह लोग slack introduce करवा सकता है budgets to challenging लगा तो ठीक है फिर execution stage पे फिर से communication का problem हो सक targets achieve करेगा बीट नहीं करेगा और short term सुचेगा long term नहीं सुचेगा और एक department अपना ही काम करेगा दूसरा department के बारे में नहीं सुचेगा तीसरा number अगर हम control में सुचे तो यह fault finding system समझ लेते हैं वो लोग इसलिए उसके प्रती negative perception develop कर लेते हैं और फिर यह लोग short term सुचते तो long term को एकदम भूली जाते हैं और फिर यह लोग अपना budget को अपना नहीं समझते यह सुचते company का है मेरा को तो बस यह काम करके देना है और overcome करने का तरीका क्या है कि आप इनका targets को moderate कर दो आप इनका intervals में evaluation करो बहुत ज्यादा gap मत करो evaluation में इनको educate करो budgetary system का importance का इनको goals बताओ इनमे communication अच्छे से रखो इनमे टार्गेट सा financial non-financial दोनो डालो uncontrollable factors के लिए इनको penalize ना करो ठीक है और इनका participation बिलो और बहुत जादा financial numbers पर accounting information पर depend मतो so if you follow this basic rules of overcoming the consequences there will be less resistance to accept the budgetary control system so next effect of difficulty level of budget on performance जैसे difficulty level जादा रहेगा तो performance पे क्या असर आ सकता है तो पहला point आ रहा है ideal standards are demotivating because adverse efficiency variances are reported ideal मतलब क्या होता है जो सबसे best हो अगर आप दुनिया का सबसे best चीज़ उनको बार बार करने बोलोगे तो वो कर नहीं पाएंगे इसलिए ideal standards यही होना चाहिए बट most ideal चीज़ सबसमय अगर आप करवाना चाहोगे तो क्या होता है कि वह adverse efficiency variance आएगा वो demotivate कर देगा ठीक है ideal माने perfection six sigma जिसको हम लोग बोलते हैं जो मैं आपको शुरू से स्कोर्स का स्टार्टिंग से इंडरेक्ली guidance दे रहा था समझ रहा था कि देगो दुनिया में चीजों को करने का दो तरीका होता एक करेंगे तो best करेंगे बेस्ट मतलब world class करेंगे और दूसरा होता है कि बस एक बार शुरू करो फिर धिरे धिरे उसको world class बनाओ मैं हमेशा आपको यह बोलाओ हमेशा दूसरा तरीका ही जीतता है फर्स दे अगर आप world class सोचोगे आइडियल सिनारियो सोचोगे ना तो वो संभव नहीं है वो करने जाने के लिए आपको बहुत ज्यादा इंतजार करना पड़ेगा बहुत डिले होगा आपके इंवेस्मेंट्स बहुत होंगे और फिर आइडियल का डेफिनेशन भी जाए नहीं है नहीं होग जैसे इल इक्दम हाई हो गया लो इक्दम आपका low ही हो गया नॉर्मल लेवल में जैसे वैसे moderate है ये moderate में भी कभी-कभी budgetary slack आ जाता है moderate level में भी कभी-कभी budgetary slack आ सकता है तो ये इनसान का एक फितरत है वो करता है वो डलवाता है जिससे कि उसको बार-बार management torture न करें something like that ये generally वो कभ डलवाता है उसको लगता है कि ये budget सिर्फ company का है मेरा नहीं है जब वो ऐसा सोचता है कि budget से जो benefits से वो company का मेरा कुछ नहीं है तब वो normal में भी slack डलवा देता है तो इसी लियम बोल रहे to ensure managers are properly motivated two budgets are used एक expectation budget for planning and decision making based on reasonable expectations and एक aspiration budget for motivational purposes with more difficult targets मतलब ये सब खेल का है ना ये सब कहीं motivational concept है मतलब आपको अपने senior होने के नाते जुनियर्स को बठा के motivate करना है कि ये दिखे मैं आपके लिए minimum expectation budget दर ला रखाऊं based on reasonable targets based on your say operating conditions आप इतना तो करके दो वरना हम company को sustain करेंगे कैसे उनको ये चीज़ समझाना है that is expectation budget that's minimum expectation from you and aspiration is with some difficult targets उनको word थोड़ा सा change कर दो ना यार जिसे एक बलता है आईडियल ये है मुझे highest वाला चाहिए ऐसा बोलने के जगा आप उसका words को खाली reframe कर दो आप बोलो कि आपसे minimum expectation ये है तो आपका अच्छा करना चाहते हो aspiration हो रखते हो company को grow कराने का या खुद को grow कराने का तो आपके लिए थोड़ा से difficult target है उसका नाम रख दिया aspiration budget ठीक है तो जैसे word difficult क्या होता है negative word है difficult मतलब कई लोग surrender कर देंगे difficult है और ये कैसे होगा hard है कैसे होगा बट यहीं भोलेंगे वो aspiring है aspirational है तो लगेगा अच्छा aspirational है तो चाहरो ज़रूर करते हैं तो इट इस like that just word का reframing हुआ है कि आजकल जमाने में word use करें हम लोग real world का मैं आपको ये paragraph लाके दिया हूँ ये real world में use होता है aspirations budget ओके expectation budget is everyone is expected to fulfill but aspiration budget भी किसी किसी team का बना देते हैं अगर वो aspiring team में कुछ करना चाहता है aspiration budget बना देते हैं और वो करके दिखा देते हैं तो लगता है कि वह ये team में कोई बात है ठीक है तो basically idea यहाँ पर बहुत ज़ादा emphasis नहीं देना है इस पैरा में यहाँ पर बोल रहे है कि बहुत हाई भी नहीं चलेगा बहुत low भी नहीं चलेगा नॉर्मल में भी कभी कभी budgetary slack आ सकता है इसलिए word normal भी यूज मत करो ideal भी यूज मत करो low standard भी यूज मत करो अब भी यूज करो expectation और aspiration okay so team को अपना expectation budget तो fulfill करना है that's minimum and aspiration अगर वो करके दिखाए तो उसको थोड़ा सा अगर आप incentive अगर आभी देंगे ना aspiration को पाने का तो वो जरूर वो करेगा next effect of participation in budget setting process so there are two main approaches of budgeting one we call as top-down approach another is bottom-up approach top-down approach और another is bottom-up approach top-down approach top-down approach में आ जाईए आप top-down approach में आ जाईए top-down approach का मतलब है top-down approach का मतलब है top-down approach का मतलब है कि हमारा top management पूरा budget setting करेगा centralized environment में सब कुछ कौन करेगा top management करेगा और फिर lower level को खाली instruction पासवन करदेगा कि तुम्हें ये करके दिखाना है everything will be done by top management and lower level will just follow it okay so it is the kind of autocratic it is kind of you know centralized environment it is done very quickly and it doesn't take much of time because we in top management are experts in setting budgets usually okay so it is kind of imposed style हमने जो सोचा वो तुमको करना है correct क्या था वो हमारा अमिताब बच्चन जी का एक dialogue था ना कह दिया ना बस कह दिया सुन लिया ना कह दिया ना बस कह दिया तो ये कौन सा type of budget है ये है imposed budget कि उपर में जो सोच लिया वही full and final है उसके बाद आप से कुछ पूछने का भी ज़रूरत नहीं है कह दिया ना बस कह दिया ये है top down approach तो इसमें क्या होता है अपने नीचे वाले को involve भी नहीं के ना तो वो नीचे वाला जो management है वो कुछ भी गड़बड़ी करवाए गए नहीं budget में slack introduce करवाए गए नहीं ठीक है कि यार मेरे को जवर्दस्ती ये लोग बोल रहे करके दिखाओ मैं करी नहीं पा रहा क्योंकि यहाँ पर यह चीज़ अविलेबल ही नहीं है रिसोर्स नहीं है कर सम्टाइम सम्टाइम सिच्टुएशन चेंज हो चुक है जिस समय सिचुएशन में budget बना था वो सिचुएशन यहाँ पर अलागू नहीं है तो देर इस ओविसली रिलक्टेंसी तो एक्सेट दा budget इन बजट इन बाट केस ओके नौ इसका उपोजिट है बॉटम अप अप्रोच बॉटम अप्रोच को अम लोग पाटिसिपेटिव स्टाइल और बजटिंग बोलते हैं डिसेंटरलाइज बजट है जिसमें अपने लोवर लेवल को बोलते हैं कि आप अपने लिए एक budget बनाओ और मुझे budget पहले बना के दिखाओ कि आप क्या कर सकतो इस आने अपने खुद से बजट बना रहा है तो देर इस यू नो चांस डैट वह इंट्रडूस कर देगा इंट्रडूस कर देगा मतलब वह मैनेजमेंट को उपर में बोलना चाहेगा कि देखिए सेल्स मेरे से साब से ना देखिए आप इस साल में दस लाग से जादा का नहीं ला सकता तो अपने इसाब से हमेशा कम ही बताएगा जिससे की टॉप मेनेजमेंट उसको दस लाग का एक्सपेक्टेशन सेट करके देदे और फिर बाद में वह बारा कर दिया तो बाद में बोलेंगे वह देखे मैं ने दो लाग एक्स्ट्रा ला दिया वह अपना तरफ से अंडर एस्टिमेट करके चलता हो सकता वह बीस भी हो सकता था टॉप मेनेजमेंट इंवाल नहीं वा तो उसको पता नहीं है तो इसी को बोलता है जो जुनियर समेशा थोड़ा सा बजट को रिलाक्स करवा लेते अपने तरफ से इसको स्लैक इंटोड्यूस करवाना बोलता है जो पार्टिसिपेटिव में बहुत कॉमन है ठीक है तो डिपार्टमेंटल मैनेजर अपना बजट बना के जब उपर में देंगे तो चांसे है कि वह उसको इजी बजट बना देंगे और उसमें टाइम कंजुमिंग भी होता है बिकॉज नीचे वाला उपर को देगा रिव्यू करेगा फिर नीचे में आएगा तो यह थोड़ा सा डिलेट और टाइम कंजुमिंग भी होता है इसमें यह बजट को लोग जल्दी से नीचे लेवल पर एक्सेप्ट कर लेते हैं वह bottom-up approach यानि participative style में भनना चाहिए डिपेंड करता है company का business कैसा है, mahl कैसा है, business का environment कैसा है, nature of business कैसा है, उसके उपर depend करता है कि यह top down budget सही रहेगा, bottom of budget सही रहेगा, many times हैसा होता है कि हमारे employee उतने capable नहीं है, कि वह अपने तरफ से budget बनाके अपना पूरा business को अपना department को चला स बजबिलिटी बैट साथ है। generate the results from out of it second हो सकता है कि हमारा जो कंपनी है वो वो ऐसा है कि बहुत highly programmable programmable मतलब highly programmable environment operate करता है मतलब की automated है बहुत जादा और बहुत कम वहां पर variations आता है सब कुछ stable चलता है तो आपको कोई participation budget का जरूरत नहीं है और next है अगर आपके आपे सिर्फ एक ही तरह का product बार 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 बनता है large number of homogeneous product and operating in stable environment तो आपको participation budget का जरूरत नहीं है तो बेसिकली participation budget कब सही रहेगा पहले तो employee का personality characteristics skills वगरा सही होना चाहिए दूसरा अगर आपके हैं बहुत ज्यादा dynamism है stable environment नहीं है business का lower level पर जो लोग operate कर रहे है वो लोग के वहां पर बहुत ज्यादा scenario में परिवर्तन पर परिवर्तन आए जा रहा है तो उस समय आपको अपना top-down approach छोड़कर participative approach में जाना चाहिए because आपके पास हर समय senior level पर आप सुचिए अलग-अलग city में आप लोग बैठे वे वह जुनियर है यह senior है वह अलग division को एंडल करता है आप head office में बैठे वे तो वहां पर कि माहूल क्या चल रहा है नहीं चल रहा है वो ज्यादा बहतर वो समझता है और उसके हिसाब से उसको अगर आपका business ऐसा है कि उसके हिसाब से आपको उसको relaxation देना भी चाहिए वरना वो decision making सही नहीं करेगा वरना वो product sale नहीं कर पाएगा produce नहीं कर पाएगा तो फिर आपको पार्टिसिपेटिव बजेट कब यूज करना है कब top-down approach यूज करना है दोनों अपने जगा सही है ठीक है इन दोनों का combined approach है इन दोनों का combined approach as such कुछ नहीं है hybrid बोल सकते है आप बोलने है चाहे तो मतलब ऐसा हो सकता है company में कि कुछ particular matter में आप top-down follow करते है कुछ particular matter में आप bottom up approach follow करता है ऐसा ये company में हो सकता है जरूरी निये पूरा company top down पे चलेगा और पूरा company bottom up पे चलेगा ठीक है और कोई सवाल है चले आगे बढ़ता हूं फिर नेक्स आरे effect of use of accounting और actual information in budget setting process जैसे budget setting के process में या budgetary control के system में आप अगर actual information को use करें कि क्या क्या घटना हुई उसको कैसे use करना है उसके उपर हम लोग थोड़ा सा चरचा करें बहुत ज्यादा actual पर importance दोगे तो वो चिड़ जाएंगे हमारे employee हमार हिसाब से काम फिर नहीं करेंगे क्योंकि आप हर समय उनको यह लगेगा कि आप fault finding करते हो sometimes यह चीज मैंने आज से आई विल से साथ साल पहले एक senior businessman से ऐसी मैं consultancy लेने गया था कि हमारा अपना घर जब बन रहा था building construction हो रहा था उसमें मैं ही सारा सूत्रधार था building construction करनने के लिए ओके तो हमने एक target set किया था कि इतने cost में building construct करनी है now cost estimate fail हो रहा था और fail तो हो रहा था सो हो रहा था but at the same time जो हमारे contractor थे उनका नखरा भड़ते जा रहा था वो ऐसा ऐसे tantrums दिखा रहे थे जैसे की मतलब मेरे उपर ऐसान कर रहे मेरे घर बना कर तो इस scenario को handle नहीं कर पा रहा था मैं तो एक ऐसे businessman के पास गए जिनका continuous development या construction वाला काम होते रहता है ठीक है वो contractors को मैं जिस contractor से काम कर रहा था वैसे contractors को अपने अंडर में कई सारे रखते हैं वो अपना ही जमीन करीते हैं प्लोटिंग करते और फिर उस पे यह नो बड़े बड़े कोई complex बनाते वैसा वैसा था तो उनके पास जब बैटा उनको अपनी समस्या बताई तो उन्होंने एक बात कई देखिए यह सब जो काम है ना यह सब जो काम है उन्होंने एक ही बात क कही सतीज जी यह सब जो काम है ना यह सब काम करवाने के लिए आखे बंद कर लेनी पड़ती है बहुत बार अगर आखे बंद नहीं कर सकते हो तो फिर काम होना बहुत मुश्किल है जो estimate आप सोचते हो उसका 25 से 50% ज्यादा लगना मामूली बात है वो हमेशा लगता है यही जिन्दिगी का उसूल है आप अगर इतना टाइट करके चलाएंगे तो कोई मैं वो क्या मेरे जैसा आदमें भी काम नहीं कर सके तो यह बात एक दम इनलाइटिंग हो गई वही अगले दिन ही मैंने आखे आख बंद करना शुरू किया आख बंद करना मतलब क्या होता है कि जो एक्चोल में हो रहा है वो एडवर्स हो रहा है बट फिर भी मत देखो आप देखो result ultimately आ रहा है कि नहीं आ रहा है adverse हो रहा है बट result आ रहा है कि नहीं आ रहा है वो देखो उस result को enjoy करो उससे जितना benefit मिलेगा उसके उपर focus करो long term में यह short term में लग रहा है थोड़ा सा आख बंद करो एक्तम क्लोज मत कर लो कि कुछ भी नहीं देखा मतलब आख बंद करना मतलब थोड़ा सा रेलाक्स रहो यार बहुत ज्यादा कुचरनी कुचरनी बोलते हैं अपने मारवड़ी में कुचरनी करना छोटा-छोटा बात पे ये क्यों किया आदमी भाग जाएगा तो यही बात कहने का मतलब है कि effect of use of accounting और actual information in budget setting process बहुत जादा छोटा-छोटा बात पे कुचरनी मत करो समझें too much stress on actual result is associated with a feeling that the performance appraisal was unjust too much stress मत दीजे actual result पर वरना वो बैचारा हमारा आदमी जो है वो सब छोड़ छोड़ के जाने के लिए उतावले हो जाएगे to overcome this balance to overcome this problem the correct balance must be established when the budget performance is evaluated ठीक है तो आपको एक balance maintain करना है मैं यह नहीं बोल रहा कि आप actual को पूरा ignore करें आप थोड़ा बहुत देखें और थोड़ा बहुत जो गड़बड हो रहा है उसको सहें और चलने दें काम हो रहा है कि नहीं वो ज्यादा important है तो इसी के ऊपर तीन distinct style आता है कि कैसे तरह से अपने आपको चलाना चाहिए एक होता है budget constraint style दूसरा है profit conscious style तीसरा है non accounting style तो budget constant style मतलब जो budget में लिखा है वही करके दिखाना पड़ेगा इधर उदर deviation एकदम ब्यालाओड नहीं है जो लिखा वैच पूरा का पूरा वैच करना पड़ेगा profit conscious style में जो मन में आए वो करो मेरे को मेरा profit दे दो बस जो मन में आए जैसे मन में वैसे करो मेरे को मेरा profit दे दो जब तक तुम मेरा integrity बचा के रखा हुए ethically चल रहा है मेरे को कोई problem नहीं है third is non accounting style में मेरे को आपसे कोई numbers यानी कि finance का कोई वैसा expectation नहीं है आप non financial way में जो जो मेरे अधर KPIs set किये हुए आप उसके उपर काम करें और मुझे रिजल्ट दिखाते रहें तो यह तीन style है पहला style है budget constraint आप पढ़ लिजिए continually meet the targets on short term basis profit conscious style में meet the profit targets of the unit in relation to long term goals and either less dependency on accounting data and performance evaluation इसमें cost involvement सबसे जादा है बाकी दो में low तो नहीं बोलेंगे कम है manipulation सबसे जादा first में हो सकता है because आप जहां पीछे पड़े वे तो आदमी manipulate करेगा और अगर आप profit conscious में और non accounting way में चल रहे तो लोग manipulate कम करते जो real है वो ही दिखाते relation with super superiors यहां पर बहुत खराब हो जाता है बाकी दो में good रहता है relation with colleagues भी यहां पर खराब हो जाता है और बाकी दो में good रहता है तो बस यहीं आपको बताना है इसमें पूरा नेक्स आरा limitations of traditional budgeting limitations of traditional budgeting is what यहां पर हम लोग बात कर रहें आपके साथ कि अपने जो भी traditional conventional budgeting सीख के आए हैं उसका क्या क्या कमी है उसका कमी यह है कि वह बहुत time consuming and costly होता है यह responsiveness और flexibility पर ध्यान नहीं देता है rigid होता है constant responsiveness and flexibility का मतलब है it doesn't allow you to change as per the circumstances it is is that's why a new point often a barrier to change okay it doesn't allow you to change really strategically focused and often contradictory contradictory means contradictory with one department and another department add little value especially when the given the time required to prepare concentrate on cost reduction not on value creation value creation मतलब customer का जो ज्यादा फाइदा कराएगा उस पर ध्यान नहीं देके अपना cost reduction पर हम लोग ध्यान ज्यान ज्यादा देते हैं यह traditional सोच का impact है मलब short term long term वाला चीज़ होग है एक तरह से developed and updated to infrequently usually annually बहुत कम हम लोग इसको बदलते हैं और based on unsupported assumptions and guess work real circumstance real operating conditions को लेके वो नहीं बनाया जाता reinforce departmental barriers rather than encourage knowledge sharing बोलता है इसमें specific तुम अपना काम अपना करो दूसरा का इधर उदर मत माता लगाओ knowledge sharing पर दिमाग नहीं लगाते यह सबाब अपने office में भी देख सकता है कि आपका कोई दोस्त है जो टैक्स डिपार्टमेंट में काम कर रहा ओफिस में कॉलीग है जो दूसरा आप है जो ऑडिट डिपार्टमेंट में काम कर रहे कभी आपस में discussion करने लगए कोई matter को लेके तुसरा के क्या हो रहा है यहां पर तुम अपना काम करो यह सब क्या हो रहा हो रहा और आप वुले से discuss कर रहा था कि इसको उसके कुछ टैक्स सिखने को मिल जाए मेरे को और उसको कुछ audit का ग्यान मिल जाए तो क्या पता कुछ idea sharing हो जाए बट यह सब नहीं चलेगा यहां पर तुम अपना करो तुम अपना करो मतलब कौन सा सिस्टम चल रहा है डिटिशनल बजेटिंग चल रहा है रिइंफोर्स एपाइटमेंटल बेरियर्ज रादर देन एंकरेज नॉलिज शेरिंग में पीपल फिल अंडर वैलुट अं चार पांच याद रखिए न आप कोई प्रॉब्लम नहीं है कि टाइम कंजुमिंग कॉसली तो बहुत कॉमन है यह रिजीड है बदलता नहीं है रिस्पॉंसिव नहीं है फ्लेक्सिवल नहीं है फिर यहां पर मान लीजे कॉस्स एड़क्शन पर ज्यादा ध्यान है वैल्य तो ट्रडिशनल बजेटिंग का जब लिमिटेशन खोजे तो हमने बोला कि चलो कुछ और करते हैं जिससे ट्रडिशनल बजेटिंग का लिमिटेशन दूर हो जाए तो एक नया जमाना का कॉंसेप्ट आया बियॉंड बजेटिंग बजेटिंग के बाद जाओ बियॉंड ब इसका मेन उदेशर था कि सबको अपना-पना responsibility दो इसका मेन उदेशर था कि long term maximizing value पर काम कराऊ ना कि short term financials पर और इसका मेन उदेशर था कि समय के अनुसार जरूरत पढ़ने पर जब चाहे तब आप इसको बदल दो adaptability to change beyond budgeting का two main advantages है वो एक adaptive है दूसरा decentralized traditional में वो rigid था change नहीं होता था और वो centralized ज्यादा होता था तो traditional versus beyond budgeting का एक पूरा comparative study है कि traditional में incremental targets थे मतलब targets समझ रहे ना short term छोटे छोटे काम करके दो और उसको भी फिर थोड़ा थोड़ा वो बढ़ा देते थे जैसे for instance इसके उपर case studies भी आपका for instance जैसे incremental target मतलब क्या हुआ कि मैंने बोला आपको कि आने वाला month में 10% 10% cost कम करना है ठीक है तो आप करके दिखा दिया आने वाला month में 10% cost कम अगर हमारे lower management हो तो आपने करके दिखा दिया फिर मैं आके बोल दिया अगला वाला आने वाला month में 15% cost reduction करना है मतलब 5% और cost reduction करना है हर समय आप छोटा छोटा इंक्रिमेंटल टार्गेट्स देते हो और वो टार्गेट सिर्फ $ that cost के ऊपर होता है दिया बट λटेटिक यह नहीं बोलेगा वो बोलेगा आपको कंपनी के लिए इतना profit लाना है या फिर कमपनी के का क्वालिटी बढ़ाना है या फिर कस्टमर्स का लॉयल्टी बढ़ाना है वो ऐसे गोल्स पर काम करेगा जो लॉग टर्म करके दिखाएगा उसको इसके सबसे मिलेगा मतलब एक मैनेजर है जिसके यहां पर अपने डिविजन में कुछ प्रॉब्लम नहीं आया थे पूरे यह सब कुछ चल रहा था और वो एक पर्टिकुलर टार्गेट को चीव किया तो इसको मिलेगा बट एक मैनेजर है जिसका कंपनी को वह वाला प्रॉफिट भी लाके दिया वरना वह प्रॉफिट नहीं आता कंपनी का लॉस हो सकता था तो इट गिव्स अ रिलेटिव इंसेंटिव नेक्स ट्रइशनल इस फिक्स रैन्वल प्लान बट बियॉंड इस अबाउट कंटिनूस प्लानिंग ट्रइशनल वेरियंस कंट्रोल वेरियंस कंट्रोल मतलब जो ही आपका एट बजेट एक्च्वल में डिफ्रेंस उसका वेरियंस का उपर कंट्रोल है बट ब्यॉंड बजेटिंग में हम लोग KPIs KPIs are for non-financial KPIs for non-financial factors उसका टार्गेट के उपर काम करते हैं ना कि हम लोग खाली ट्रइशनल वेरियंस के उपर और एक इसमें rolling forecast है rolling forecast एक concept होता है rolling budget का जिसमें हम क्या करते हैं जैसे rolling forecast आपको समझा रहा हूं जैसे सोचो कि मेरा ये एक period का budget है उस budget को छोटा छोटा पीरियेट में और तोड़ लेते quarter one quarter two quarter three quarter four ऐसा करके मेरा एक साल का budget को मैंने चार पीरियेट में तोड़ लिया okay now जैसे quarter one का result आया for example यहां पे sales का target सोचा था हमने 50 lakhs but हुआ यहां पे सोचे 60 lakhs क्यूँ हुआ क्यूंकि quarter one में conditions वोड़े से business के अच्छे थे तो 60 lakhs का target अच्छी वो गया budget और actual तो एक तरह से अब traditional system में चलेंगे ना तो manager यह सोचेगा बस अब तीन quarter बचा है but अगर हम beyond budgeting के concept से सोचेंगे तो वो क्या सोचता है कि नहीं नहीं ऐसा क्यों सोच रहे कि तीन quarter बचा है अब यह quarter five को यानि next year का quarter one को आपके budget में include करा देगा okay और next year के budget को आपके next period का एक छोटा period next year का छोटा period को आपके budget में include करा दिया तो वापस स आपका budget चार quarter का ही हो गया एक दो तीन और चार और इसमें जो अब amount budget का डाल दिया जाएगा वो amount as per the understanding of this इसके इसाफ से डाल दिया जाएगा जब यहाँ पर quarter one में 60 कर सुखे थे तो यहाँ पर budget भी हम 60 कर डालेंगे हम क्यों फिर budget में अगली बार 50 लिखेंगे तो इसके लिए manager के उपर वापस से पूरा year का ही चाप है मतलब manager वापस पूरा year के उपर ही planning करेगा ऐसा नहीं कि manager यह सोचेगा बस अब तीन quarter का और काम करना है ठीक है एक तरह से देखें तो psychologically थोड़ा सा आप same state पर रहते हो अलग बात है बट इससे benefits आते रहते हैं मतलब आपका you know enthusiasm कम नहीं होता ऐसा होता है कि आप normally four quarters में कई बार ऐसा होता है first quarter में बहुत अच्छा business कर लिए तो next quarters में हम थंडे पढ़ जाते हैं rolling forecast क्या बोलता है कि थंडा क्यों पढ़ना है आप जहां पर खड़ो वहां से भागे वाला एक साल ले लो आप accounts का accounting year और अपना budget period को mix क्यो करते हो आप अपना budget period हर समय अपने हिसाब से बनाते रही है ना that is rolling forecast okay so next आ रहा है next आ रहा है कि traditional budgeting में क्या होता है pre allocated resources रहता है जो दे दिया उसी से काम करना है but beyond में resources are given on demand जिसको जितना चाहिए जैसा चाहिए वैसा मिलेगा इसमें central central coordination है इसमें dynamic coordination है cross company भी आराम से बात कर तो यहां central control है यहां पर local control है यहां पर focusing on managing numbers यानि cost पर यहां पर focus on long term value creation पर है तो traditional versus beyond budgeting अगर आप ठीक से comparative देख ले तो आपको beyond budgeting बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा exam में एक बार cn syllabus में case study आया तो 10 मा का जिसमें पूछा what is beyond budgeting what are characteristics of beyond budgeting what are suitability of beyond budgeting what are advantages of beyond budgeting आपसे 4 question पूछ लिया 10 मा के लिए थोड़ा-थोड़ा सब में लिखना है तो ऐसा आप खाली नहीं कर सकते हैं cn syllabus वालो आप खाली एक ही बात को ध्यान में रखो आप ऐसा नहीं कर सकते ह आप किसी चीज़ का खाली general idea लेकर आपको पूरा idea लेकर जाना तभी आप उसका question attempt कर सकते हो खाली आप beyond budgeting में मोटा-मोटा समझ गए कि ये ट्रडिशनल का opposite है ट्रडिशनल में को मान लिजे सेंटरलाइस था है डी सेंटरलाइस्ट है वो rigid था ये flexible है और वो सेंट मान ट्रडिशनल और beyond budgeting का difference क्या क्या है कि ये target focused ये goal focused है ये incentive fix देता है relative to business environment आपने क्या result लाया उसके हिसाब से incentive देता है ये fixed annual है तो ये continuous है ये variance पर ध्यान देता है तो वो KPIs पर ध्यान देता है ये resource आपको pre allocate कर करके दे दिया है तो resource जैसा चाहिए वैसा अरेंज करता है central coordination ह है dynamic coordination है central control है local control है ये numbers पर ध्यान दे रहा है value पर ध्यान दे रहा है ऐसे आपको सब चीच भी याद रखना पड़ेगा characteristics of beyond budgeting क्या है the rolling budgets में incorporate KPIs sometimes you can have rolling budgets में non financial parameters के लिए भी तो it may incorporate KPIs benchmarking can be incorporated in budgets even in your preparation of budgets you can involve benchmarking which we studied in previous session that is what is the best practice being followed across the industry and that you can incorporate in your budget obviously benchmarking helps in preparation of budget benchmarking is about studying what others are doing and budget is what you want to do for yourself now so benchmarking can be used to set your budgets focus of manager shift to improve future results allow operational managers to react to the environment reaction करने का मौका मिलता है encourage a culture of innovation more timely allocation of resources यहाँ पर benchmarking करने मिलेगा और यह KPIs को include करता है तो KPIs है आपको benchmarking भी आप use कर सकते हो आप results focus future पे ज़्यादा ध्यान देते हो environment के हिसाफ से आप अपने आपको बदल देते हो innovation का culture लाते हो और more timely allocation of resources यहाँ हो पाता है कहाँ पर यह चीज़ सूट करेगा beyond budgeting जहाँ पर बहुत ज़्यादा rapid changes हो रहा है business environment में और जहाँ पर बहुत ज़्यादा continuous improvement प्रोग्राम चल रहा है हर समय जो जैसा होता था वैसा आ अब बॉलेगा यहाँ जैसे कुछ नया आता है ना चाहँ आता है तुरंत आप लोग उस पर वापस बोलने बोली रेते हो ठीक है तो थोड़ा सा इसमें क्या होता है मैंने एक बहुत अच्छी बात अभी हाल फिलाल में सुनी आपको कभी time मिले ना तो आप भी उनके कभी बातों को सुनिएगा एक बहुत अच्छे South India के motivational speaker है महात्रिया ठीक है महात्रिया नोट करके रख लीजिए अभी नहीं जब exam खतम खतम हो जाए तब सारे वीडियो उनके देखेगा बहुत अच्छा अच्छा scientific बात बोलते हैं और उसमें से कई सारी बाते उनकी जो हम लोग के management की पढ़ाई है उसमें से वो कैसे real life को connect करते है बहुत अच्छी बाते बताते ठीक है बहुत practical बात बताते है महात्रिया ठीक है तो मैं ये बोलना चाहरा था उनकी बात में बहुत अच्छी बात थी कि जैसे एक होता न मुझे पेड़ लगाना है ओके पेड़ लगाना है तो soil है soil ठीक है? soil पे beach जो डालते है अपने in general कई तरीका होता है beach डालते है पहले seeds डालते है और फिर soil में उसको plow करते हैं और soil को फिर mix करते हैं ठीक है? समझ गए? soil को पहले तयार नहीं करते हैं पहले soil रख देते फिर seeds डालते हैं और फिर उस पे बहूत सारा fertilizer डाल कर उसको mix कर के छोड़ते कि अब वो फर्टिलाइज होगा ओके and another is your soil can be fertilized beforehand without the seeds and once when you just throw the seeds on the soil you don't need to plow it just throw the seed and the plant will grow तो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आपका mind अगर prepared नहीं है कोई भी चीज को ठीक से सुनने के लिए आपका mind अगर आप सुबह सुबह आ रहे हो मेरे class में और prepare नहीं करके आ रहे हो कि सर कुछ सिखाएंगे सर जो बोल रहे हो मिध्यान से सुनेंगे तो फिर कोई भी चीज मैं यदि फेकूंगा ना तो वो पेड में तो मैं जस्ट फेकूंगा और पेड होगे गा समझ गए mind प्लाविंग का काम अगर learner होता है न कोई learner मैं जैसे learner हूँ मेरा mind मैं खुद प्लाव करूंगा soil ready करके लाऊंगा आप seed फेक होगे मेरे हाँ पेड होग जाएंगे अब यही अगर आप बस आ गए और फिर आप बोगे तो खुद आप seed डालिए खुद आप प्लाव करिए फिर पेड होगा यह आप ही तो वो अलग बात है वो approach of learning में बहुत time जाएगा learning का approach बोलता है कि mind should be always ready to accept any seed which is just thrown on your mind which will convert into plant automatically खेर मैं आपको यह जिस्ट एक idea दे रहा हूँ कि इस तरह से सीखने का attitude बनाया जाता है कि कोई भी नया ग्यान होना एक बार में समझ में आ जाए why to repeat, why to repeat again एक बार में क्यों नहीं समझा आप इससे क्या हो रहा है मुझे repeat करने में problem नहीं है मैं यह समझा रहा हूँ कि why to repeat आपका mind को यह आप train करो न क्यों दो बार सुनना है तुमको एहर एक चीज को mind को बोलना होगा why you have to listen it twice why didn't you understand in just one shot समझ गए तो आप train करो गे उससे तो वो एक बार में लेना सिखेगा ऐसे में कई students को देखता हो सम करेगा काटेगा फिर सम करेगा फिर काटेगा फिर सम करेगा कितनी बार काटेगा तो mind accept कर लिया है न कि काट के भी करना loud है जितना बार काटेंगा उतना बार चलता है फिर कर लेंगे सही बड़ माइंड को बूलेंगे ना काटना लाउड ही नहीं है एक बार मैं सही करना होगा तो वो सतर को के करेगा अभी यह होता है क्लास सुनना के लिए आप आगए अब जैसी कुछ नहीं आता है स्लैक को लेके मुझे मैंने देखा कितना बार आप लोग स्लैक बता दीजिये स्लैक बता दीजिये जबकि मैं कितनी बार इसलैक रिपीट किया हूँ तो रिपीट का बात क्यों हो रहा है क्या मैं पहली बार में सही नहीं बता रहा बिल्कुल सही बता रहा हूँ माइंड रेडी करो माइंड को प्रिपेर्ड रहो देखे आप आपका एग्जाम बहुत दूर नहीं है आपका एग्जाम बहुत पास है तो आपका अपना माइंड पूरा रेडी रहना चीए हर समय कोई भी बात को सुनके तुरं-तुरं कैप्चर कर लेने के लिए देखे रोलिंग फोर्कास्ट बोलता है कि अगर एक पीरियड है जहां पर चार क्वाटर है हमने चार क्वाटर का बजट बनाया ठीक है और इसमें बजट सेल्स सोचा था 50 लाक्स जबकि एक्चुल में हो गया 60 लाक्स सुची आगे का भी 50-50 करके हम लोग बजट बना दिये पूरा एयर का बजट बनाया वाता 200 लाक का सेल्स होना चाहिए तो अगर आप सेल्स मैनेजर हो जहां पर आपका जहां पर आपका सिर्फ अभी एक ही क्वाटर बीता है ठीक है तो आप क्या सुचों के चलो मेरा तो इसम अपने लिए सेट कर लोगे क्योंकि दस सर प्लस कर दिया है यहां पर वन फॉर्टी का टार्गेट लिके चलोगे कि आपको दो एंड आफ यह का रिजल्ट पे मतलब है नवस क्वाटर ली मैं क्या कर रहा हूं उससे आपको क्या लेना देना अप अपने आपको वह एर रोलिंग बैंड कर लोगे तो तो रोलिंग फॉर्कास का कहना है कि जैसे एक छोटा पीरियड खतम होगा से क्वाटर एक खतम हो गया अप यहां पर अगला क्वाटर जो नेक्स्ट यर का क्वाटर वन है उसका एक बजट बना के यहां पे इंक्लूड कर लो और यहां पे ब आपके पास budget का target होगे अगर आप यहां खड़े हो आपके पास target होगे 210 लाग का तो पहले आप जब यहां खड़े वे थे तो उससे में target कितना था आपके पास यहां से यहां तक का था तब 200 लाग का target था तो 200 लाग पे चल रहे थे अब एक quarter बीतने के बाद आप हलका क्यों 140 का target क्यों बना तो आप यह सोचो कि अब 210 का target है मतलब जैसे एक period खतम होगा वैसे next year का एक period आपके budget में include कर दिया जाएगा so that you are always having full years target in mind and your enthusiasm, your passion to work harder does not reduce you will always have a target of full one year so this increases enthusiasm अगर कोई aspiring है तो वरना कोई aspiring नहीं है तो फिर यह बाला budget का कोई मतलब नहीं है beyond budgeting उसी team के साथ खिलना चे जो aspire करता हो कोई मुझे company को grow कराना है okay तो rolling forecast बोलता है कि you can keep on rolling your budget to the immediate next period don't just restrict your budget with the accounting period ठीक है तो आपका हो सकता है मान लीजिए March पे accounting year end हो रहा है तो बस March पे सब आराम करने चल जाएंगे ऐसा नहीं होना चीए तो March आए तो लोग April के लिए काम कर रहे है उनके पास May का भी budget है उनके पास June का भी budget है अकाउंट्स वाले March पे रूख जाएंगे बट April में जून का भी तो काम करना है न तो जोश धंडा न हो इसलिए rolling forecast का concept है Okay Ayushi is asking why can't we revise budget of quarter 2 See that is a good question in your case but the rolling budget concept is saying that what you have to do is You have to include a new period in your budget so that the period remains same always पहला वाला जो period था एक साल था अब यह मत सोचो कि यहां पे आने के बाद period कम हो गया है rolling budget का concept यह आप revise करना चाहते हो quarter 2 का आप revise कर लीजे कोई problem नहीं है but point is आपका एक और चीज़ सीखने का है इसमें quarter 1 is comparable with quarter 1 quarter 2 business condition of quarter 1 may not be same in quarter 2 quarter 2 of this year will be comparable with quarter 2 of previous year quarter 1 quarter 2 comparable होता है जरूरी नहीं होता है for instance in our SJC also May और November जो month होते हैं we cannot compare this May or November month with any other month in the entire year because these two months are specifically admission oriented months okay to May हम लोग को जब compare करना होता है वी आफ तो प्रिविश यर्स में November compare करना होता है तो we have to compare it with previous year's November okay so it's not necessary that you can just check upon this quarter 2's budget as a revise budget ऐसा कोई जरूरी नहीं है ठीक है quarter 2 का budget को revise करने से हो सकता है quarter 2 में season कुछ और होगा requirement business का कुछ और होगा है ओके चलिए आगे बढ़ते हैं budgetary control खतम हो गया दोस्तों मेरे तरफ से budgetary control मेरे तरफ से खतम हो गया आपको इसका case studies तुरंत आज ही पढ़के खतम करना चाहिए आपको case studies में participative budget का case studies मिलेगा एक बहुत important एक feedback feed forward का case study भी मिलेगा जिसमें cash budget बना के जैसे for instance एक example दे देते हैं आपको एक school है जिसमें जिसमें मान लीजे बोल रहा है कि अगर हम लोग school के senior teachers को लेकर budget बनाएं तो उसका advantages क्या disadvantages क्या है जिसे school का board of directors है जो बोल जिसके लिए पूछा जा रहा है कि यदि वो board of directors school के senior teachers को लेकर budget बनाएगा तो उसका advantage क्या disadvantage क्या? मतलब participative budget का advantage क्या disadvantage क्या? Advantage क्या? वो ownership feel करेंगे, उनका ideas ज्यादा concrete होता है because वो रोज root level पे काम करते हैं, ओके तो उनके ideas से problem solve हो सकता है बहुत सारा management को भी enlightenment मिलेगा कि actual root में problem क्या चल रहा है ठीक है? और इस तरह से मतलब आपका, you know, रोज रोज का जो आपका hassles है वो कम हो जाएगा, वो अगर ownership feel करेंगे तो उनको operations को समालने का motivation ज्यादा रहेगा employee moral बहुत हाई रहता है और disadvantage क्या हो सकता है कि जरूरी नहीं है कि वो अच्छे teacher है तो उनको पूरा school management करना भी आता हो so being a senior employee doesn't mean that they are capable of managing the school so उनके ideas many times उतने commensurate नहीं होंगे शायद जो school को long term में growth लाके देगा so सबका अपना advantage है तो सबका अपना disadvantage भी है तो ऐसे आपको points लिखने school के angle से फिर एक और question आया था जो भी latest exam में भी था आपके उसमें था कि जैसे कंपनी है वो लोग target लगा रहे हैं कि मेरा cash balance इतना हो कि during the year मेरा working capital loan चल रहा है मैं उसको pay कर पाऊं और end of the year मेरा cash balance समझे समझे 1 lakh रुपी पॉजिटिव भी आ जाए तो कंपनी का ये इच्छा है गोल है ठीक है कि मैं अपना working capital loan पे कर पाऊं और 1 lakh रुपया मेरा सोचिए surplus cash balance भी आ जाए है तो how feedback and feed forward control mechanism will help the company तो feedback mechanism में क्या होगा कि वो पूरा year end में जाके ही देखेगा कि एक लाख आया कि नहीं आया और loan repayment हुआ कि नहीं हुआ अब नहीं हुआ तो जो correction होगा वो अगला period में होगा और feed forward में क्या है कि company पहले से अपना पूरा cash budget बनाएगा projections देखेगा और projections देखकर understand करेगा कि किस month में कितना extra sales हो सकता है या collection हो सकता है किस month में कोई extra payment है तो किस month में जाके हम लोग working capital का loan payment करने वाले हैं ऐसा करते करते वो cash budget बना के पूरा projection चेक करके देखेगा कि year end में आ कितना रहा है और पता चला कि current scenario का forecast के साब से अगर एक लाख नहीं हो रहा है या फिर working capital का loan repayment नहीं हो रहा है तो वो शुरू से ही first month of the year से ही अपना receivables को थोड़ा सा और बढ़ाएगा collections को speed up करेगा and gradually वो अपने targets को achieve कर सकता है by preparing cash budget beforehand and doing all the projections तो यह feedback और feed forward को लेकर ठीक है और भी कोई सारे case study questions है मैं मुझे अभी दो बताना था एक बार मैंने दो बता दिया आप उसको अपने आप देखेंगे तो आपको और clear होगा beyond budgeting को लेके भी मैंने आपको बोला कि case study आया हुआ है इसमें what is beyond budgeting उसका characteristics okay और उसका फिर suitability उसका advantages सब कुछ बुचा है so आपको खाली ऐसे नहीं कि beyond budgeting हलका सा याद रखना है आप उसका suitability भी याद रखना है जिसका points एकदम अलग है फिर characteristics भी याद रखना है जिसका points थोड़ा सा यहां पर traditional versus beyond budgeting से मिलता जूलता है और advantages अलग से याद रखना है कि more adaptive or decentralized है बस आपको यही बार बार highlight कर रहा हूं कि यह सब specific चीजों को याद रखिए okay so beyond budgeting is over from my side अब इशेक बैद is saying कि sir जैसे आपका यह rolling forecast में आपने actual में थोड़ा सा ज्यादा कर लिया था तो next period का जो आपने यहां 60 lakh set कर दिया ज्यादा वाला तो अगर मैं यहां पर 30 कर पाया तो मैं यहां पर भी 30 लिखूंगा क्या हूं तो वो depend करता है कि आपको investigate करके डालना है कि यहां 60 क्यों डालना है ऐसा नहीं है कि आप यह 60 हुआ तो यहां पर भी 60 बटा देंगे ऐसे नहीं होता सब चीज के पीछे discussion होता है analysis होता है कि यह 60 यहां पर achieve कर पाए तो अगली बार भी कर पाओगे क्या तो अगली बार यहां पर सोचों यहां पर अगर 30 हुआ होता 60 के जगा तो क्या अगली बार भी 30 होगा क्या तो that requires lot of discussion कि what was the reason of extra or lower amount next question है Amand Mehta का what we learnt in budgetary control will be of any relevance yes of course it is of all the relevance अभी तो Amand Mehta पूछ रहे हैं कि inter में जो पढ़ा उसका कोई relevance है का जितना मैं आपको पढ़ा रहा हूं उसका relevance है भी final में जो आपको अभी saviour book में पढ़ा रहा हूं वो important है Vidushi Jalewa is asking sir to increase the efficiency of budget can we create competitive environment among employees of same department this way employees will stay motivated see that depends on how you want to handle your employees वो आप team में competition लेया होगे तो एक दूसरे से compete करेंगे कभी वो damaging भी होता है तो unified way में business चलना चाहिए एक department का पूरा budget होता है एक individual का budget नहीं बनाते usually तो team spirit जरूरी होता है एक किला आदमी अगर compete करेगा अपने team में दूसरे आदमी से तो result contradictory हो जाएंगे तो एक department दूसरे department से compete करता है बट compete का कोई sense नहीं है compete करने से कहीं न कहीं human behavior में psychology में एक issue आई जाएगा कि वो आगे जाकर हमेशा एक दूसरे को anti party समझने लगे और favor नहीं करेगा कभी भी एक दूसरे को ठीक है so in general unified structure follow करना चाहिए team spirit जगाना चाहिए एक दूसरे का help करने का motivation जगाना चाहिए okay करना चाहिए okay